आप लोग जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो उसके पुराने क्वेश्चन पेपर कभी उठा के देखिएगा और आप देखेंगे कि अगर आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आप देखिए स्टेट लेवल के आपके एग्जाम हो जाते हैं या सेंट्रल लेवल के आपके एग्जाम होते हैं, इनमें आपके Lucent से काफ़ी हद तक जीके जीएस आपकी कवर हो जाती है। और मैंने तो यहाँ तक देखा है कि जो सिविल सर्विस का प्रीलिम्स होता है या स्टेट PCS का प्रीलिम्स होता है, जिसमें आप देखिए कि UPPSC हो गया, बिहार, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, समझ रहे, इन सब के PCS प्रीलिम्स के नज़दीकी समय जब आ जाता है तो Lucent से बच्चे क्या करते हैं, रिवीजन करते हैं। क्योंकि आप समझिए कि जिन्हें विस्तार में पढ़ना होता है वो जीके जीएस को आप देखिए कि NCERT और भी जो आपकी स्पेशल बुक्स होती हैं उनसे कवर कवर कर लेते हैं। लेकिन आप देखिए जो डेट होते हैं, जो पॉइंट टू पॉइंट होते हैं, इन्हें याद रख पाना बड़ा मुश्किल होता है। और इसीलिए आप देखिए वो लोग पेपर के नज़दीक समय में इसे ही पढ़ते हैं। ये आप कहिए कि जीके जीएस का एक तरह से निचोड़ है Lucent. और आप सभी लोगों की मांग भी थी कि हमें नई Lucent के बारे में बात करनी चाहिए, तो इसके लिए एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है Lucent बुक रिव्यू के नाम से, उसी में सभी सभी आपकी क्लासें बड़ी रहेंगी। आज हम लोग बात क्या करेंगे, भारत का भूगोल देखेंगे। आप लोगों ने देखा होगा पिछली क्लास में हम लोगों ने भूगोल पढ़ा था। आज हमें क्या पढ़ना है, भारत का भूगोल पढ़ना है। भूगोल को भारत के परिप्रेक्ष्य में हमें कवर करना है, ठीक है। और इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, सामान्य जानकारी देख लेंगे, भारत का भौतिक स्वरूप देख लेंगे, भारत की नदियां, भारत की प्रमुख झीलें, भारत का के प्रमुख जलप्रपात, भारत की जलवायु, भारत की मिट्टी, भारत की कृषि, भारत में सिंचाई, भारत की खनिज संपदा, भारत के उद्योग, भारत में परिवहन, भारत की जनगणना। देखिए जनगणना से मैं एक बात बता दूं, आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा। जनगणना से भी आप देखते हैं कि एक दो क्वेश्चंस आपकी हर परीक्षा में आते रहते हैं और मुझे लगता है कि एक दो क्वेश्चंस की कीमत वही लोग जान सकते हैं जो एक दो क्वेश्चंस से या तो पास हो जाते हैं या पीछे रह जाते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है एक एक क्वेश्चन एक तरह से महत्वपूर्ण होता है आपके लिए। भारत की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं से भी आते हैं। नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर देखेंगे, भारत के पर्वतीय नगर, भारत के प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान देख लेंगे, भारत के बाघ अभ्यारण्य देख लेंगे, भारत के प्रमुख भौगोलिक उपनाम और भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानियां देख लेंगे, भारतीय जनजाति के बारे में, जनजातियों के बारे में हम लोग पढ़ लेंगे। और याद रखिए पिछली क्लास में हम लोगों ने विश्व के एक तरह से वर्ल्ड के परिप्रेक्ष्य में भूगोल को देखा था, समझ रहे हैं आप लोग। इसे हम लोग भारत के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे। तो इन सभी चैप्टर को हम लोग इस क्लास में कवर करने वाले हैं।
क्या करने वाले हैं, कवर ही करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग भारत का भौगोलिक सामान्य जानकारी देख लेते हैं भारत के बारे में। इसमें देखेंगे तो भारत का उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और इसका अगर अक्षांश देखें आप लोग तो आठ डिग्री आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। मान लीजिए कि ये पृथ्वी है और भारत आपको यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है, और यही इसकी अवस्थिति बता रहा हूँ आप लोगों से। फिर से बोल रहा हूँ, जो हम लोगों ने map कवर किया हुआ था, मानचित्र के नाम से आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसे जाकर जरूर देख लीजिएगा। भूगोल काफी हद तक आपका कवर हो जाएगा, map का सहारा लेकर उसे बताया गया है, ठीक है। और संपूर्ण भारत के अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो 6 डिग्री 4 से मिनट से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य आपको देखने को मिलेगा। इस अक्षांश को और देशांतर विस्तार को याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। भारत का क्षेत्रफल अगर आपसे पूछा तो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में हमारा भारत फैला हुआ है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में सातवें नंबर पर आता है और अगर हम लोग जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो विश्व दूसरे नंबर पर आता है भारत। पहले पर आप चाइना देखते हैं, क्षेत्रफल में पहले पर रूस है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत से बड़े छह देश हैं, जिसमें रूस हो गया, कनाडा हो गया, चाइना, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया और आठवां देश है अर्जेंटीना, ठीक है। उसके बाद देखेंगे भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व का क्षेत्रफल का 2.42% है, यानी कि 2.42% है। भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का कितना है, दो दशमलव चार बयालीस परसेंट भूमि हमारे पास है, जबकि इसकी जनसंख्या संपूर्ण विश्व की जनसंख्या का 17.5% है। ये 2011 की जनगणना के हिसाब से बात कर रहे हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि जो मान लीजिए कि एक आप पृथ्वी है ये, ठीक है, इसमें ऐसे आप देखिए कि टोटल ये पृथ्वी है, इसमें से 2.42% हमारे पास भूमि है और जनसंख्या की टोटल की बात करें तो इस भूमि पर 17.5% जनसंख्या निवास करती है हमारे देश में, दुनिया की। तो आप समझ रहे हैं क्या हाल है। जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के आठ बड़े देश, जिनमें चीन पहले पर, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, ब्राजील, पाकिस्तान, बांग्लादेश और रूस का नंबर आता है। भारत का उत्तर से अगर दक्षिण में विस्तार अगर आप देखें, उत्तर से दक्षिण में यहां से लेकर यहां तक, तो ये बत्तीस चौदह किलोमीटर है, यानी कि तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। और पूर्व से अगर आप लोग पूर्व से पश्चिम की बात करें, यहाँ, यहाँ से यहाँ तक, तो आप देखेंगे इसका विस्तार 2933 किलोमीटर है, यानी कि आप देखिए ऊपर से नीचे तक और यहाँ से यहाँ की बात कर रहे हैं। भारत की स्थल सीमा की लंबाई की बात करें तो 15,200 किलोमीटर है और इसके तटीय भाग की लंबाई की बात करें तो पचहत्तर क्या सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर है और परंतु मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई की बात करें तो इकसठ सौ किलोमीटर है।
यानी कि कहने का मतलब है कि 6100 किलोमीटर है, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे हम लोग बात करते हैं, क्या बात करनी है, बात ही करनी है, बात क्या करेंगे कहिए। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा, भारत के सात पड़ोसी देश देशों के साथ हमारी सीमा लगती है, जिसमें आप देखिए बांग्लादेश हो गया, और बांग्लादेश के साथ बताएं तो सबसे ज़्यादा सीमा लगती है चार हज़ार नौ, चार हज़ार नौ सौ, माफ करिए, चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की। और पश्चिम बंगाल हो गया, त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया, मिजोरम हो गया, असम हो गया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक बार आप लोग map देख लीजिए भारत का, क्योंकि उससे आप मुझे लगता है क्लियर आप लोग बता पाएंगे। देखिए इसमें आप लोगों को भारत का map दिख रहा है पूरा। तो इसमें अगर हम बात करें तो देखिए बांग्लादेश आपका यहाँ देखने आपको मिलेगा, कहाँ ये है बांग्लादेश आपका दिखाई दे रहा है। अगर इससे लगे हुए अपने राज्यों की बात करें, भारत के कितने राज्य की सीमा लगती है, तो सबसे पहले आप लोग पश्चिम बंगाल देख लीजिए, फिर आप लोग देखिए असम की सीमा भी लग रही है, मेघालय की भी इसकी सीमा लग रही है, और आप देखिए त्रिपुरा की और मिजोरम की, पांच राज्य हैं जिसकी सीमा आप देखेंगे किससे लगती है, बांग्लादेश से लगती है। इसमें पश्चिम बंगाल है, त्रिपुरा है, मेघालय है, मिजोरम है, असम है, और चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर लगती है सीमा सबसे ज़्यादा हमारी। चाइना की बात करें तो इससे आप देखेंगे तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर है सीमा हमारी लगती है दूसरे नंबर पर। इसमें लद्दाख हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और सिक्किम है। यहाँ से आप लोग map में एक बार देख लीजिएगा तो मुझे लगता है क्लियर याद रख पाएंगे। और जब भी किसी देश के बारे में, किसी राज्य के बारे में आपको पढ़ना है कि इस राज्य की कितने राज्यों से सीमा लगती है या इस देश से कितने देशों राज्यों की सीमा लगती है हमारी, तो map का सहारा लिया करिएगा, map से आप लोग क्लियर बता पाते हैं। लद्दाख आपका हो गया, फिर हिमाचल प्रदेश जाइए, आप उत्तराखंड जाइए, सिक्किम जाइए और आप लोग अरुणाचल प्रदेश जाइए। पांच राज्यों की सीमा लगती है आपकी किससे, चाइना से, ठीक है, किससे, चाइना से लगती है। तो ये भी आप लोगों ने देख लिया। फिर आप देखिए पाकिस्तान आइए, इस तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर की सीमा लगती है पाकिस्तान से। पहले पाकिस्तान हमारा हिस्सा हुआ करता था। राजस्थान हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, गुजरात, पंजाब, यानी कि पांच राज्यों की सीमा इससे भी लगती है। एक बार आप लोग map में फिर से देख लीजिए। देखिए यह पाकिस्तान, लद्दाख की लग रही है, जम्मू कश्मीर की लग रही है, पंजाब, गुजरात, राजस्थान और गुजरात, पांच राज्यों की सीमा पाकिस्तान से भी लग रही है। फिर आप आइए नेपाल, नेपाल में आप देखेंगे एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर सीमा लगती है इससे। उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, उत्तराखंड, सिक्किम और पश्चिम बंगाल।
यहाँ आप लोग इसे भी map में देख लीजिए, उत्तराखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल और सिक्किम, पांच राज्यों की सीमा इससे भी लग रही है। ठीक है, कितने? पांच राज्यों की। फिर आप देखिए म्यांमार आ जाता है, 1643, यानी कि आप देखिए 1643 किलोमीटर की सीमा लगती है अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, यानी कि चार राज्य हैं आपकी जिसकी म्यांमार से सीमा लगती है। बर्मा भी कहते हैं इसे आप लोग। अरुणाचल प्रदेश से लग रही है देखिए, नागालैंड की लग रही, मणिपुर की लग रही, मिजोरम की लग रही। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे आपका आता है भूटान, इसकी 699 किलोमीटर सीमा लगती है हमारी, असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। एक बार भूटान को देख लीजिए map में, ये भूटान हो गया आपका, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश, चार राज्यों की सीमा आपकी भूटान से लग रही है। फिर एक और देश बचता है अफगानिस्तान, 106 किलोमीटर की सीमा लगती है सबसे कम, लद्दाख की, जो हमारा देखते हैं ना पाक पाकिस्तान के कब्जे में है, पीओके वाला हिस्सा, इसकी लगती है। और ये आप अगर देखें तो यहाँ आप लोगों को साफ दिखाई भी दे रहा होगा, यहाँ सीमा लगती है। ठीक है, ये यहाँ वाली, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और यानी कि कुल मिलाकर 15,106.7 किलोमीटर लगती है हमारी इन सभी देशों से। भारत के कुल 16 राज्य पड़ोसी देशों की सीमा से जुड़ते हैं, ये जरूर याद रखिएगा। भारत की जलीय सीमा या समुद्री सीमा से समृद्ध सात देश हैं, पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया से। पड़ोसी देशों से लगा सबसे लंबा समृद्ध समृद्ध राज्य बांग्लादेश से आप देखेंगे पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है 2216.7 किलोमीटर की। नेपाल से उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा लगती है छः सौ इक्यावन किलोमीटर से। म्यांमार म्यांमार की अरुणाचल प्रदेश से लगती है 520 किलोमीटर। भूटान की असम असम भूटान से असम की लगती है दो सौ सड़सठ। पाकिस्तान से राजस्थान की लगती है सबसे ज़्यादा 1070 किलोमीटर। चीन से अरुणाचल प्रदेश की लगती है 1080 किलोमीटर। तो बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा लगती है किसी राज्य की सीमा। ठीक है, भारत की जल और स्थल सीमा से लगे देश की बात करें तो बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, पाकिस्तान, जो स्थल से भी लगे हुए हैं और हमसे जल से भी लगे हुए हैं। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है और यह बेहद निकोबार द्वीप में स्थित देखने को मिलेगा। पहले इसका नाम पिगमिलियन पॉइंट होता था। यह भूमध्य रेखा से अगर आप देखें तो 876 किलोमीटर दूर है। भारत के सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल जम्मू कश्मीर में आपको देखने को मिलेगा। पश्चिमी बिंदु सरकीक ये गुजरात में देखने को मिलेगा। पूर्वी बिंदु की किबुतु ये अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। एक बार आप देख लीजिए, ये आपका लद्दाख में आपको देखने को मिलेगा अब ये इंदिरा पॉइंट। ये पाकिस्तान, ये आपका गुजरात हो गया, ये अरुणाचल प्रदेश हो गया, नीचे आपका ये आप देखेंगे तमिलनाडु यहां देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ये अंडमान निकोबार हो गया, लक्षद्वीप हो गया, ये सभी याद रखा करिएगा।
तो ये हो गया कुलाबा पॉइंट मुंबई में, पॉइंट कॉल कालीमेरे तमिलनाडु में, और पॉइंट पेड्रो जाफना श्रीलंका के उत्तर पूर्व में है। भारत और चीन की सीमा को मैकमोहन रेखा कहते हैं, जो भारत चीन के बीच लगती है। यह रेखा 1914 में शिमला में निर्धारित की गई थी, लेकिन आप देखते हैं कि चाइना मानता कैसे कहाँ है इसे। काराकोरम रेंज भारतीय उपमहाद्वीप और चीन के मध्य एक जल विभाजक है बनाती है, और 70 किलोमीटर लंबा यह ग्लेशियर काराकोरम में सबसे लंबा है और धरती पर ध्रुवों को छोड़कर दूसरा सबसे लंबा ग्लेशियर है। इसे तीसरा ध्रुव भी कहते हैं आप लोग, ठीक है। भारत और अफगानिस्तान के बीच डूरंड रेखा लगती है और अठारह सौ छियानवे में सर डूरंड द्वारा निर्धारित की गई थी। अब यह रेखा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच आती है, क्योंकि आप देखिए पाकिस्तान हमसे अलग हुआ है तो हमारा हिस्सा था, तब तक की बात हो रही है। और भारत पाकिस्तान के बीच आप सभी जानते हैं रेड क्लिफ रेखा, ये इनसे क्वेश्चंस आते रहते हैं, जो 15 अगस्त 1947 को सर, सर सी जे रेडक्लिफ के द्वारा निर्धारित की गई थी। और भारत नेपाल के मध्य काली नदी सीमा बनाती है। पटकाई की पहाड़ियां भारत को म्यांमार से अलग करती हैं। दक्षिण में चीन सा श्रीलंका देखिए भारत से पाक जल संधि और मन्नार की खाड़ी द्वारा अलग होता है। पाक जल डमरू मध्य में ही राम सेतु स्थित है। और आपको बता दूं पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है, ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया। और देखिए SSC का काफी फेवरेट क्वेश्चंस है, और बच्चे क्या करते हैं कि पाकिस्तान लगा देते हैं, उन्हें लगता है पाक पाक लिख के आ रहा है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। श्रीलंका के बाद भारत दूसरा निकटतम समुद्री पड़ोसी देश इंडोनेशिया है, जो निकोबार द्वीप समूह के अंतिम द्वीप ग्रेट निकोबार के दक्षिण में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। भारत का मानक समय इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरने वाली साढ़े साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को माना जाता है, जो ग्रीनविच समय से आप देखेंगे साढ़े पांच घंटे आगे है। और साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर पांच राज्यों उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश से गुजरती है। ये इन्हें याद रखिए, कई बार पूछ लेता है कि जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है ये मध्य प्रदेश के मत, माफ करिए कितने राज्यों से होकर गुजरती है, आपके भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है। तो इसमें याद रखिए उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश है। यहां आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, उड़ीसा, और नीचे आप देखेंगे आंध्र प्रदेश आपका ए है, ठीक है। इन पांच राज्यों से होकर गुजरती है। ये क्वेश्चन भी पूछ लेता है कई बार, तो लगभग याद रखना चाहिए। कर्क रेखा लगभग आप देखिए भारत के मध्य से गुजरती है, आठ रा, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। इसमें राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। एक बार आप लोग map में देखिए, देखिए यहां से गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ राज्यों से होकर आपकी कर्क रेखा जाती है। साढ़े बयासी डिग्री जो देशांतर रेखा है ये कहां से, कितने राज्यों से, पांच से, कर्क रेखा आठ से, ठीक है।
पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा दक्षिण भारत में त्रिवेंद्रम से गुजरती है और भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित देश थे भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान। भारतीय उपमहाद्वीप आप लोग सुनते हैं ना, पहले था ये, इसमें भारत शामिल है, पाकिस्तान भी शामिल है, बांग्लादेश भी शामिल है, नेपाल भी, भूटान, ये पहले एक तरह से भारतीय उपमहाद्वीप के हिस्सा थे। सर्वाधिक राज्यों की सीमा से लगा राज्य देखें तो उत्तर प्रदेश, इसकी सीमा आप देखेंगे आठ राज्यों से लगती है और एक आपका दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश से भी लगती है। उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार। तो ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। भारतीय राज्यों में गुजरात राज्य की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है, सोलह सौ तिरसठ किलोमीटर। और इसके बाद आप देखेंगे आंध्र प्रदेश की तटरेखा लंबी है। भारत के नौ राज्य हैं जिनकी तटरेखा से लग, लगे, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले राज्यों में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, ये बता चुका हूं आपको, मैं मैं भी दिखा चुका हूं। बांग्लादेश के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले राज्यों की बात करें पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। पूर्वोत्तर भारतीय राज्यों में नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम की सीमाएं बांग्लादेश से नहीं लगती हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। पूछ लेगा आपसे कि राज्यों का दे देगा नीचे ऑप्शन, इनमें से किसकी सीमा बांग्लादेश से लगती है या नहीं लगती है, तो आप लोगों को रटे होना चाहिए। पाकिस्तानी सीमा से लगे तीन भारतीय राज्य होते हैं। पाकिस्तानी सीमा से लगे तीन भारतीय राज्य राजस्थान, गुजरात, पंजाब। और आप देखिए आपका पाकिस्तानी सीमा से आपका वो भी लगता है, क्या लगता है, लद्दाख भी और जम्मू कश्मीर भी। और अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश की सीमा पूर्व में म्यांमार से और पश्चिम में भूटान से, उत्तर में चीन से, तीन देशों से लग रही है। सिक्किम की सीमा देखेंगे नेपाल से, भूटान से, चीन से, तीन देशों से इसकी सीमा लग रही है। तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य त्रिपुरा है, केवल उत्तर पूर्व में ही यह असम और मिजोरम से घिरा हुआ है। संकोश नदी असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच की सीमा बनाती है। ये भारत के प्रमुख दर्रे हो गए, दर्रे हो गए राज्य केंद्र शासित प्रदेश। काराकोरम कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। जोजिला कहाँ है? लद्दाख में। पीर पंजाल कहाँ है? ये जम्मू कश्मीर में। बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में। बुर्जिल दर्रा जम्मू कश्मीर में। शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में। रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में। बड़ालाचा दर्रा हिमाचल प्रदेश में। लिपू लेक दर्रा उत्तराखंड में। माना दर्रा उत्तराखंड में। नीति दर्रा उत्तराखंड में। नाथुला दर्रा सिक्किम में। जे लेपला दर्रा सिक्किम में। बोमडिला दर्रा ये अरुणाचल प्रदेश। यांगयाप दर्रा अरुणाचल प्रदेश। दीफू दर्रा अरुणाचल प्रदेश। तुजू दर्रा मणिपुर। इन सभी दर्रों को भी याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। यांगयाप दर्रे के पास ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। जोजिला दर्रे का निर्माण सिंधु नदी द्वारा, शिपकिला का निर्माण सतलज नदी द्वारा और जे लेपला का निर्माण तिस्ता नदी के द्वारा होता है। इन नदियों को याद रखिए, इनसे जुड़े जो जोजिला दर्रा है इन्हें याद रखिएगा। लद्दाख में स्थित काराकोरम दर्रा भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। इसकी ऊंचाई अगर आप देखें तो 5624 किलोमीटर है, माफ करिए मीटर है, किलोमीटर तो बहुत हो जाता है। यहाँ से चीन जाने का एक सड़क बनाई गई है।
और राष्ट्रीय राजमार्ग एक ए लेह को जोजिला दर्रा होते हुए कश्मीर घाटी से जोड़ता है। बुर्जिल दर्रा ये श्रीनगर से गिलगिल गिलगित को जोड़ता है। बनिहाल दर्रा से जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग गुजरता है। जवाहर सुरंग इसी में है, ठीक है, यही स्थित है आपकी, काफी ये चर्चा में भी रही थी, तो इसे भी याद रखिएगा। तुजू दर्रा ये मणिपुर में भारत और म्यांमार को जोड़ता है। शिपकिला दर्रा ये शिमला से तिब्बत को जोड़ता है। जीवित जड़ पुल ये मेघालय में पाए जाते हैं, ठीक है। ये आप देखिए पेड़ों की जड़ों से बनाए जाते हैं और कहते हैं कि इनकी जिस तरह से उम्र बढ़ती जाती है आप सोचिए और मजबूत होते जाते हैं। मेघालय की खासी जनजाति के लोग रबर ट्री नामक पौधे के जड़ों का अनुवर्धन कर इन्हें जल धारा के आर पार सुदृढ़ कर देते हैं, पुलों के रूप में रूपांतरित कर देते हैं, जिसे जीवित पुल कहा जाता है। स्थानीय भाषा में इसे चिंग केंग ईरो कहते हैं। तीन अर्ध चंद्राकार समुद्र तट कन्याकुमारी में मिलती है और भारत में रामेश्वरम के निकट धनुषकोणी और श्रीलंका में तेलया मन्नार के बीच समुद्र में डूबी फिवाल द्वीप एक रेखा है जिसे आदम का पुल कहते हैं। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, मुझे लगता है कि आदम को पुल और किस किस का पुल, ठीक है, आदम का पुल। जाफना ये तमिलनाडु तमिल बहुल से श्रीलंका से एलिफेंटा दर्रे द्वारा जुड़ा हुआ है। जाफना तमिल बहुल क्षेत्र है। अब बात करते हैं भारत का स्वरूप देख लेते हैं। देश के कुल क्षेत्रफल का आप देखेंगे दस दशमलव सात परसेंट भाग पर उच्च पर्वत श्रेणियां आपको देखने को मिलेंगी, ये सात दस दशमलव सात परसेंट पर, और जिनकी ऊंचाई अगर समुद्र तल से अगर आप देखें तो 2135 मीटर या उससे अधिक देखने को मिलेगी। 305 मीटर से 2135 मीटर की ऊंचाई वाली पहाड़ियां आपको 18.6 भूभाग पर फैली हुई है। 43% भूभाग पर विस्तृत मैदान आपको देखने को मिल जाएंगे। हिमालय का प्रादेशिक विभाजन अगर हम देखें तो इसमें आप देखेंगे कि प्रादेशिक विभाग हो गया, लंबाई हो गई और विस्तार। जैसे पंजाब का है, पंजाब हिमालय ये 560 किलोमीटर में फैला हुआ है, इसकी लंबाई है। सिंधु सतलज नदियों के मध्य। कुमायूं हिमालय ये 320 किलोमीटर में सतलज और काली नदियों काली नदियों के मध्य। नेपाल हिमालय ये 800 किलोमीटर में फैला हुआ है, काली और तिस्ता नदियों के मध्य में। असम हिमालय 720 किलोमीटर में फैला हुआ है, तिस्ता और दिहांग नदियों के मध्य आपको देखने को मिलेगा। भौतिक रचना और धरातल के स्वरूप के अनुसार भारत की को पांच भागों में बांटते हैं। उत्तरी पर्वतीय मैदान, विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय मैदान, पठार और मरुस्थलीय प्रदेश और समुद्र तटीय मैदान। याद रखिए भौतिक रचना और तथा धरातल के स्वरूप के अनुसार भारत को पांच भागों में बांटते हैं। उत्तरी पर्वतीय मैदान, विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, मरुस्थलीय प्रदेश और समुद्र तटीय मैदान। भूवैज्ञानिकों की अगर हम लोग बात करें तो आज जहां हिमालय पहाड़ है ना, वहां टेथिस नामक एक उथला समुद्र हुआ करता था।
हिमालय की उत्पत्ति के संबंध में आधुनिक सिद्धांत प्लेट विवर्तन की है और हिमालय की पर्वत श्रेणियां प्रायद्वीप प्रायद्वीपीय पठार की ओर उत्तल और तिब्बत की ओर अवतल हो जा गई हैं और उत्तर के पर्वतीय क्षेत्रों को चार प्रमुख समानांतर पर्वत श्रेणियों में इसे बांटा जाता है। इसमें आप देखिए ट्रांस हिमालय क्षेत्र आता है, इसके अंतर्गत काराकोरम, लद्दाख, जास्कर आदि पर्वत श्रेणी आती हैं। केटू या गॉडविन ऑस्टिन छः हजार आठ हजार छः सौ ग्यारह मीटर काराकोरम की सर्वोच्च चोटी है, जो भारत की सर्वोच्च चोटी मानी जाती है। ये याद रखिए पीओ के वाले हिस्से में, पाकिस्तान के जो कब्जे में है उस हिस्से में। अगर आपसे पूछे कि भारत की, तो आप लोगों को इसे ही को बताना है। अगर आप इसे नहीं बताते हैं, कोई कंचनजंगा कहने लगता है कंचनजंगा, तो ये देखिए भारत में अवस्थित है। अगर आप कहेंगे कि भारत में स्थित अगर पूछे तो, और भारत की पूछे तो केटू है। अगर आप केटू नहीं बताएंगे तो वो मान लेगा कि आपने ऐसा मान लिया है कि पीओ के वाला हिस्सा हमारा नहीं है, ठीक है। और कश्मीर हिमालय करेवा के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ जाफरान की खेती की जाती है। करेवा चिकनी मिट्टी और दूसरे पदार्थों का मोड़ पर मोटी परत के रूप में जमा होता है। बेहद हिमालय में जोजिला, पीर पंजाल में बनिहाल, जास्कर श्रेणी में फोटोला, लद्दाख श्रेणी में आप देखेंगे खारदो गला से जैसे दर्रे आपको देखने को मिलेंगे। कश्मीर हिमालय क्षेत्र में ही मीठे जल की झील डल और बूलर और खारे जल की झील पोकोंग आपको देखने को मिलेगी, पोंगोंग सो और सामूरिरी, सामूरिरी स्थित भी है यही। वैष्णो देवी, अमरनाथ गुफा, चरार शरीफ जैसे तीर्थ स्थान कश्मीर तथा उत्तरी पश्चिमी हिमालय में ही आपको देखने को मिलेंगे। फिर हिमाद्री यानी कि सर्वोच्च और बेहद हिमालय, यह हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है श्रेणी है और इसकी औसत ऊंचाई देखें तो 6000 मीटर है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट नेपाल इसी पर्वत श्रेणी में आपको देखने को मिलेगा। कंचनजंगा, नंगा पर्वत, नंदा देवी, फॉर्मेट, नाम चवर, नामचा बरवा और इस तरह की कुछ महत्वपूर्ण शिखर भी है। बेहद हिमालय लघु हिमालय से मेन सेंट्रल थ्रस्ट के द्वारा अलग होती है, ठीक है। हिमालय श्रेणी आती है फिर, अर्थात लघु या मध्य हिमालय। इस श्रेणी में पीर पंजाल, धौलावी, धौलाधर, मसूरी, नांगटीबा, महाभारत श्रेणी आती हैं। बेहद व लघु हिमालय के मध्य कश्मीर घाटी, लाहौल स्पीति, कुल्लू, कांगड़ा की घाटी मिलती है। यहाँ अल्पाइन चारागाह है, जिन्हें कश्मीर घाटी में मर्ग, गुलमर्ग, सोनमर्ग तथा उत्तराखंड में आप देखेंगे बुग्याल या पयार कहा जाता है। शिमला, कुल्लू, मनाली, मंसूरी और दार्जिलिंग आदि लघु हिमालय में ही स्थित हैं। बेहद हिमालय की घाटियों में भोटिया प्रजाति के खानाबदोश लोग रहते हैं, जो ग्रीष्म ऋतु में ऊपर बुग्याल में चले जाते हैं और शरद ऋतु में आप देखेंगे नीची घाटियों में लौट आते हैं। प्रसिद्ध फूलों की घाटी इसी पर्वतीय क्षेत्र में स्थित है। गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब इसी इलाके में आपको देखने को मिलेगा। लघु हिमालय शिवालिक से मेन बाउंड्री फॉल्ट द्वारा के द्वारा अलग होते हैं, ठीक है।
फिर आप देखेंगे शिवालिक अर्थात निम्न या फिर बाह्य हिमालय, यह हिमालय का नवीनतम भाग है। शिवालिक और लघु हिमालय के बीच कई घाटियां जैसे काठमांडू घाटी, पश्चिम में इन्हें दून या द्वार कहते हैं, जैसे देहरादून हो गया, हरिद्वार हो गया। शिवालिक के शिवालिक के नीचे भाग में कुतराई कहते हैं। अरावली की पहाड़ियाँ राजस्थान राज्य में और यह सबसे पुराना चट्टानों से बनी है। और इस पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी देखें तो माउंट आबू है, जिसे पर स्थित है माउंट आबू आबू पर गुरु शिखर। इसकी ऊंचाई देखें तो सत्रह सौ बाईस मीटर है। अरावली के पश्चिम पश्चिमी ओर से लूनी नदी निकलती है। लूनी नदी कच्छ के रण में गायब हो जाती है। अरावली के पूर्व की ओर बनास नदी निकलती है। वैसी नदी जो जमीन में ही लुप्त हो जाती है उसे हम लोग द रिवर ऑफ एफेमेरल कहते हैं, ठीक है। और मालवा का पठार पश्चिमी में ही मध्य प्रदेश और दक्षिण पूर्व राजस्थान राज्य में है। यह ज्वालामुखी चट्टानों का बना हुआ है। इससे चंबल और बेतवा नदी निकलती है। सुने हो चंबल बेतवा नदी के बारे में। विंध्याचल का पठार झारखंड, उत्तर प्रदेश, दक्षिण पूर्व राजस्थान राज्य में है। यह परतदार चट्टानों का बना हुआ है। विंध्याचल पर्वत उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है। मैकाल पठार छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेगा। मैकाल पठार के सर्वोच्च शिखर अब आप लोग अमरकंटक देखते हैं। इसकी ऊंचाई 1036 मीटर। यह पुरानी चट्टानों का बना हुआ है, एक ब्लॉक पर्वत है। इसके पश्चिम की ओर से नर्मदा नदी, उत्तर की ओर से सोन नदी और दक्षिण की तरफ से आप देखिए महानदी निकलती है। छोटा नागपुर स्थित रांची का पठार समुदाय मैदान का उदाहरण है। छोटा नागपुर पठार को भारत का रूर खनिज भंडार की दृष्टि से यह भारत का सर्वोच्च सबसे संपन्न है, इसलिए भारत का रूर कहते हैं। सतपुड़ा की पहाड़ियां मध्य प्रदेश राज्य में है। ये ज्वालामुखी है, चट्टानों से बनी हुई है। इसकी सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ की चोटी 1350 मीटर, जो महादेव पर्वत पर देखेंगे। इसके पूर्वी हिस्से से ताप्ती नदी निकलती है, ठीक है। और पश्चिमी घाट यह पर्वत पर्वत ताप्ती नदी के मुहाने से लेकर कन्याकुमारी कुमारी अंतरीप तक लगभग 1600 किलोमीटर में विस्तृत है। इसकी ऊंचा ऊंचाई औसत ऊंचाई 1200 मीटर है। और पश्चिमी घाट से उत्तर में गुजरात के सौराष्ट्र प्रदेश में गिर की पहाड़ियां मिलती हैं, जो एशियाई सिंह के लिए विख्यात हैं। और पश्चिमी घाट की सह्याद्री भी कहा जाता है। 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जो गोवा से गुजरती है, सह्याद्री को दो भागों में विभाजित कर देती है, उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री। उत्तरी सह्याद्री के ऊपर सतह पर बेसाल्ट लावा का निक्षेप रहता है। वहीं दक्षिणी अगर सह्याद्री में देखें तो आर्गियन युग की ग्रेनाइट और नीस चट्टानों से बना होता है। उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री की सर्वोच्च शिखर की बात करें तो क्रमशः ये कालसुबाई इसकी सोलह सौ चौंसठ मीटर और कुद्रेमुख ये आप दक्षिणी सह्याद्री की है जो अठारह सौ कितनी है, बावन बानवे मीटर, अठारह सौ बानवे मीटर।
तो ये भी याद रखिए। और महाबलेश्वर, इसकी ऊंचाई की अगर आपसे बात करें तो 1438 मीटर है। उत्तरी सह्याद्री की दूसरी प्रमुख चोटी है। महाबलेश्वर का उच्चतम बिंदु वेल्सन पॉइंट है, अर्थात seat point, needle hole point, elephant point Mahabaleshwar में ही स्थित है। महाबलेश्वर महाबलेश्वर से पांच नदियां कृष्णा, सावित्री, विन्ना, गायत्री और कोयना निकलती है। दर्रे से गुजरने वाले प्रमुख रेल सड़क मार्ग, इन्हें भी याद रखिएगा, जैसे थालघाट दर्रा, ये मुंबई नागपुर कोलकाता रेल और एवं सड़क मार्ग जाता है। भोरघाट दर्रा मुंबई पुणे बेलगांव चेन्नई रेल और सड़क मार्ग गुजरता है। पालघाट दर्रे कालीकट तिचूर कोयम्बटूर इंडो इंडोर रेल व सड़क मार्ग गुजरते हैं यहाँ से। पश्चिम घाट के दर्रे हो गया उत्तर से दक्षिण की ओर। थाल घाट हो गया, इसकी ऊंचाई आठ सौ पाँच सौ अस्सी किलोमीटर मीटर देखने को मिलेगा, किलोमीटर नहीं मीटर। नासिक और मुंबई के बीच का संपर्क मार्ग यहाँ से जाता है। भोर घाट 630 मीटर मुंबई पुणे के बीच का मार्ग संपर्क मार्ग है। पालघाट 305 मीटर ये कोयम्बटूर और कोचीन के बीच का संपर्क मार्ग है। सैनकोटा 280 मीटर तिरुअनंतपुरम और मदुरै के बीच का संपर्क मार्ग है। दक्कन का पठार आप लोग सुने, महाराष्ट्र राज्य में है। या ज्वालामुखी है, बेसाल्ट चट्टानों का बना है, या काली मिट्टी का क्षेत्र है। इसी इस पठार के पूर्वी विभाग को विदर्भ कहा जाता है। धारवाड़ का पठार सुने, ये कर्नाटक राज्य में है। यह परिवर्तित चट्टानों से बना है। इस पठार के पश्चिमी भाग में बाबा बुदन की पहाड़ियाँ और ब्रह्मागिरी की पहाड़ियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी। नीलगिरी की पहाड़ियाँ ये तमिलनाडु में जो एक ब्लॉक पर्वत है, यह मुख्यतः चारनो काइट पठार से बनी हुई। इसकी सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा है, दो हज़ार दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर में, जो दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। ओट्टक मंड इसी पहाड़ी में स्थित है। तमिलनाडु राज्य में नीलगिरी के दक्षिण भाग में पालघाट है। पालघाट गैप पश्चिमी और पूर्वी घाट का मिलन स्थल माना जाता है। पूर्वी घाट पश्चिमी घाट के मिलन स्थल पर नीलगिरी पहाड़ियाँ स्थित है। इसके पार फैली का, कार्डामम की पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट पर विस्तार मानी जाती हैं। और अन्नामलाई की पहाड़ी पर स्थित दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अने अनीमुदी, ये ऊंचाई है इसकी दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर। अनेमुदी तीन पहाड़ियों का केंद्र बिंदु है। यहाँ से तीन पहाड़ी श्रृंखलाएं तीन दिशा में जाती हैं। दक्षिण की ओर आप देखेंगे इलायची कार्डामम की पहाड़ियाँ, उत्तर की ओर आप देखेंगे अन्नामलाई की पहाड़ियाँ, और उत्तर पूर्व की ओर आप देखेंगे पालनी की पहाड़ियाँ। प्रसिद्ध पर्यटक स्थल कोडाई कनाल तमिलनाडु पालानी पहाड़ी में स्थित है। शिवराय पहाड़ी पहाड़ियाँ तमिलनाडु राज्य के स्थल में ही स्थित है। आंध्र प्रदेश उड़ीसा के तटीय भाग में महेंद्रगिरी की पहाड़ियाँ आपको देखने को मिलेंगी। भारत के पूर्वी समुद्री तट को निम्न भागों में बांटते हैं। कन्याकुमारी से कृष्णा डेल्टा तक का तट कोरोमंडल तट के नाम से जानते हैं। कृष्णा डेल्टा से गोदावरी डेल्टा तक का तट गोलकुंडा तट के नाम से जानते हैं। गोदावरी डेल्टा से लेकर उत्तरी तटीय भाग उत्तरी सरकार के नाम से जानते हैं। भारत के पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह पारादीप हो गया उड़ीसा में, कोलकाता में, पश्चिम बंगाल, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश, चेन्नई, तूतीकोरिन और एन्नौर ये तमिलनाडु में। विशाखापत्तनम बंदरगाह डॉल्फिन नोज पहाड़ी के पीछे सुरक्षित है। पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख लेगून की बात करें तो पुलीकट ये चेन्नई में, चिल्का पुरी में और कोलेरू आंध्र प्रदेश में। लेगून समुद्र क्षेत्र में तटीय क्षेत्र का पानी स्थल भाग में घुस जाता है और धीरे धीरे बालू का अवरोध खड़ा कर देने का स्थलीय क्षेत्र का जलीय भाग समुद्र से अलग हो जाते हैं, इसी जलीय आकृति को हम लोग लेगून कहते हैं। एक बार आप लोग देखिए, चलिए देखिए, वैसे बात तो कर ही रहे हैं, एक बार इसको map को सभी राज्यों को देख लीजिए, वैसे आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है, तो बेहतर आप लोग और स्कोर अच्छा कर पाएंगे। ऊपर से शुरू करिए, लद्दाख है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश, माफ करिए उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश का पहले हिस्सा करता था उत्तराखंड, ठीक है। हरियाणा, यहाँ दिल्ली आपकी राजधानी, उत्तर प्रदेश आपका ये हो गया, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। फिर आप नीचे आएंगे, ये उड़ीसा है आपका, ठीक है, उड़ीसा, उड़ीसा, और यहाँ आप देखेंगे तो आपका महाराष्ट्र हो गया, एक गोवा हो गया, कर्नाटक हो गया, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया गया था तेलंगाना। फिर आप देखेंगे तमिलनाडु और केरला, इनको याद रखिएगा, इनसे कई बार पूछ लेता है ना ये, इसलिए बोला। दमन द्वीप, दादरा नागर हवेली, ठीक है, यमन, पुदुचेरी, पुदुचेरी, कराईकल ये पुदुचेरी, ठीक है, तो ये लक्षद्वीप। भारत के पश्चिमी तट को निम्न भागों में बांटा जाता है। गुजरात से गोवा तट तक का जो तटीय क्षेत्र होता है ना, इसे कोंकण तट के नाम से जानते हैं। गोवा से कर्नाटक के मंगलूर तट का तटीय क्षेत्र केनरा तट के नाम से जानते हैं। मंगलूर से कन्याकुमारी के तटीय क्षेत्र को मालाबार तट के नाम से जानते हैं। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह देखें तो कांडला गुजरात में, मुंबई महाराष्ट्र में, मारमा गोवा ये गोवा में, मंगलूर कर्नाटक में, कोच्चि केरल में, न्यावासा ए न्यावासोवा ये आप देखेंगे महाराष्ट्र में। सालसेट द्वीप पर स्थित मुंबई भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह नगर है। ये मुंबई सालसेट द्वीप पर स्थित है। माला मालाबार तट पर अनेक पश्च जल हैं जिसे स्थानीय भाषा में कयाल कहते हैं। कयाल मछली पकड़ने और अंतः स्थलीय नौकायन के लिए प्रयोग किया जाता है और पर्यटकों के लिए विशेष आकर्षण का केंद्र माना जाता है। केरल में हर बार वर्ष नेहरू ट्रॉफी वलाम काली नौका दौड़ का आयोजन किया जाता है। पुन्ना मदा कबाल में किया जाता है। भारत के में दो द्वीप समूह हैं, एक तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, एक लक्षद्वीप द्वीप समूह। मरकत द्वीप भी कहते हैं इसे, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को। दोनों को आपको बताया भी था, आपने याद रखा हो, अंडमान अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है, जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश भी माना जाता है। इसमें करीब आप देखेंगे छोटे बड़े अगर आप द्वीप को देखें तो दो सौ सैंतालीस द्वीप है इसमें, और निकोबार में आप देखेंगे उनतीस उन्नीस द्वीप है। ये द्वीप वास्तव में समुद्र में डूबे हुए पर्वत के शिखर हैं। लैंडफॉल द्वीप अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे उत्तरी द्वीप है। कोको जलमार्ग इसे म्यांमार के कोको द्वीप से अलग करती है, जहां चीन ने निगरानी तंत्र लगाया हुआ है।
अंडमान निकोबार द्वीप समूह को राज, की राजधानी पोर्ट ब्लेयर दक्षिणी अंडमान में आपको देखने को मिलेगी। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में मैंग्रोव वन, सदापर्णी वन, पर्णपाती वनों का संयोजन होता है। बंगाल की खाड़ी में नदियों से जलोढ़ मिट्टी के निक्षेप द्वारा कई द्वीपों का निर्माण हुआ है। हुगली के निकट आप देखिए 20 किलोमीटर लंबा सागर द्वीप, जिसे गंगा सागर के नाम से जानते हैं। यहाँ न्यू मोर नामक द्वीप का निर्माण हाल में ही हुआ है। एक बात और याद रखिएगा, देखिए यहाँ map एक बार आप लोग, ये बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी, अरब सागर। हमारे पास देखिए, हमारे यहाँ से लोग मालदीव जाते हैं घूमने के लिए। हमारे यहाँ पर्यटक स्थान काफ़ी अच्छा बनाया जा सकता है। देखिए हमारे क्षेत्र में भी तो पानी है, यहाँ भी हम लोग बना सकते हैं। यहाँ देखिए अंडमान निकोबार, लेकिन आपने देखा होगा कि यहाँ की जो जनजाति है वो बहुत खतरनाक जनजाति है। और आप कभी घूमने जाए तो यहाँ के बारे में इकट्ठी जानकारी कर लिया करिएगा, क्योंकि आपने देखा होगा कुछ समय पहले एक विदेशी पर आक्रमण कर दिया था यहाँ की जनजाति ने। और सुंदरबन जो गंगा डेल का डेल्टा है में मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। विश्व का सबसे बड़ा ज्ञात नदी द्वीप मंजुली असम में स्थित है, जिसे ब्रह्मपुत्र नदी की दोनों शाखाओं शाखाएं मिलकर बनाती है। अंडमान द्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के सबसे ऊंची पर्वत चोटी पूछे तो सैडल पीक है, 738 मीटर उत्तरी अंडमान में है ये। अंडमान निकोबार पर्वत शिखर के शिखर पर्वत शिखर, ये शिखर हो गए, अवस्थिति हो गई ऊंचाई, जैसे सैंडल पीक ये आप देखेंगे उत्तरी अंडमान में है 738 मीटर। माउंट थुलियर ये ग्रेट निकोबार में है 642 मीटर। माउंट डियोवाली ये मध्य अंडमान में है 515 मीटर। माउंट कोवो ये दक्षिणी अंडमान में है 460 मीटर। माउंट हैरियट ये दक्षिणी अंडमान में देखने को मिलेगा 450 मीटर। यहाँ भी कुछ पॉइंट हैं, इन्हें भी याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस बनते आए हैं। केंद्र शासित प्रदेश का सबसे बड़ा पतन बंदरगाह पोर्ट ब्लेयर में दक्षिणी अंडमान में देखने को मिलेगा। नेल्लोर के निकट श्री हरिकोटा प्रवाल भी निर्मित द्वीप है और पुलीकट इसी झील झील इसी द्वीप द्वारा समुद्र से विलग है। और यहाँ भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का उपग्रह प्रक्षेपण भी केंद्र है, यहाँ से उपग्रह भी छोड़े जाते हैं। प्रमुख जल अंतराल इन्हें भी याद रखिएगा। जो 9 डिग्री चैनल है ये मालदीव और मिनिकॉय के मध्य स्थित है। 9 डिग्री चैनल कवरत्ती और मिनिकॉय के मध्य आपको देखने को मिले। 10 डिग्री चैनल छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य देखने देखने को मिलेगा। Grand channel Sumatra Indonesia Nicobar के मध्य देखने को मिलेगा। पाक स्टेट तमिलनाडु व श्रीलंका के मध्य है। डुंकन पास ये दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान के मध्य। कोको स्टेट कोको द्वीप म्यांमार उत्तरी अंडमान के मध्य। पाक खाड़ी तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य। मन्नार की खाड़ी दक्षिण पूर्व पर तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य। लक्षद्वीप सागर लक्षद्वीप और मालाबार तट के मध्य। सेतु समुद्रम ये परियोजना मन्नार की खाड़ी को पाक खाड़ी से जोड़ती है।
भीले द्वीप आप लोग सुने होंगे, ये उड़ीसा के तट पर ब्राह्मणी नदी के मुहाने पर स्थित है। यहाँ भारत अपने मिसाइल का परीक्षण करता है। वर्तमान में इस द्वीप का नाम अब्दुल अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया। पम्बन द्वीप मन्नार की खाड़ी में स्थित है। यह भारत और श्रीलंका के बीच एडम्स ब्रिज राम सेतु का भाग है। इसे रामेश्वरम द्वीप के नाम से भी जानते हैं। भारत में बैरम और नारकोंडा नामक दो प्रसिद्ध ज्वालामुखी द्वीप हैं। और बैरन द्वीप निकोबार द्वीप में समूह में एक सक्रिय ज्वालामुखी है, जबकि नारकोंडम सुसुप्त ज्वालामुखी है। लक्षद्वीप समूह अरब सागर में स्थित है। इसके कुल छत्तीस द्वीप हैं और इसमें केवल आठ द्वीप पर ही आबादी रहती है। अनट्रेड लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है जिसका क्षेत्रफल चार दशमलव नब्बे वर्ग किलोमीटर है। मिनिकॉय दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है जिसका क्षेत्रफल चार दशमलव अस्सी वर्ग किलोमीटर है। पिटली द्वीप जहां मनुष्य मनुष्य का निवास नहीं है, वहां एक पक्षी अभ्यारण्य भी है। कहाँ में? पिटली द्वीप में। आगाती लक्षद्वीप समूह का एकमात्र द्वीप है जहां हवाई अड्डा भी है। आगाती लक्षद्वीप समूह ग्यारह डिग्री चैनल द्वारा दो भागों में विभाजित होता है, उत्तर में अमीनी द्वीप और दक्षिण में कन्नानोरे द्वीप। लक्षद्वीप समूह के सभी द्वीपों पर मलयालम भाषा बोली जाती है। मिनिकॉय द्वीप एकमात्र अपवाद है जहां महल भाषा बोली जाती है। महल देवी लिपि में लिखी जाती है और जो मूलतः मालदीव की भाषा है। भारत की प्रवाल भित्ति क्षेत्र मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप में सीमित है। लक्षद्वीप एटॉल प्रवाल द्वीप है तथा शेष सभी तटीय प्रवाल भित्ति है। प्रवाल भित्तियों का निर्माण सागरीय जीव मूंगा के अवशेषों के समेकन और संयोजन द्वारा होता है। मूंगा उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाए जाते हैं, चूने पर निर्वाह करते हैं। तो ये सभी द्वीपों के बारे में पॉइंट याद रखिएगा। भारत की नदियों की बात करें, ये नदी हो गई, इनका उद्गम स्थान हो गया, संगम, मुहाना और लंबाई और विशेष इनके बारे में जो तथ्य है। जैसे सिंधु नदी की बात आती है, ये आप सभी को मालूम होना चाहिए कि तिब्बत में मानसरोवर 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 झील के सानो ख्यावाब हिमनद से निकलती है और ये आके कहाँ मिलती है? अरब सागर में। और इसकी अगर लंबाई की बात करें तो 2880 किलोमीटर है और भारत में इसकी अगर लंबाई देखें तो 1114 किलोमीटर में है। इसकी सहायक नदियां में सतलज हो गया, चेनाब हो गया, रावी हो गया, ब्यास हो गया, झेलम। देखिए सतलज, चेनाब, रावी, ब्यास और झेलम ये सभी सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। झेलम की बात आती है, ये वेरीनाग कश्मीर के समीप शेषनाग झील से निकलती है और चेनाब नदी में मिल जाती है और 724 किलोमीटर इसकी लंबाई है। भारत में 400 किलोमीटर है। और श्रीनगर में सिक्काओ या बजरे चलाए जाते हैं इस पर। रावी कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश रोहतांग दर्रे के समीप से निकलती है चेनाब नदी, 725 किलोमीटर है इसकी लंबाई। यह माधोपुर के पास मैदान में प्रवेश करती है। चेनाब चंद और भागा इसके उद्गम स्थान है जो लाहौल के बड़ा लाचा दर्रे के दोनों ओर अवस्थित है। सिंधु नदी की सहायक नदी है, 1180 किलोमीटर इसकी लंबाई है। यह सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है। यह पीर पंजाल में गहरा गॉर्ज बनाती है और अखनूर के निकट मैदान में प्रवेश करती है।
तो इनके बारे में याद रखिएगा। फिर आपकी ब्यास आती है, हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे के समीप ब्यास कुंड से 4330 मीटर की ऊंचाई से निकलती है। और ये आप देखेंगे हरी के कपूरथला समीप सतलज नदी में मिल जाती है। और ये आप देखेंगे कि 470 किलोमीटर की लंबाई है। कुल्लू घाटी से बहती हुई धौला धौलाधर पर्वत को पार कर पंजाब के मैदान में पहुंचती है। सतलज ये आप देखेंगे तिब्बत में मानसरोवर सरोवर झील के समीप स्थित राकसताल से ऊंचाई इसकी समुद्र तल से 4550 मीटर ऊंचे से निकलती है। ये ब्यास नदी में हरी के हरी के पतन में मिल जाती है। ब्यास नदी में लगभग 1500 किलोमीटर की लंबाई है। भारत में देखेंगे तो 1050 किलोमीटर की बह बहती है भारत में। शिवालिक पर्वत श्रृंखला को काटती हुई पंजाब में प्रवेश करती है। गंगा गंगोत्री के पास गोमुख हिमा हिमाद्री ए समुद्र तल से इसकी उनतालीस सौ मीटर से भी अधिक ऊंचाई पर है। और ये बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। 2525 किलोमीटर की लंबाई है भारत में। और गंगा, भागीरथी और अलकनंदा नदियों का नदियों का सम्मिलित नाम है गंगा। यमुना बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री प्रयाग यमुनोत्री हिमाद्री से निकलती है। ऊंचाई समुद्र तल से 6316 मीटर है और इलाहाबाद में गंगा नदी में मिल जाती है, जिसे प्रयागराज आप कहने लगे। 1375 किलोमीटर की लंबाई है। इसकी सहायक नदियों में चंबल, बेतवा, केन, ये दोनों तीनों ही नदियां दक्षिण से यमुना में मिलती हैं। चंबल मध्य प्रदेश में मऊ के समीप स्थित जो जाना इटा इट, मध्य प्रदेश के मऊ में के समीप स्थित जाना पाव पहाड़ियों सिंगार चो, चोरी चोटी से ऊंचाई इसकी आप देखेंगे किलोमीटर में, समझ रहे हैं, ये समुद्र तल से 843 मीटर ऊंचे से निकलती है। ये उत्तर प्रदेश में आप देखिए अर्थ ये यमुना नदी की सहायक नदी में है, ठीक है। और नौ सौ पंचानवे किलोमीटर इसकी लंबाई कुल। देश के सबसे गहरे खंडरों का निर्माण करती है। इसकी सहायक नदियां काली सिंध, पार्वती और स्तिप्ता, बनास, कोरल, बामनी, मेज हैं। और आप देखते हैं डाकुओं के शरण स्थली भी यही रहती है चंबल नदी के आसपास। रामगंगा ये नैनीताल के समीप मुख्य हिमालयी श्रेणी कन्नौज श्रेणी के दक्षिणी भाग से निकलती है। कन्नौज के निकट गंगा नदी में मिल जाती है। छः सौ छियानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। खोन इसकी प्रमुख सहायक नदी है। शारदा, काली सिंध, ये आप देखेंगे शारदा तो कुमायूं हिमालय का मिला मिलान हिमनद और बहराम घाट के समीप घाघरा नदी में मिल जाती है। छः सौ दो किलोमीटर इसकी लंबाई। इसकी सहायक नदियों में सरमा हो गई, लेसार, सरयू या पूर्वी रामगंगा, चौकिया, ठीक है। घाघरा या फिर करनाली या कोरियाला नेपाल में ताक तकलाकोट से सैंतीस किलोमीटर पश्चिम में में, में सातुंग हिमानदी से निकलती है और उत्तर सारण तथा बलिया जिले की सीमा पर गंगा नदी में मिल जाती है और 1080 किलोमीटर इसकी लंबाई है। शिवालिक को पार करते समय शीश पानी नामक 180 मीटर गहरी खंडे का निर्माण करती है। चौकिया तथा छोटी गंगा इसकी सहायक नदियां हैं। गंडक नेपाल में शालिग्राम व मैदानी भाग में नारायणी कहते हैं इसे। नेपाल से निकलती है, पटना के समीप गंगा में नदी में मिल जाती है। भारत में 425 किलोमीटर इसकी लंबाई है। सहायक नदियां काली गंडक और त्रिशूली गंगा है। इसमें मिलने वाले गोल गोल पत्थरों को शालिग्राम कहा जाता है। कोसी गोसाई थान चोटी के उत्तर में निकलती है, कारागोला के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी में मिल जाती है। 730 किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसकी मुख्य सहायक नदियों की बात करें तो अरुण नदी जो तिब्बत में पंगचू है और सहायक नदियां यारू, सोन कोसी, तामूर कोसी, इंद्रावती, लेखो, दूध कोसी, भोट कोसी, तंबा कोसी आदि है। बेतवा या बेतवती ये मध्य प्रदेश के समीप, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में कुमारा गांव के समीप विंध्याचल पर्वत से निकलती है। हमीरपुर के पास यमुना नदी की में मिल जाती है। 480 मीटर किलोमीटर इसकी लंबाई है। ऊपरी मार्ग से में कई झरनों का निर्माण करती है। सोन ये अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। पटना के समीप गंगा नदी में मिल जाती है। 780 किलोमीटर इसकी लंबाई है। नर्मदा के समीप उद्गम। ब्रह्मपुत्र ये आप देखेंगे तिब्बत तिब्बत में सांगपू, अरुणाचल प्रदेश में इसे दिहांग कहते हैं। तिब्बत में मानसरोवर मानसरोवर झील से 80 किलोमीटर ए तक और दूर पर स्थित चैन युंग डुंग हिमानी में ऊंचाई समुद्र तल से आप देखेंगे पाँच हज़ार पाँच एक सौ पचास मीटर ऊंचाई से बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है और उनतीस सौ किलोमीटर की लंबाई है। भारत में 916 प्रमुख सहायक नदियाँ दिबांग, लोहित, कामेंग, सुबनसिरी, मानस, पुथीमारी, धनसिटी, पगलडिया, तिस्ता ये बांग्लादेश में। नर्मदा विंध्य सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य से होकर बहती है। विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में स्थित सतपुड़ा अमरकंटक नामक स्थान से ऊंचाई मध्य तल से एक हज़ार संतावन मीटर ऊंचाई से निकलती है। खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। तेरह सौ बारह किलोमीटर इसकी लंबाई है। जबलपुर में भेड़ाघाट के समीप कपल कपिलधारा धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। डेल्टा के बजाय ये एस्चुरी बनाती है या विभ्रंश घाटी से होकर बहती है, रिफ्ट घाटी से। ताप्ती ये आप देखेंगे बैतूल जिले मध्य प्रदेश के मुल्ताई से निकलती है, नगर के पास से 722 किलोमीटर की ऊंचाई से। सूरत के निकट आप देखेंगे खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। 724 किलोमीटर इसकी लंबाई है। डेल्टा के बजाय ये भी एस्चुरी का बनाती है। पूर्णा प्रमुख सहायक नदी है इसकी। महानदी ये छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में के सिंह सिहावा के समीप से निकलती है। बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है कटक के समीप। 815 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ब्राह्मणी और बैतरणी इसकी सहायक नदियां हैं। क्षिप्रा इंदौर के जिले की काकरी बर्डी नामक पहाड़ी से निकलती है। चंबल नदी की सहायक नदी है। 560 किलोमीटर इसकी लंबाई है।
इसके किनारे उज्जैन का विख्यात जो महाकालेश्वर मंदिर है ना, ये है, जहाँ प्रतिवर्ष आप देखते हैं कि बारह वर्ष में कुंभ का मेला लगता है। माही नदी धार जिला मध्य प्रदेश के अमझोरा मेहत झील से निकलती है, खंबात की खाड़ी में गिरती है। पाँच सौ पचासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। इस पर बजाज सागर बांध बांसवाड़ा बनाया गया है। कर्क रेखा दो बार को दो बार काटती है आपकी माही नदी। लूनी अजमेर जिले में स्थित नांग पहाड़ अरावली पर्वत पर यह, यह पुष्कर के समीप दो धाराओं में सरस्वती सागरमती के रूप में उत्पन्न होती है, जो गोविंदगढ़ के निकट आपस में मिल जाती है। कच्छ की रन में ये जाती है, मिलती है। तीन सौ बीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। भारत की एकमात्र अंतर्वाही नदी है। जोवाई, सोकरी, जोजारी इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। सोम, इसका उदय, इसका उद्गम बोले तो उदयपुर जिले की बीड़ा मेड़ा नामक स्थान पर और वेणेश्वर की समीप माही नदी में मिल जाती है। जोखम, गोमती, सारनी इसकी सहायक नदियां हैं। साबरमती जयसमुद्र झील अरावली पर्वत से निकलती है, खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है। बनास अर्थात बन की आशा, खमनौर की पहाड़ी राजसमंद जिला राजस्थान से निकलती है और चंबल रामेश्वरम के नज़दीक मिल जाती है। चार सौ अस्सी किलोमीटर इसकी लंबाई है। एकमात्र ऐसी नदी है जो संपूर्ण चक्र राजस्थान में ही पूरा करती है। इसकी सहायक नदियां हैं बेडच, कोठारी, मानसी, खारी, मोरेल। तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखिए बाण गंगा है, ये विराट की पहाड़ी जयपुर से निकलती है। यमुना नदी फतेहाबाद आगरा के समीप मिल जाती है। तीन सौ अठहत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई है। इस पर जमवारामगढ़ के पास बांध बनाकर जयपुर को पेयजल की आपूर्ति की जाती है इसी के द्वारा। कृष्णा महाबली महाबलेश्वर की समीप पश्चिमी घाट बंग से पहाड़ ऊंचाई समुद्र तल से तेरह सौ सैंतीस मीटर से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। चौदह सौ एक किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ भीमा, तुंगभद्रा, मुसी, अमरावती, कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा, मालप्रभा इसकी सहायक नदियाँ हैं। गोदावरी नासिक जिले महाराष्ट्र के त्र्यंबक गांव की एक पहाड़ी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी लंबी नदी है। बंगाल की खाड़ी में गिरती है। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है कुल। इसे वृद्ध गंगा या दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। इस पॉइंट को जरूर याद रखिए। गोदावरी इसे वृद्ध गंगा भी कहते हैं और दक्षिण भारत, दक्षिण की गंगा कहते हैं, भारत की नहीं दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। दक्षिण की गंगा, माफ करिए, दक्षिण की गंगा और दक्षिण भारत की गंगा अलग है, ठीक है। गोदावरी की प्रमुख सहायक नदियां हैं पैनगंगा, इंद्रावती, प्राणहिता, मंजीरा, सबरी पूर्णा, बेनगंगा, पिवदा और वर्धा। कावेरी कर्नाटक के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है। समुद्र तल से इसकी ग्यारह सौ इकतालीस मीटर ऊंची है। पहाड़ी बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। आठ सौ किलोमीटर इसकी लंबाई। इसे दक्षिण भारत की गंगा के रूप में जाना जाता है। अब पता नहीं क्यों इसका नाम इस तरह से कर दिया, गोदावरी को दक्षिण की गंगा और कावेरी को दक्षिण भारत की गंगा, ठीक है। और शिव समुद्रम जलप्रपात और श्रीरंगपट्टनम और शिव समुद्रम द्वीपों की उपस्थिति इसका महत्व बढ़ा देती है। इसकी सहायक नदियां बाय, हेमावती, सेमसा, अर्कावती। दाएं से आप देखेंगे काबिनी, भगवानी, नोयल, अमरावती है। तुंगभद्रा नदी के बारे में सुने होंगे। कर्नाटक में आप देखेंगे पश्चिमी घाट पहाड़ी घाट पहाड़ की ये चोटी से तुंगा तथा समीप ही काडूर से भद्रावती नदी का उद्गम होता है। ये कृष्णा नदी में मिल जाती है। 331 किलोमीटर इसकी लंबाई। इसकी सहायक प्रमुख सहायक नदियाँ कोमदयती, वर्धा, मागारी, हिंद है। पेन्नार ये नंदी दुर्ग सैनिक की चेन्ना के साथ पहाड़ी से कर्नाटक से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में मिलती है। पाँच सौ संतानवे किलोमीटर इसकी सहायक लंबाई है। इसकी सहायक नदी पापनी और चित्रावती है। दक्षिणी टोंस कैमूर पहाड़ियों में कैमूर पहाड़ियों में स्थित तमसा कुंड जलाशय से निकलती है। सिरसा के समीप गंगा में मिल जाती है। दो सौ पैंसठ किलोमीटर की लंबाई है। इस पर बिहार प्रपात स्थित है। पेरियार, ये पेरियार झील से निकलती है। यह नदी केरल में प्रवाहित होती है। उमियन, उमियन झील से मेघालय से निकलती है। यह एक छोटी नदी है। हुगली, यह गंगा की एक शाखा है जो धुलिया पश्चिम बंगाल के दक्षिण गंगा से अलग होती है, बंगाल की खाड़ी में मिलती है। इसकी प्रमुख सहायक नदी जलांगी है। यह भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भीति बना वाली नदी है। इसका नदी प्रमुख भारत की नदियों में सबसे बड़ा है। इसका नदी मुख भारत की नदियों में सबसे बड़ा है। बैगाई कन्नन मणि मणिक न्यूर पश्चिमी घाट में मदुरी से समीप तमिलनाडु से निकलती है, बंगाल की खाड़ी में जा मिलती है। दो सौ अट्ठासी किलोमीटर इसकी नहर लंबाई है। सहायक नदियों में देखें तो कुमम, वर्षानाड़, सरीलियार, तिवियार, बराय, मंगलार इसकी सहायक नदियां हैं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में उनतालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर गौमुख के निकट गौमुख गंगोत्री हिमा हिमानी गंगा का उद्गम स्रोत है। यहाँ इसे भागीरथी के नाम से कहते हैं जब ये यहाँ से निकलती है। अलकनंदा का उद्गम स्रोत बद्रीनाथ के ऊपर सतोपथ हिमानी अलकापुरी हिमनद में है। अलकनंदा धौली और विष्णु गंगा धाराओं से मिलकर बनती है, जो जोशीमठ विष्णु प्रयाग में मिलती है। अलकनंदा की एक अन्य सहायक नदी पिंडार है जो इससे कर्ण प्रयाग में मिलती है। अलकनंदा के में महासी नाम की मछली होती है। इसका निवास नदी के निचले हिस्से में होता है, किंतु अंडा देने के लिए ऊपर आ जाती है। अलकनंदा और मंदाकिनी या काली गंगा के संगम पर रुद्रप्रयाग स्थित है। गंगा नदी का नाम गंगा देव प्रयाग के बाद पड़ता है, जहां अलकनंदा और भागीरथी नदी आपस में मिलती हैं। गंगा हरिद्वार के निकट मैदानी भाग में प्रवेश करती है। यहाँ से पहले दक्षिण की ओर, फिर दक्षिण पूर्व की ओर, फिर आप देखेंगे पूर्व की ओर बहती है। धौली और विष्णु धौली और गंगा का संगम विष्णु प्रयाग कहलाता है।
अलकनंदा और पिंडार का संगम कर्णप्रयाग कहलाता है। अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम रुद्रप्रयाग, अलकनंदा भागीरथी का संगम देवप्रयाग, इन्हें भी याद रखिएगा। गंगा नदी बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानी जाती है। ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है। और पाबना के पूर्व में गोलुंड घाट के पास पद्मा से मिलती है और इसकी सम्मिलित धारा को पद्मा कहते हैं। आगे बहती हुई जब यह नदी चांदपुर के उत्तर चांदपुर के उत्तर पहुंचती है तो मेघना नदी इसके आकर मिलती है और यह तब यह मेघना के नाम से बहती हुई कई जल वितरिकाओं में बढ़ती हुई समुद्र में मिलती है। मेघना की सहायक बराज बराक नदी उद्गम मणिपुर के माउंट जानपो पहाड़िया से निकलती है। ब्रह्मपुत्र नदी यारलुंग जंगो नदी चेम युंग डोंग हिमानी से निकलती है। यह हिमालय हिमानी मानसरोवर झील के दक्षिण पूर्व में लगभग 80 किलोमीटर की दूरी पर है। तिब्बत में इसे सांगपो कहते हैं, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग कहते हैं, असम में ब्रह्मपुत्र कहते हैं। यह एक पूर्ववर्ती नदी है। इसकी प्रमुख सहायक नदियां दिबांग, कामेंग, लोहित, सबनसिरी, भरेली, मानस, धनसीरो, रेदाक, पगलडिया, कोपली। चंबल राजस्थान की एकमात्र ऐसी नदी है जो साल भर बहती है। यह चौरासीगढ़ चित्तौड़ के पास राजस्थान में प्रवेश करती है और इस नदी पर भैंसरोगढ़ चित्तौड़ के पास प्रख्यात चुलिया जलप्रपात है, तो चंबल नदी पर है। सिंध नदी भारत में केवल जम्मू कश्मीर से होकर बहती है। भारत और पाकिस्तान सिंध नदी जल समझौता सन आप लोगों ने देखा होगा 1960 में अनुसार भारत इस नदी पर कम यानी कि सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों झेलम चेनाब के संपूर्ण जल का केवल 20% जल प्रयोग कर सकेगा। ठीक है। और रायगढ़ रत्नागिरी के बीच सावित्री नदी बहती है जो इन दोनों स्थानों की सीमा रेखा का निर्धारण करती है। वंशधारा नदी उड़ीसा के कालाहांडी जिले से निकलती है जो गोदावरी और ऋषिकुल्या नदी के बीच से बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। गोदावरी गोदावरी नदी का जल ग्रहण क्षेत्र भारत के सात राज्यों महाराष्ट्र, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा में विस्तृत है। गोदावरी नदी की बात हो रही है, समझ रहे हैं? गोदावरी नदी कितनी बड़ी नदी होगी गोदावरी नदी। और बराक नदी मणिपुर के हिल के माउंट जानपुर से निकलती है। यह भारत के असम, मणिपुर, मिजोरम राज्य से बहते हुए बांग्लादेश में प्रवाहित होती है। बराक नदी की प्रमुख सहायक नदी जीरी, धलेश्वरी, सिंगला, लोंगई और सुनाई है। बांग्लादेश में इसे सुरमा तथा मेघना के नाम से जाना जाता है। बराक नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग छह घोषित किया गया है। इस नदी पर तिहाई मुख बांध अवस्थित है। प्रायद्वीपीय नदियों का उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम है इसका महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी, वैगाई। प्रायद्वीपीय नदी नदियों का लंबाई के अनुसार घटता क्रम है गोदावरी, फिर कृष्णा, नर्मदा, महानदी, कावेरी, ताप्ती।
सोलह सितंबर दो हज़ार पंद्रह को आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय के अंतर्गत दक्षिण भारत की दो बड़ी नदियों गोदावरी और कृष्णा को जोड़ने का कार्य किया गया। इसके अंतर्गत परीक्षण के तौर पर आंध्र प्रदेश के गोदावरी जिले इब्राहिमपट्टनम नामक स्थान से पहली बार गोदावरी नदी के 600 क्यूसेक पानी को पोलावरम नहर द्वारा विजयवाड़ा जिले में कृष्णा नदी के पहुंचाया गया। यह पोलावरम विजयवाड़ा लिंक परियोजना आंध्र प्रदेश के कृष्णा गुंटूर जिलों में पानी की कमी का सामना कर रहे किसानों के लिए लाभकारी मानी जा रही है। गोवा में दो महत्वपूर्ण नदियां हैं, मांडवी और जुआरी। कैन बेतवा नदी प्रोजेक्ट भी आप लोगों ने सुना होगा। बुंदेलखंड का क्षेत्र इससे काफ़ी हरा भरा हो जाएगा, ऐसा माना जा रहा है। अब हम लोग भारत की प्रमुख झीलें देख लेते हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि भारत की झीलों से भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो भारत की सबसे बड़ी तटीय झील की अगर बात हो तो चिल्का झील है। ये कहाँ देखने को मिलेगा? उड़ीसा में देखने को मिलेगा, जो खारे पानी का एक लेगून झील है और यहाँ नौसेना का प्रशिक्षण केंद्र भी है। और वर्षा ऋतु में चिल्का झील के दायां और भार्गवी नदी से जल प्राप्त होता है। इस झील की लंबाई अगर देखें तो पैंसठ किलोमीटर, चौड़ाई आठ से दस किलोमीटर, आठ से बीस किलोमीटर और गहराई लगभग दो मीटर है। भारत में सबसे अधिक खारे पानी की झील सांभर झील है। इसका क्षेत्रफल तीन सौ, दो सौ तीस किलोमीटर वर्ग किलोमीटर है, जो राजस्थान में है। भारत में सबसे बड़े मीठे पानी की झील की बात हुई तो वुलर झील, जो क्षेत्रफल इसका अगर आप देखें तो एक सौ साठ वर्ग किलोमीटर है, जो जम्मू कश्मीर में है और तुलबुल परियोजना इसी पर स्थित है, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। नीचे कुछ आपकी झीलें दी गई, जैसे ये झीलें हो गई और इनका राज्य हो गया या केंद्र शासित प्रदेश जहाँ ये है। डल झील ये जम्मू कश्मीर में है, बुलर झील ये भी जम्मू कश्मीर में है, बेरीनाग झील जम्मू कश्मीर, मानसबल झील जम्मू कश्मीर, शेषनाग झील जम्मू कश्मीर, अनंतनाग झील जम्मू कश्मीर, नागिन झील जम्मू कश्मीर, सात ताल झील ये उत्तराखंड, सात ताल झील उत्तराखंड, नैनीताल झील उत्तराखंड, राकसताल झील उत्तराखंड, मालाताल झील उत्तराखंड में, देवताल झील उत्तराखंड, नौकुचियाताल ये उत्तराखंड में, खुरपात खुरपाताल ये उत्तराखंड, साबर झील राजस्थान, सांभर झील राजस्थान, राजसमंद झील ये आप देखेंगे राजस्थान, पिछोला झील राजस्थान, लोनकरनसर ये झील राजस्थान में, जय समंद झील ये राजस्थान, फतेह सागर झील ये फतेह सागर झील आप देखिए राजस्थान में, डिडवाना झील राजस्थान, लोकटक झील मणिपुर में, लोकटक झील मणिपुर, पुलीकट झील तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में, हुसैन सागर झील तेलंगाना में, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में, चिल्का झील उड़ीसा में, लोनार झील महाराष्ट्र में, वेम्बनाड झील, वेम्बनाड ये झील है केरल में, अष्टमुदी झील केरल में, पेरियार झील केरल में। तो इन झीलों का अवस्थिति जरूर याद रखिएगा।
बताया ना कि आपसे कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है कि ये झील कहाँ है आपकी। और भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील की बात करें तो गोविंद बल्लभ पंत सागर है, जो रिहंद नदी पर बनाए गए बांध से बना हुआ है। और पहाड़ियों से घिरे अभिकेंद्रीय अब्बाय वाले विस्तृत समतल गर्त को हम लोग बॉल्सन कहते हैं। और ऊंट का कड़ाल पुल डल झील के बीच में स्थित है और इसका अधिकांश भाग निषाद बाग से दिखाई पड़ता है। भारतीय राष्ट्रीय कला और सांस्कृतिक धरोहर ट्रस्ट ने जर्मनी की सहायता से सत्रहवीं शताब्दी के ऊंट कड़ाल पुल को पुनरुद्धार करने का फैसला किया था। चौर, चौरस सतह और अनप्रभावित दौड़ी वाली छोटी झीलों को पिलाया कहते हैं और इसमें वर्षा का पानी जमा होता है, परंतु जल्द ही भाप बनकर उड़ जाता है। अधिक नमक वाली पिलाया को हम लोग सेलिनास कहते हैं। पिलाया को अरब रेगिस्तान में खबारी और ममलाहा और सहारा में देखेंगे आप तो सिट कहते हैं इसे। साबर और डिडवाना थार मरुस्थल के पूर्वी सिरे पर पान, खारे पानी की झीलें देखने को मिलेगा। साबर झील बॉल वॉल्सन का, डिडवाना झील पिलाया का उदाहरण है एक तरह से। भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील की बात करें तो चोलानू है, एक क्या से चोलामू झील, ये सिक्किम में देखने को मिलेगा। तिस्ता नदी का उद्गम यहीं से होता है। महाराष्ट्र के बोर्ड बुलडाना जिले में स्थित लोनार झील ज्वालामुखी उद्गार से बनी झील है। उकाई गुजरात में ताप्ता नदी पर स्थित मानव निर्मित झील है ये उकाई, ठीक है। राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर राजस्थान और गांधी सागर मध्य प्रदेश चंबल पर स्थित झीलें हैं ये, ठीक है। किस पर? चंबल पर। राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर आपका राजस्थान में है और गांधी सागर मध्य प्रदेश में। नागार्जुन सागर नालकोंडा जिला तेलंगाना और गुंटूर जिला आंध्र प्रदेश कृष्णा नदी पर, निजाम सागर तेलंगाना मंजरा नदी पर और तुंगभद्रा कर्नाटक तुंगभद्रा नदी पर मानव निर्मित झील है। लोक लोक लोकटक झील मणिपुर में पूर्वोत्तर भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। इस झील में केबुल लामजाओ नाम का तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क भी है, ये जरूर याद रखिएगा लोकटक झील को के बारे में। हुसैन सागर झील हैदराबाद और सिकंदराबाद के मध्य स्थित है। पश्चिमी तट पर स्थित बेम्बानाद बेम्बनाद झील केरल की लेगून झील है। इसी झील में आप देखेंगे बेलिंगटन द्वीप है, जहां पर राष्ट्रीय नौकायन प्रतियोगिता होती है। और भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी सेवन ए वेलिंगटन द्वीप पर ही स्थित है। पूर्वी तट पर स्थित पुली पुलिकट झील भारत की दूसरी सबसे बड़ी लेगून झील है। इसका चौरासी परसेंट भाग आंध्र प्रदेश में और सोलह परसेंट भाग तमिलनाडु में पड़ता है। वेरियर टापू जिसका नाम श्री हरिकोटा है, इसे बंगाल खाड़ी से अलग करता है और श्री हरिकोटा द्वीप पर सतीश धवन उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है आपका। पुलिकट झील के जल का मुख्य स्रोत अरानी, कालांजी और स्वर्णमुखी नदियां हैं। बगिंगम नहर पुलिकट झील के पश्चिमी हिस्से में आपको देखने को मिलेगी।
पुलिकट झील के आंध्र प्रदेश नालौर जिला वाले हिस्से में उन्नीस सौ छिहत्तर में और तमिलनाडु तिरुवल्लूर जिला वाले हिस्से में 1980 में एक पक्षी अभ्यारण्य स्थापित किया गया था। अब भारत के प्रमुख जलप्रपात आते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने कुंचिकल जलप्रपात के बारे में सुन लीजिए। ये भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता है और यह कर्नाटक में आप देखेंगे वराही नदी पर स्थित है कुंचिकल। कावेरी नदी पर तमिलनाडु में होनेकल जलप्रपात और कर्नाटक राज्य में भारचुक्की और वालमुरी जलप्रपात अवस्थित हैं। जलप्रपात से भी आपकी परीक्षा में काफी क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। ये जलप्रपात हो गया, देखिए स्थिति हो गई, राज्य हो गए, ऊंचाई हो गई। कुंचिकल वराही नदी पर है, कर्नाटक में है, इसकी ऊंचाई 450 मीटर, 455 मीटर है। दूध सागर मांडवी नदी पर है, गोवा में है, 310 मीटर है। जोंग या इसे गरसोप्पा कहते हैं, शरावती नदी पर है, कर्नाटक में 255 मीटर। एन्ना ये नर्मदा नदी पर है, मध्य प्रदेश में आप देखिए एक सौ तिरासी मीटर। शिव समुद्रम कावेरी नदी पर है, कर्नाटक में 90 मीटर। गोकक, गोकक नदी पर है, कर्नाटक में पचपन मीटर। पायकारा नीलगिरी क्षेत्र में है और आप देखिए तमिल, तमिलनाडु में चुलिया चंबल नदी पर है, राजस्थान में 18 मीटर। पुनासा चंबल नदी पर है, राजस्थान में 12 मीटर। बिहार टोंस नदी पर है, राजस्थान में 100 मीटर। धुआंधार नर्मदा नदी पर है, मध्य प्रदेश में। होंडरू स्वर्णरेखा नदी पर है, झारखंड में ये चौहत्तर मीटर है। तो ये जलप्रपात भी याद रखिएगा। अगर आप लोग विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग NCERT भी पढ़ सकते हैं, कोई रोक नहीं है। फिर आता है आपका भारत की जलवायु। वहां आप लोगों ने विश्व की जलवायु पढ़ी थी, यहाँ भारत की जलवायु पढ़ रहे हैं। तो किसी क्षेत्र में लंबे समय तक जो मौसम की स्थिति होती है ना, उसे उस स्थान का की जलवायु कहते हैं। और भारत की जलवायु की बात करें तो उष्ण कटिबंधीय है, मानसूनी जलवायु है हमारी। कैसी? उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। वन लाइनर में ये क्वेश्चन बन सकता है इस तरह का। अगर वही मौसम की बात करें हम लोग तो किसी स्थान पर थोड़े समय की, जैसे एक दिन या एक सप्ताह की वायुमंडलीय अवस्थाओं को वहां का मौसम कहते हैं। भारत में मौसम संबंधी सेवा 1875 में आरंभ की गई थी और इसका मुख्यालय शिमला में है। और प्रथम विश्व युद्ध के बाद इसका मुख्यालय पुणे लाया गया और अब भारत के मौसम संबंधी मानचित्र वहीं से प्रकाशित होते हैं। एक बात और बता दूंगा आपको, देखिए क्या देखिए, आप कहते हैं ना कि मौसम बदल गया है, आज ऐसा मौसम है, आज यहाँ का मौसम ऐसा है, तो इसके बारे में याद रखिए। और इसके बारे में याद रखिए कि इसका मुख्यालय कहाँ है, पुणे में। भारतीय जलवायु को मानसून के अलावा प्रभावित करने वाले कुछ कारक हैं। अगर आंसर राइटिंग करते हैं तो आप लोग इन्हें जरूर लिख सकते हैं। उत्तर में हिमालय पर्वत हमारी मा, मा, क्या भारतीय जलवायु को प्रभावित करते हैं।
इसकी उपस्थिति के कारण मध्य एशिया में आने वाले शीतल हवाएं भारत में नहीं आ पाती हैं। दक्षिण हिंद, दक्षिण में हिंद महासागर, इसकी उपस्थिति एवं भूमध्य रेखा की समीपता के कारण उष्णकटिबंधीय जलवायु अपने आदर्श स्वरूप में पाई जाती है। और मानसूनी पवनों द्वारा समय समय पर अपनी दिशा पूर्णता बदल लेने के कारण भारत में निम्न चार ऋतु चक्रवात चक्रवात पाई जाती हैं। शीत ऋतु, इसमें आप देखेंगे पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च, ग्रीष्म ऋतु सोलह मार्च से पंद्रह जून, और वर्षा ऋतु सोलह जून से पंद्रह जून, सोलह जून से पंद्रह सितंबर, और शरद ऋतु सोलह सितंबर से चौदह दिसंबर। ठीक है, ये तिथियां एक सामान्य सीमा रेखा को तय करती हैं। मानसून पवनों के आगमन और प्रत्यावर्तन में होने वाले विलंब इसका पर्याप्त रूप से प्रभावित होती हैं। तो चार ऋतुओं के बारे में आप पढ़ते हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। उत्तरी भारत के मैदानी भागों में शीत ऋतु में वर्षा पर पश्चिमी विक्षोभ या फिर जेट स्ट्रीम के कारण होती है। उत्तरी भाग में राजस्थान में इस वर्षा को मावठ कहते हैं। जाड़े के दिनों में जनवरी फरवरी में तमिलनाडु के तटों पर को, या कोरोमंडल तट पर वर्षा लौटती हुई मानसून या उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है। ग्रीष्म ऋतु में असम ग्रीष्म ऋतु में असम पश्चिम बंगाल राज्यों में तीव्र हवाएं चलने लगती हैं, जिससे गरज के साथ वर्षा होती है। और इन हवाओं को पूर्व पूर्वी भारत में नॉर्वेस्टर और बंगाल में कालबैसाखी के नाम से आप लोग जानते हैं। कर्नाटक में इसे चेरी बिला बिलास में कहते हैं और कॉफी वर्षा भी कहा जाता है, जो कॉफी की कृषि के लिए लाभदायक रहती है। आम की फसल के लिए लाभदायक होने के कारण इसे दक्षिण भारत में केरल में आम वर्षा कहते हैं। ठीक है, उत्तर पश्चिम भारत के शुष्क भागों में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म और शुष्क हवाओं को लू कहते हैं। आप लोग कहते हैं ना लू लग जाएगी, अभी बहुत लू चल रही है। वर्षा ऋतु में उत्तर पश्चिमी भारत और तथा पाकिस्तान में उष्ण उष्ण दाब का क्षेत्र बन जाता है, जिसे मानसून गर्त कहते हैं। और इसी समय उत्तरी अंता उष्ण अभिसरण एन आई टी सी उत्तर की ओर खिसकने खिसकने लगती है। क्या करने लगती है? खिसकने लगती है। और जिसके कारण विषुवत रेखीय पछुआ पवन और दक्षिणी गोलार्ध की दक्षिण पूर्व दक्षिण पूर्वी वाणिज्यिक पवन विषुवत रेखा की ओर पार कर फेरेल के नियम का अनुसरण करते हुए भारत में प्रभावित होने लगती है, जिससे दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से जाना जाता है। और भारत में जो वर्षा होती है उसका अधिकांश भाग लगभग अस्सी परसेंट इसी मानसून से मानसून से होता है, दक्षिण पश्चिम मानसून से। भारत की प्रायद्वीपीय आकृति के कारण दक्षिण पश्चिम के मानसून को दो शाखा शाखाओं में विभाजित हो जाता है, अरब सागर की शाखा और बंगाल की खाड़ी की शाखा। अरब सागर का मानसून सबसे पहले भारत के केरल राज्य में जून के प्रथम सप्ताह में होता है और यह पश्चिमी घाट पर्वत से टकराकर केरल के तटों पर वर्षा होती है, इसे मानसून प्रस्फोट कहते हैं। ठीक है, और गारो खासी जयंतिया पहाड़ियों पर बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाओं दक्षिण पश्चिम मानसून की अधिक वर्षा लाती है, जिसके कारण यहाँ मासिन राम मेघालय विश्व में सर्वाधिक वर्षा करने वाला स्थान है। यहाँ देखेंगे ग्यारह सौ इकतालीस सेंटीमीटर के आसपास वर्षा होती है सबसे ज्यादा विश्व में।
मानसून की अरब शाखा सागर शाखा तुलनात्मक रूप से अधिक शक्तिशाली होती है। दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा लाए गए कुल आर्द्रता का पैंसठ परसेंट भाग अरब सागर से और पैंतीस भाग परसेंट भाग बंगाल की खाड़ी से आता है। अरब सागरीय मानसून की एक शाखा सिंध नदी के डेल्टा क्षेत्र से आगे बढ़कर राजस्थान के मरुस्थल से होते हुए सीधे हिमालय पर्वत से जा टकराती है और वहां धर्मशाला के निकट अधिक वर्षा कराती है और राजस्थान में इसके मार्ग में अवरोध न होने के कारण वर्षा का अभाव रहता है, सूखा रहती है, क्योंकि अरावली पर्वत माला इनके समानांतर पड़ती है, बादलों को रोक ही नहीं पाएंगे। मौसम के अनुसार वार्षिक वर्षा का वितरण, तो वर्षा का मौसम हो गया, समावधि हो गई वर्षा। दक्षिण पश्चिम मानसून के ये जून से सितंबर तक रहता है, तिहत्तर दशमलव सात परसेंट वर्षा होती है भारत की इसी से। परवर्ती मानसून काल अक्टूबर से दिसंबर तेरह दशमलव तीन परसेंट इससे वर्षा होती है। पूर्व मानसून काल ये मार्च से मई तक दस परसेंट वर्षा इससे होती है। शीत शीत ऋतु या उत्तर पश्चिम मानसून जनवरी फरवरी में दो दशमलव छह परसेंट इससे बारिश होती है। तमिलनाडु पश्चिमी घाट के पर्वत वृष्टि छाया क्षेत्र में पड़ता है और यहाँ दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा काफी कम वर्षा होती है। तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है। एल नीनो भी आप लोगों ने सुना होगा, इसका प्रभाव भी भारत के मानसून पर देखते हैं। एल नीनो एक जटिल मौसम तंत्र है जो हर पांच या दस साल बाद प्रकट होता है और इसके कारण संसार के विभिन्न भागों में सूखा, बाढ़, मौसम की चरम अवस्थाएं होती हैं। पूर्वी प्रशांत महासागर में पेरू के तट पर के निकट उष्ण उष्ण समुद्री धारा के रूप में प्रकट होता है और इससे भारत सहित अनेक स्थानों का मौसम प्रभावित होता है। एल नीनो भूमध्य रेखीय उष्णकटिबंधीय उष्ण समुद्री धारा का विस्तार मात्र है जो अस्थायी रूप से ठंडी पेरुवियन अथवा हम्बोल्ट धारा पर प्रतिस्थापित हो जाती है। यह धारा पेरू तट के जल का तापमान 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ा देती है। इसके निम्नलिखित परिणाम होते हैं: भूमध्य रेखीय वायुमंडलीय परिसंचरण में विकृति, समुद्री जल के वाष्पन में अनियमितता, प्लवक की मात्रा में कमी जिससे समुद्र में मछलियों की संख्या घट जाती है। भारत में मानसून की संबंधी अवधि के पूर्वानुमान के लिए एल नीनो का उपयोग होता है। एल नीनो का शाब्दिक अर्थ होता है बालक ईसा, क्योंकि यह धारा दिसंबर के महीने में क्रिसमस के आसपास नजर आती है और पेरू दक्षिण गोलार्ध दिसंबर दिसंबर में गर्मी का महीना होता है। ठीक है, तो याद रखिएगा। शरद ऋतु को मानसून प्रत्यारोपण का काल कहा जाता है। शरद ऋतु को क्या कहते हैं? मानसून प्रत्यावर्तन का काल कहते हैं। इस ऋतु में बंगाल की खाड़ी बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में उष्णकटिबंधी उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है और इन चक्रवातों से पूर्वी तटीय क्षेत्रों में मुख्यतः आंध्र प्रदेश और उड़ीसा और पश्चिमी तटीय क्षेत्र में गुजरात में काफी क्षति पहुंचती है। प्रत्यावर्ती मानसून या मानसून निवर्तन से सबसे अधिक वर्षा तमिलनाडु में होती है।
तो ये भी याद रखिएगा। फिर आती हैं आपकी भारत की मिट्टियाँ, इनसे भी क्वेश्चन आते हैं आपकी परीक्षाओं में। मिट्टी के अध्ययन के अध्ययन के विज्ञान को मृदा विज्ञान कहते हैं, पेडोलॉजी, ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, वन लाइनर में क्वेश्चंस बन जाएगा। भारतीय कृषि कृषि अनुसंधान परिषद ने भारत की मिट्टियों को आठ वर्गों में विभाजित किया है। यही क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है। ये भारत की मिट्टी को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने कितने भागों में विभक्त किया है? तो आठ भागों में। सबसे पहले आपकी जलोढ़ मिट्टी आती है, यह नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी होती है। इस मिट्टी में पोटास की बहुलता होती है, लेकिन नाइट्रोजन, फास्फोरस, ह्यूमस की कमी होती है। यह भारत की सबसे उपजाऊ मृदा है। इसमें धान, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन, आलू आदि फसलें उगाई जाती हैं। यह मिट्टी भारत के लगभग आप देखिए कि बाईस परसेंट भाग पर पाई जाती है। भारत का संपूर्ण उत्तरी मैदान, तटीय मैदान जलोढ़ मिट्टी का बना हुआ है। यह दो प्रकार की होती है, एक तो बांगर एक खादर। पुराने जलोढ़ मिट्टी को आप लोग बागर कहते हैं, नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कह देते हैं। जलोढ़ मिट्टी उर्वरक उर्वरता की दृष्टि से काफी अच्छी मानी जाती है। फिर आपकी काली मिट्टी आती है और इसका निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से होता है और इसमें आयरन, चूना, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम की बहुलता होती है। और इस मिट्टी का काला रंग टेटीफे टेट माफ करिए टीटेनिफेरस मैग्नेटाइट और जीवाश्म की उपस्थिति के कारण होता है। इस मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है और इस मिट्टी को आप लोग रेगुर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं। कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है, इसीलिए काली कपासी मिट्टी के नाम से भी जानते हैं इन्हें। अन्य फसलों के लिए गेहूं, ज्वार, बाजरा इस इन्हें भी उगाया जाता है काली मिट्टी में। भारत में काली मिट्टी गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र, उड़ीसा के दक्षिणी क्षेत्र, कर्नाटक के उत्तरी जिला, आंध्र प्रदेश के दक्षिण और समुद्र तटीय क्षेत्र, तमिलनाडु के सलेम, रामनाथपुरम, कोयम्बटूर, तिरुन तिरुनेलवेली और अब देखिए जिलों और राजस्थान के बूंदी और टोंक जिलों में पाई जाती है काली मिट्टी। फिर आपकी लाल मिट्टी आती है। इसका निर्माण जलवायु परिवर्तनों के फलस्वरूप रवेदार परिणाम स्वरूप रवेदार कायांतरित शैलों के विघटन और वियोजन से होता है। और इस मिट्टी में सिलिका, आयरन की बहुलता होती है, इसीलिए आप इसका रंग देखते हैं लाल। लाल मिट्टी का लाल रंग लोहे ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है, लेकिन जल योजित रूप में यह पीली दिखाई पड़ने लगती है। यह अम्लीय प्रकृति की मिट्टी है और इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, ह्यूमस की कमी होती है। यह मिट्टी प्रायः उर्वरता विहीन बंजर भूमि के रूप में पाई जाती है और इस मिट्टी में कपास, गेहूं, दालें, मोटे अनाज की कृषि की जाती है। भारत में यह मिट्टी आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग, छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र, पश्चिमी पश्चिम बंगाल के उत्तर उत्तरी पश्चिमी जिलों, मेघालय के गारो खासी जयंतिया के पहाड़ी क्षेत्रों में, नागालैंड, राजस्थान में अरावली की पूर्वी क्षेत्र, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक के कुछ भागों में लाल मिट्टी आपको देखने को मिलेगी। चूना का इस्तेमाल कर लाल मिट्टी की उर्वरता बढ़ा बढ़ाई जा सकती है, ठीक है।
ये भी याद रखिएगा। फिर आपकी लेटेराइट मिट्टी आ जाती है। इसका निर्माण मानसूनी जलवायु की आर्द्रता और शुष्कता के क्रमिक परिवर्तन के परिणाम स्वरूप उत्पन्न विशिष्ट परिस्थितियों में होता है। इसमें आयरन और सिलिका की बहुलता होती है। शैलों के टूट फूट से निर्मित होने वाली इस मिट्टी इस मिट्टी को गहरी लाल लेटेराइट, सफेद लेटेराइट और भूमिगत जल जलवायु लेटेराइट के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। गहरी लाल लेटेराइट में लोहे ऑक्साइड और पोटास की बहुलता होती है। इसकी उर्वरता कम होती है और लेकिन निचले भाग में कुछ खेती की जाती है। सफेद लेटेराइट लेटेराइट की उर्वरता सबसे कम होती है और क्यो क्योलिन के कारण इसका रंग सफेद होता है। भूमिगत जलवायु जलवायु लेटेराइट काफी उपजाऊ होती है क्योंकि वर्षा काल में लोहे ऑक्साइड जल के साथ घुलकर नीचे चले जाते हैं। लेटेराइट मिट्टी चाय, इलायची, काजू की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। और देश में मृदा अपरदन और उसकी दुष्परिणामों पर नियंत्रण हेतु उन्नीस सौ तिरपन में केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड का गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में। और मरुस्थल की समस्या के अध्ययन के लिए जोधपुर में केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखिए भारत की कृषि पर बात कर लेते हैं। किस पर? भारत की कृषि पर बात कर लेते हैं। इसमें आप देखेंगे भारत के के कुल क्षेत्रफल का लगभग इक्यावन परसेंट पर कृषि, चार भू परसेंट भूभाग पर चारागाह और लगभग 21 परसेंट भूमि पर आप वन देखेंगे, 24 परसेंट भूमि पर बंजर बिना उपयोग वाली है। तो समझ रहे हैं, कृषि प्रधान देश है ना हमारा, है या नहीं? आपसे ही पूछ रहा हूं। किसी राज्य का विषय है, ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट लीजिए। आप सातवीं अनुसूची में देखते हैं ना, संघ सूची, समवर्ती सूची, राज्य सूची, तो कृषि राज्य सूची का विषय है। और विशेष परिस्थिति में केंद्र सरकार इसका कानून कानून बना सकती है, लेकिन वैसे सामान्यतः याद रखिए जब राज्य चाहें तभी राज्य सरकारें वैसे इस पर कानून बनाती हैं। और जिसका उल्लेख संविधान की आप देखेंगे सातवीं अनुसूची के प्रविष्टि चौदह में रखा गया है। राष्ट्रीय कृषक आयोग एनएफसी ने 4 अक्टूबर 2006 को सिफारिश प्रस्तुत किया कि कृषि को राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में शामिल किया जाए। भारत के अंतरिम मंत्रिमंडल ने उन्नीस सौ छियालीस में एक स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल उन्नीस सौ सैंतालीस में कृषि और खाद्य मंत्री डॉक्टर राग डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। आगे आप देखते हैं कि ये हमारे पहले राष्ट्रपति भी रहे। निम्न प्रकार की कृषि विधियां, सेरीकल्चर, सेरीकल्चर रेशम कीट पालन से संबंधित है, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से संबंधित है। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है, देखिए बड़े अच्छे से याद कर लीजिए इन्हें। सेरीकल्चर रेशम कीट पालन से, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से, पीसीकल्चर मत्स्य पालन से, फ्लोरिकल्चर फूलों का उत्पादन से, विटीकल्चर अंगूर की खेती से, वर्मीकल्चर केंचुआ पालन से, पोमोकल्चर फलों के उत्पादन से, ओलेरीकल्चर सब्जियों का उत्पादन से, हॉर्टिकल्चर बागवानी से, एरोपोनिक ये हवा में पौधों के उगाने से, हाइड्रोपोनिक्स जल में पौधों की उगाना, मृदा रहित कृषि। इन सभी को जरूर याद रखिएगा। भारत में खाद्यान्नों के अंतर्गत आने वाला कुल क्षेत्र के सैंतालीस परसेंट भाग पर चावल की खेती की जाती है। भारत में मुख्य खाद्य फसल चावल है। भारत विश्व का इक्कीस दशमलव सात परसेंट भाग उत्पादन करता है और चावल उत्पादन में भारत विश्व में दूसरे स्थान पर है, पहले नंबर पर चाइना, चाइना के बाद भारत। और जनसंख्या में भी तो आप देखते हैं दूसरे नंबर पर ही है हम लोग, पहले पर चाइना ही है। ठीक है, भारत में खाद्य फसलों में सबसे अधिक चावल का उत्पादन होता है। I R बीस चावल की अधिक पैदावार देने वाली किस्म है। विश्व में गेहूं उत्पादन में चीन के बाद भारत का दूसरा नंबर आता है। भारत विश्व का बारह परसेंट गेहूं उत्पादन करता है। देश की कुल कृषि योग्य भूमि के लगभग चौदह परसेंट भाग पर गेहूं की खेती की जाती है। और देश में गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, जबकि प्रति हेक्टेयर में उत्पादन में आप देखिए पंजाब का स्थान आता है। और हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव गेहूं और चावल की कृषि पर पड़ा था, परंतु चावल की तुलना में गेहूं के उत्पादन में अधिक वृद्धि हुई थी हरित क्रांति का। और आपने देखा होगा कि जब भी आंदोलन होता है किसानों की तो वो पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र में ही होती है खासकर, क्योंकि देखिए ऐसा है इन्हीं क्षेत्र में आप देखिए फसलों का महत्व एक तरह से बिजनेस की तरह होता है। फसलों फसल बुवाई करते हैं। आप देखिए कि आप बुंदेलखंड में चले जाइए, बघेलखंड में चले जाइए, यहाँ के किसानों की सबसे बुरी हालत है। आए दिन आप लोग सुनते रहते होंगे कि यहाँ इतने किसानों ने डेथ हुई, सुसाइड किया हुआ है, आत्महत्या की हुई है, दुनियादारी की। और आप देखिए मुझे लगता है बुंदेलखंड में अगर पानी की व्यवस्था, सिंचाई के लिए अगर सुविधा की जाए तो आराम से हो सकती है, लेकिन पता नहीं देखिए सरकारें किस तरह से रही हैं। लेकिन हाँ एक और बात है, और आप बुंदेलखंड में जाइए तो लोग बरसात पर या आप देखिए बड़ी ढीली ढाली खेती करते हैं। आप देखिए कि वो खेती के साथ आप देखिए पशुपालन नहीं कम ही लोग करेंगे, जो करते हैं वो सक्सेस है। लेकिन आप लोग पंजाब चले जाइए, पंजाब में आप देखिए वो कृषि तो कर ही रहे हैं, साथ में आप देखिए पशुपालन भी करेंगे, भैंसें गाय रख लेंगे, और इससे क्या रहेगा कि उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर रहती है। उनके बच्चे वीआईपी स्कूल में पढ़ते हैं, वीआईपी कार से घूमते हैं वो लोग। ठीक है, तो ये, ये मुझे लगता है कि आप लोग आंदोलन उठा के देखेंगे तो मुझे लगा समझ में आएगा, या फिर आप लोग पंजाब में कभी जाएं तो आप लोग वहां के बारे में जानकारी इकट्ठी कीजिए। मैक्सिको और फिलीपींस में क्रमशः गेहूं और चावल की अधिक उत्पादकता की किस्में विकसित की गई। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन ई बोरलॉग को जाते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन ई बोरलॉग, ठीक है। और भारत में हरित क्रांति का श्रेय किसे जाता है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में। भारतीय हरित क्रांति की जन्म स्थली पंतनगर उत्तराखंड को कहा जाता है।
इस लाइन से आप देखिए मुझे लगता है कई तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। ठीक है, भारत की प्रथम के, प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना पंतनगर में जी, जी बी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय नाम से हुई थी 1960 में, तो ये भी याद रखिए। भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन रहे? डॉक्टर वी, डॉक्टर वी कुरियन को माना जाता है श्वेत क्रांति। ठीक है, और तिलहन प्रौद्योगिकी मिशन की स्थापना 1986 में हुई थी। देखिए ये विभिन्न कृषि क्रांतियां हैं, जैसे हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित, नीली क्रांति मत्स्य पालन उत्पादन से संबंधित, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से संबंधित, और रजत क्रांति ये अंडा उत्पादन, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन, कृष्ण क्रांति बायोडीजल उत्पादन से, लाल क्रांति टमाटर मांस उत्पादन से, गुलाबी क्रांति झींगा मछली उत्पादन से, बादामी क्रांति मसाला उत्पादन से, सुनहरी क्रांति फल उत्पादन से, अमृत क्रांति नई नदी जोड़ो परियोजनाओं से, गोल क्रांति आलू उत्पादन से, स्वर्ण क्रांति बागवानी और खाकी क्रांति ये आप देखिए चमड़ा, काली क्रांति कच्चा तेल उत्पादन से संबंधित है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भारत 1986 में ये आप देखिए भारत उर्वरक उत्पादन और उपभोग, उपभोग में विश्व में तीसरे स्थान पर आता है, जबकि चीन और अमेरिका क्रमशः पहले दूसरे स्थान पर आते हैं। पहले पर आपका चीन, दूसरे पर अमेरिका। भारत नाइट्रोजनी उर्वरकों की अपनी खपत का चौरानवे परसेंट भाग और फॉस्फेटी उर्वरक की खपत का आप देखेंगे बयासी परसेंट ही उत्पादन करता है। पोटेशियम उर्वरक का पूरी तरह आयात किया जाता है हमारे द्वारा। आम, केला, चीकू, खट्टे नींबू, काजू, काली मिर्च और नारियल, अदरक, हल्दी के उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में पहला है। फलों और सब्जियों के उत्पादन में आप देखें भारत का स्थान विश्व में दूसरा है। प्रथम पर आपका चाइना आता है। प्रथम पर कौन है? चाइना। विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता चाइना है। उत्पादन में आप भारत का स्थान तीसरा है। ठीक है, तंबाकू की पत्तियों को सुखाने की प्रक्रिया को क्यूरिंग कहते हैं। तंबाकू की जो पत्तियां होती हैं उन्हें सुखाने की प्रक्रिया को क्यूरिंग कहते हैं, और जिससे पत्तियों में वांछित रोग रंग, वांछित रंग और गंध आदि गुणों का विकास होता है। भारत में चाय की खेती 1840 में असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में प्रारंभ हुई थी और चाय की पत्तियों में कैफीन और टेनिन की प्रचुरता पाई जाती है। भारत में सर्वो-, सर्वोत्तम चाय दार्जिलिंग में पैदा की जाती है और विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय ताइवान में पैदा होती है। और सबसे उच्च कोटि का कहवा अरेबिका होता है और कहवा की अन्य दो किस्में हैं रोबस्ता और लिबेरिका। मोचा ये क्या है? गुआ कहवा यमन में उगाई जाती है। ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। कौन सा? मोवा कहवा यमन में उगाई जाती है। ठीक है, मोवा।
मक्का में राइट बड़ और धान में खैरा रोग जस्ता की कमी से होता है। किसकी? जस्ता से। एक क्वेश्चन भी आ जाता है। भारत में फूलों की खेती का नौ परसेंट भाग ऑर्किड से प्राप्त होता है और ऑर्किड एक रंगीन और मनमोहक पुष्पीय पौधा है। इसका प्रयोग मुख्य रूप से इत्र निर्माण में, सजावट के रूप में, खाद्य के रूप में और परंपरागत दवाइयों के निर्माण में किया जाता है। भारत में इसकी खेती उत्तरी पूर्वी जलवायु क्षेत्रों में की जाती है। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश ऑर्किड की खेती कृषि के लिए उपयुक्त है। अरुणाचल प्रदेश में को ऑर्किड स्टेट के रूप में जानते हैं आप लोग अरुणाचल प्रदेश को। ग्वार अथवा क्लस्टर बीन एक लिग्यू लिग्यूमिनस फसल है। ग्वार की बीज ग्वार गोंद को उत्पन्न करने के लिए कच्चे पदार्थ के रूप में प्रयोग होती है और वैश्विक स्तर पर तेल और गैस उद्योग द्वारा तेल और गैस उद्योग द्वारा इसका प्रयोग हाइड्रो हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग तकनीक में किया जाता है। वर्तमान में सेल गैस के निष्कर्षण के लिए ग्वार गोंद की उच्च मांग है। भारत विश्व में ग्वार ग्वार गोंद का सबसे बड़ा उत्पादक भी है। राजस्थान में ग्वार गोंद का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है राजस्थान। कर्नाटक सुपारी कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। कौन? कर्नाटक। नासिक अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है नासिक। भारत में प्राकृतिक रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन केरल में होता है। आंध्र प्रदेश में भारत का सबसे बड़ा मसाला उत्पादक राज्य है आंध्र प्रदेश। सबसे अधिक मात्रा में केसर जम्मू कश्मीर में होता है और सिक्किम को जैविक खेती करने वाला प्रथम राज्य घोषित किया गया। आप लोग इस क्वेश्चन को भी देखिए, कई बार पूछा जा चुका है। अरहर, तूर को लाल चना और पीजन पी के नाम से भी आप लोग जानते हैं अरहर को। और मुझे लगता देखिए कई शहरों में से अरहर कह देते हैं और लाल चना भी कहते हैं, कई जगह मैंने देखा हुआ है ऐसे। लंबे रेशे वाली अमेरिकन कपास को देश के उत्तर पश्चिमी भाग में नरमा कहा जाता है और कपास का फूल आने के समय आकाश बादल रहित होना चाहिए। विश्व में लंबे रेशे का के कपास का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश यूएसए है। क्या है? यूएसए। अन्न भंडारण करते समय दोनों दानों में नमी 10% से नीचे होनी चाहिए, अन्यथा कीट प्रकोप का भय रहता है। और दलहनी फसलों के उत्पादन हेतु कोबाल्ट आवश्यक तत्व है। ऋतु के आधार पर फसलों का वर्गीकरण। रबी की फसल यह अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काट ली जाती है। इसकी मुख्य फसलें गेहूं हो गया, जौ हो गया, चना हो गया, मटर, सरसों, आलू, राई, अलसी हो गया। खरीफ फसल की बात करें तो दक्षिण पश्चिम मानसून के तत्काल बाद बोई गई फसल होती है। यह जून जुलाई में बोई जाती है और नवंबर दिसंबर में काट ली जाती है। एक इसकी मुख्य फसलें धान, गन्ना, तिलहन, ज्वार, बाजरा, मक्का, अरहर, कपास, मूंगफली, मंडुआ, तिल, सोयाबीन होती है। गर्मा फसल की बात करें तो यह मई जून में बोई जाती है और जुलाई अगस्त में काट ली जाती है। इसकी मुख्य फसलें राई, मक्का, ज्वार, जूट, मड़ुआ। ये देखिए रबी और इसकी खरीफ और गर्मा फसल, इन तीनों को याद रखिए। कई बार मैंने देखा है कि इनसे क्वेश्चन आ जाता है, बड़ा आसानी से आप लोग इनका आंसर दे सकते हैं। क्या आंसर दे सकते हैं अगर आप लोग पढ़ें तो, और नहीं पढ़ें तो फिर तो कितना भी आसानी वाला क्वेश्चन हो, आप भी जानते हैं कि आंसर देने में बड़ी प्रॉब्लम होती है, परेशानी होती है। तो रबी की फसल आप सभी को याद रखना चाहिए, अक्टूबर नवंबर में, अक्टूबर नवंबर में बो दी और मार्च अप्रैल में काट ली, ठीक है। खरीफ की बात करें तो आप देखिए जून जुलाई में बो दी और नवंबर दिसंबर में काट ली, फिर ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। भारत के कुल कुछ प्रमुख कृषि अनुसंधान केंद्र हैं, ये स्थान हो गए, ये मुख्यालय हो गया उनका। जैसे आप देखिए केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कटक में, केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र नागपुर में, राष्ट्रीय गन्ना प्रजनन संस्थान कोयम्बटूर में, भारतीय भारतीय गन्ना अनुसंधान केंद्र लखनऊ में, राष्ट्रीय गन्ना प्रजनन संस्थान कोयम्बटूर, भारतीय गन्ना अनुसंधान केंद्र लखनऊ में, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान शिमला में, राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र जोर जोरहट में, राष्ट्रीय कॉफी अनुसंधान केंद्र चिकमंगलूर में, राष्ट्रीय रबर अनुसंधान केंद्र कोट्टायम में, केंद्रीय रेशम अनुसंधान केंद्र मैसूर में, राष्ट्रीय जूट अनुसंधान केंद्र बैरकपुर में, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान केंद्र राजमुंद्री में, केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कासरगोड में, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में, भारतीय तिलहन अनुसंधान संस्थान हैदराबाद में, केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान बेंगलोर में, कहाँ बेंगलोर में, केंद्रीय कृषि मौसम विज्ञान केंद्र पूना में, केंद्रीय मिट्टी और जल संरक्षण अनुसंधान केंद्र देहरादून में। ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। भारतीय कृषि अनुसंधान अनुसंधान की स्थापना लॉर्ड कर्जन के काल में 1905 में पूसा बिहार में हुई थी। 1936 में नई दिल्ली में स्थानांतरित कर दिया गया था और यह पूसा संस्थान के नाम से लोकप्रिय है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना 23 मई उन्नीस सौ उनतीस को की गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। ये प्रमुख फसल हो गई उनकी जन्म स्थान। धान की अगर बात करें तो ये भारत इंडोनेशिया इसका जन्म स्थान माना जाता है। मक्का मध्य अमेरिका, गेहूं मध्य एशिया, तंबाकू दक्षिण अमेरिका, रबड़ दक्षिण अमेरिका ब्राजील में, उड़द भारत में, मसूर चीन में, अमरूद अमेरिका में, मैक्सिको में, टमाटर में मैक्सिको में, बाजरा अफ्रीका में, जौ चीन में, अरहर अफ्रीका में, सोयाबीन चीन में, मूंग भारत में, ज्वार भारत में, चाय चीन में और कहवा ब्राजील में, आलू पेरू में, गन्ना भारत में। तो इस तरह से इन्हें भी याद रखिएगा, रखना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं भारत में सिंचाई के बारे में। तो आप देखिए कि खेती बाड़ी जो होती है इसके लिए पानी की भी तो ज़रूरत होती है, वरना कैसे सिंचाई होगी, आपसे ही पूछ रहा हूँ। तो भारत में सिंचाई परियोजनाओं को तीन भागों में विभाजित किया गया है। एक तो बृहद सिंचाई परियोजना है जो बड़ी परियोजना है, एक आपकी मध्यम सिंचाई परियोजना, एक आपकी लघु सिंचाई परियोजना।
वृहद सिंचाई परियोजना के अंतर्गत वे परियोजनाएं सम्मिलित हैं जिसके अंतर्गत आप देखेंगे दस हजार हेक्टेयर से अधिक कृषि योग्य भूमि होती है। वहीं अगर मध्यम सिंचाई परियोजना की बात करें तो उसके अंतर्गत वे परियोजनाएं आती हैं जिनके अंतर्गत दो हज़ार से दस हज़ार हेक्टेयर कृषि योग्य भूमि हो। और लघु सिंचाई परियोजना के अंतर्गत वे परियोजनाएं सम्मिलित होती हैं जो आप देखेंगे दो हज़ार हेक्टेयर से हेक्टेयर से कम कृषि योग्य भूमि हो। ठीक है, वर्तमान समय में अगर आप देखें तो भारत की कुल सिंचित क्षेत्र का सैंतीस परसेंट बड़ी और मध्यम सिंचाई परियोजनाओं के अधीन है और तिरसठ छोटी सिंचाई परियोजनाओं के अधीन आता है। तो ये भी आप लोग याद रखिए। विश्व का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र चाइना के पास है इक्कीस परसेंट और भारत के पास है बीस बीस दशमलव दो परसेंट। और सिंचाई के साधन की बात करें तो साधन हो गया, सिंचित भाग हो गया। कुआं और नलकूप से आप देखेंगे लगभग हमारी जो सिंचित भूमि है उसका पचास दशमलव नौ परसेंट भाग सिंचित होता है। नहर से आप देखेंगे इकतीस दशमलव चार परसेंट, तालाब से आप देखेंगे छः दशमलव एक परसेंट और अन्य स्रोत से आप देखेंगे छः दशमलव एक परसेंट सिंचित होता है इससे। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें आप देखें अगर तो लगभग आप देखिए भारत में शुद्ध बोए गए क्षेत्र यानी कि तेरह लाख साठ, माफ करिए तेरह सौ साठ लाख हेक्टेयर के लगभग तैंतीस परसेंट भाग पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है। और वर्तमान में आप देखें तो समय में कुआं और नलकूप भारत की सिंचाई के प्रमुख साधन भी है। और देश में सर्वाधिक नलकूप व पंप सेट तमिलनाडु में अठारह परसेंट देखने को मिलेंगे। दूसरे नंबर पर आपका महाराष्ट्र आता है पंद्रह दशमलव छः परसेंट के साथ। और केवल नलकूपों में सर्वाधिक सघनता वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, यूपी। और प्रायद्वीपीय भारत में सिंचाई का प्रमुख साधन तालाब है। तालाब द्वारा सर्वाधिक सिंचाई तमिलनाडु राज्य में की जाती है। कहाँ? तमिलनाडु में। दमनगंगा सिंचाई परियोजना दमनगंगा नदी पर कार्यरत है और इस परियोजना के तहत बना जलाशय गुजरात के वलसाड़ जिले में स्थापित है और यह गुजरात और दादर एवं नागर हवेली की संयुक्त परियोजना है। दमनगंगा नदी महाराष्ट्र और गुजरात से बहते हुए अरब सागर में गिरती है। और गिरना सिंचाई परियोजना महाराष्ट्र के नासिक जिले में गिरना नदी पर स्थापित की गई है। और पंबा नदी, पंबा सिंचाई परियोजना केरल के पंबा नदी पर स्थापित है। आप लोग नदियों से देखते हैं ना कि एक नहर टाइप की निकाल दी जाती है या तालाबों से निकाल दी जाती है, तो उसी की बात हो रही है, सिंचाई के लिए हो जाती है। ठीक है, टेहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स उत्तराखंड के टेहरी के समीप भागीरथी और भिलांगना नदी पर स्थापित है और यहाँ से सिंचाई, जल आपूर्ति और जल विद्युत उत्पादन हो, होता है। इंदिरा गांधी नहर को सतलज नदी से जल मिलता है। यह भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर है। सारन सिंचाई नहर और त्रिवेणी नहर गंडक नदी से जल प्राप्त करती है और राष्ट्रीय जल संभरण परियोजना का क्रियान्वयन कृषि मंत्रालय द्वारा किया जाता है।
मल्टी स्टेज लिफ्ट सिंचाई स्कीम कालेश्वरम तेलंगाना के जयशंकर भोपालपल्ली भोपालपल्ली जिले के मेडी गड्ढा में विश्व के सबसे बड़ी मल्टी स्टेज लिफ्ट सिंचाई स्कीम कालेश्वरम का लोकार्पण तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने 21 जून 2019 को किया था। और इस प्रोजेक्ट की मुख्य विशेषताओं की बात करें तो इसमें देखेंगे कालेश्वरम लिफ्ट सिंचाई प्रोजेक्ट में 119 एमडब्ल्यू अधिकतम क्षमता वाले पंप का उपयोग किया गया है और विश्व में अभी तक इतनी क्षमता वाले पंप का उपयोग कहीं भी नहीं किया गया है। और विश्व के सबसे बड़े टनल रूट 203 मीटर का निर्माण किया गया इसमें। और कालेश्वरम विश्व की अकेली एकमात्र ऐसी प्रोजेक्ट है जो प्रतिदिन दो टीएमसी पानी लिफ्ट कर सकती है। और इस प्रोजेक्ट के जरिए 45 लाख एकड़ भूमि और हजारों गांवों के पानी की जरूरत पूरी होगी। और पहली बार ऐसा हुआ है जब गोदावरी नदी की पा, नदी का पानी कृषि भूमि को पानी की सप्लाई के लिए बानवे मीटर की ऊंचाई से फेज में लिफ्ट किया गया और छह सौ अड़सठ मीटर ऊंचाई तक पेडीगड्डा एरिया में बानवे मीटर की ऊंचाई तक और कोंडा पोचम्मा में सागर में सबसे अधिक यानी कि 618 मीटर की ऊंचाई तक। इस परियोजना से सबसे ज्यादा श्री राम सागर में 200 टीएमसी पानी का उपभोग होगा, जबकि सबसे कम अनंतगिरी में 3 टीएमसी पानी उपयोग उपयोग में लाया जाएगा। भारत सरकार ने उन्नीस सौ तिरासी में राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का गठन किया था और प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष और केंद्रीय जल संसाधन मंत्री इसके उपाध्यक्ष होते हैं। और इस जल संसाधन राज्य मंत्री समग्र केंद्रीय केंद्रीय मंत्री, राज्य मंत्री, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और सभी प्रदेशों के उपराज्यपाल यानी कि राज्यपाल इसके सदस्य होते हैं। और जल संसाधन मंत्रालय का सचिव इस पद का, इसका परिषद का सचिव होता है। अगर भारत में खनिज संसाधनों की बात करें तो भारत में खनिज के सर्वेक्षण, पूर्वेक्षण और अन्वेषण के कार्य जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया मुख्यालय इसका कहाँ है? कोलकाता में। भारतीय खान ब्यूरो इसका मुख्यालय नागपुर में है। तेल प्राकृतिक गैस आयोग इसका मुख्यालय देहरादून में देखने को मिलेगा। और खनिज अन्वेषण निगम लिमिटेड इसका मुख्यालय नागपुर में। और राष्ट्रीय खनिज विकास निगम इसका मुख्यालय हैदराबाद में देखने को मिलेगा। राष्ट्रीय एल्यूमिनियम ए लिमिटेड और विभिन्न राज्यों के खदान और भूविज्ञान विभाग करते हैं। धारवाड़ क्षेत्र धात्विक खनिजों में सर्वाधिक संपन्न है। भारत की शीर्ष पांच खनिज उत्पादक राज्यों की बात करें तो क्रमशः उड़ीसा हो गया, राजस्थान हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड। और अपरिकृत अपरिकृत परिष्कृत पेट्रोलियम टस, आप देखिए टर्सरी युग की अवसादी सेलों में पाया जाता है। और व्यवस्थित ढंग से तेल अन्वेषण और उत्पादन उन्नीस सौ छप्पन में तेल प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना के बाद प्रारंभ हुआ था। भारत में सेल गैस के संसाधन Cambay basin, Krishna Godavari basin, Kaveri basin, Vindhyan basin में पाए जाते हैं।
देखिए हमारे पास कच्चा तेल जो हम लोग डीजल पेट्रोल देखते हैं ना, ये हमारे पास ज़्यादा इसके उत्पादन नहीं है। हम लोग अधिकतर अधिकतम भाग इसका देखिए हम लोग बाहरी देशों से आयात करते हैं, खाड़ी देशों से। तो भारत के प्रमुख खनिज संसाधन पेट्रोलियम की बात करते हैं, ये प्राप्ति का स्थान होगा, ये विशेष बिंदु हो गया। असम डिगबोई सूरमा घाटी, गुजरात खंबात अंकलेश्वर और महाराष्ट्र बॉम्बे हाई। भारत में खनिज तेल के भंडार मुख्यतः अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। भारत में पहले तेल कुआं की खुदाई अठारह सौ सड़सठ में असम के मा, माकान में हुआ था। अंकलेश्वर में 1960 में खोदे गए पहले कुएं का नाम वसुधारा था। और दुनिया का सबसे पहला तेल कुआं की खुदाई अठारह सौ उनसठ में अमेरिका के पे, पेंसिल्वेनिया में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। मुंबई हाई की खोज 1973 में हुई और यहाँ तेल उत्पादन की खोज शुरुआत ओ एन जी सी के द्वारा 1976 में की गई थी। और यही यह मुंबई से लगभग 176 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में खंबात की खाड़ी में स्थित है। यहाँ तेल निकालने के लिए बने प्लेटफॉर्म का नाम सागर सम्राट है, जो एक जलयान है जिसमें जिसे जापान से मंगाया है। और इस समय देश में 21 परिस, परिष्करणशालाएं यानी तेल शोधक कारखाने कार्य कर रही हैं, जिसमें 17 सार्वजनिक की हैं और 3 आपकी निजी हैं, एक आपकी संयुक्त क्षेत्र की है। फिर आपका लोहे अयस्क होता है, ये उड़ीसा, सोनाई, क्योंझर और मयूरभंज में, झारखंड में सिंहभूम, हजारीबाग, पलामू, धनबाद, छत्तीसगढ़ में बस्तर, दुर्ग, रायपुर, रायगढ़, बिलासपुर, मध्य प्रदेश में आप देखेंगे जबलपुर, कर्नाटक, बेल्लारी और चिकमंगलूर, चीतलदुर्ग, महाराष्ट्र में रत्नागिरी, चांदा, तमिलनाडु में सलेम, तिरुचिरापल्ली और गोवा में। ठीक है, विश्व में लोहे अयस्क के उत्पादन में भारत का चौथा स्थान आता है। प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर क्रमशः चीन, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील है। और कुल संचित भंडार की दृष्टि से भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है। भारत में लोहे अयस्क के उत्पादन में पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर क्रमशः कर्नाटक, छत्तीसगढ़, उड़ीसा का नंबर आता है। चौथे पर गुजरात है, चौथे पर गोवा है, पांचवें पर आपका झारखंड है। फिर अब मैग्नीज का स्थान आता है। मैग्नीज के बारे में बात करते हैं। ये उड़ीसा के सुंदरबन, संबलपुर, बोलंगीर, क्योंझर, कालाहांडी और कोरापुट में, महाराष्ट्र में नागपुर, भंडारा, मध्य प्रदेश में बालाघाट, छिंदवाड़ा, कर्नाटक में शिमोगा, बेल्लारी, चित्रदुर्ग, बीजापुर, आंध्र प्रदेश में श्री श्रीकाकुलम, गुजरात में पंचमहल, बड़ौदा, झारखंड में सिंहभूम, राजस्थान में बांसवाड़ा। मैग्नीज के प्रमाणित भंडारों की दृष्टि से भारत में भारत का विश्व में जिम्बाब्वे के बाद दूसरा स्थान आता है। उत्पादन की दृष्टि से भारत विश्व में पांचवें स्थान पर है। उड़ीसा भारत का चौंतीस परसेंट मैग्नीज मैग्नीज पैदा करके प्रथम स्थान पर है उड़ीसा का नंबर। द्वितीय तृतीय स्थान पर महाराष्ट्र का 25 और महाराष्ट्र का 25 दूसरे नंबर पर है और मध्य प्रदेश का तीसरे नंबर पर, इसमें 21 परसेंट योगदान है।
कोयला, आप देखिए बिजली उत्पादन का अधिकतम भाग कोयला ही से हम लोग उत्पादन करते हैं। झारखंड, झारखंड में देखेंगे धनबाद, सिंहभूम, गिरिडीह, पश्चिम बंगाल में रानीगंज, आसनसोल, छत्तीसगढ़ में रायपुर, माफ करिए रायगढ़, उड़ीसा में देशगढ़ और तलचर, असम में माकुम, लखीमपुर, महाराष्ट्र में आप देखेंगे चांदा, तेलंगाना में सिंगरैनी, मेघालय और जम्मू कश्मीर में नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश में नामचिक और नामफुक, ठीक है, ये भी देखेंगे। कोयले के उत्पादन में भारत स्थान में तीसरे स्थान है भारत दुनिया में। और भारत कोयले के उत्पादन में प्रथम तीन राज्य की बात करें तो झारखंड का 40% योगदान है, छत्तीसगढ़ उड़ीसा का नंबर आता है पर पहले पर आपका झारखंड, दूसरे पर छत्तीसगढ़, तीसरे पर उड़ीसा। एंथ्रेसाइट सबसे उत्तम श्रेणी का कोयला होता है। कोयले को उद्योग की रोटी या काला सोना भी कहते हैं। लिग्नाइट को भूरा कोयला कहते हैं। तांबा, ये झारखंड, सिंहभूम, हजारीबाग, राजस्थान, खेतड़ी, झुंझुनू, भीलवाड़ा, अलवर, सिरोही, महाराष्ट्र में आप देखेंगे कोल्हापुर, कर्नाटक में चीतलदुर्ग और हासन और रायचूर, मध्य प्रदेश में बालाघाट, आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे अग्नि गुंडल। भारत में तांबा के उत्पादन में प्रथम तीन राज्य की बात करें तो मध्य प्रदेश, झार-, राजस्थान, झारखंड हो गया। राजस्थान के जवाहर खान के जस्ते के साथ तांबा भी निकाला जाता है। राजस्थान में तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार है। बॉक्साइट की बात आती है, ये उड़ीसा, झारखंड, कोडरमा, हजारीबाग। बिहार में आप देखें गया, मुंगेर, महाराष्ट्र में नागपुर, भंडारा और रत्नागिरी। राजस्थान में आप देखें तो अजमेर, शाहपुर और आंध्र प्रदेश में नेल्लौर। इसमें आप देखेंगे बॉक्स, भारत बॉक्साइड में आत्मनिर्भर है। भारत में बॉक्साइड का उत्पादन सबसे अधिक उड़ीसा, कुल उत्पादन का 42%, दूसरे स्थान पर गुजरात का नंबर, तीसरे स्थान पर झारखंड। फिर अभ्रक की बात आती है, ये आंध्र प्रदेश में नेल्लोर जिला, झारखंड में पलामू, गुजरात में खेड़ा, मध्य प्रदेश में कटनी, बालाघाट, जबलपुर, छत्तीसगढ़ में बिलासपुर, राजस्थान। और वर्तमान में आंध्र प्रदेश भारत का 72% से अधिक अभ्रक पैदा होता है और उत्पादन में दूसरा स्थान राजस्थान का आता है। तो ये भी आप लोग याद रखिए, अभ्रक में पहला आंध्र प्रदेश है। सोना, और आप देखिए हमारे यहाँ की देश की महिलाओं को सोना बड़ा प्रिय धातु लगती है। कर्नाटक, कर्नाटक में देखेंगे सोने की खाने कोलार हो गया, ऊटी हो गया, हट्टी की खान। आंध्र प्रदेश में अगर देखें तो रामगिरी खान, अनंतपुर, तेलंगाना में वारंगल, तमिलनाडु में नीलगिरी की और एवं सलेम, झारखंड में पूर्वी सिंहभूम। देख रहे हैं, देश की कुल स्वर्ण उत्पादन का 99% भाग अकेले कर्नाटक राज्य से प्राप्त होता है। दूसरा स्थान आंध्र प्रदेश का है। दक्षिण अफ्रीका में एम, एम पुनेंग ये सोने की खान दुनिया की सबसे गहरी है, 3.9 किलोमीटर। हीरा की बात करें तो मध्य प्रदेश मझगांव खान, पन्ना जिला में, पन्ने में आप देखते हैं कि हीरे की खाने हैं, समझ रहे हैं। लेकिन मैंने एक बात नोटिस की हुई है, आप लोगों ने भी देखा होगा, जिस क्षेत्र में आप देखिए कि अब कोई महंगी धातु है, वो देश हो या राज्य हो या कोई जिला हो, बड़ा गरीब पिछड़ा हुआ क्षेत्र रहता है। अब पन्ना को देख लीजिए आप लोग, सबसे महंगी धातु एक तरह से आप सोचिए कि कहने का मतलब हीरा उत्पादन हो रहा है, लेकिन आप देखिए कि उसका कहाँ क्या है, वहां कोई गरीबी बदहाली है। यूरेनियम ये झारखंड, रांची, हजारीबाग, सिंहभूम में झारखंड प्रथम स्थान पर है और भारत का सबसे महत्वपूर्ण यूरेनियम खान जादूगोड़ा है। जस्ता की बात कर लीजिए, राजस्थान में उदयपुर, उड़ीसा, जम्मू कश्मीर द्वितीय स्थान पर है इसमें। राजस्थान उत्पादन में प्रथम के जवार खान जस्ता उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है राजस्थान। मैग्ने मैग्नेजाइट उत्तराखंड, राजस्थान, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, इसका सर्वाधिक भंडार आपको अड़सठ परसेंट उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। चांदी राजस्थान की जवार खान, कर्नाटक, चित्रदुर्ग, बेलारी और आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे कुड़प्पा, गुंटूर, झारखंड में संथाल परगना, सिंहभूम। चांदी उत्पादन में राजस्थान पहले स्थान पर है। थोरियम पायराइट्स ये राजस्थान, पाली, भीलवाड़ा और केरल में। विश्व का सबसे बड़ा थोरियम निर्माता देश भारत है। विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार केरल में देखने को मिलेगा, ठीक है। और क्रोमो क्रोमाइट झारखंड, उड़ीसा में, और इसके उत्पादन में उड़ीसा प्रथम स्थान पर है। टंगस्टन राजस्थान, तमिलनाडु, कर्नाटक, इसके मुख्य भंडार गाना राजस्थान में। सीसा झारखंड, राजस्थान, इसका सर्वाधिक अगर, ठीक है। लिग्नाइट तमिलनाडु, राजस्थान में, इसका सर्वाधिक भंडार तमिलनाडु में है। टिन छत्तीसगढ़ में, इसका लगभग संपूर्ण भाग और उत्पादन छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में होता है। तो ये भी आप भी याद रखिए। ये भारत के प्रमुख उद्योग हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। लोहे इस्पात उद्योग सबसे पहले आयरन स्टील इंडस्ट्रीज, देश में पहला लोहे इस्पात कारखाना 1874 में बराकर नदी के किनारे कुल्टी, आसनसोल, पश्चिम बंगाल के नामक स्थान पर बंगाल आयरन वर्क्स के रूप में स्थापित किया गया था। बाद में यह कंपनी फंड के अभाव में बंद हो गई और इसे बंगाल सरकार ने अधिग्रहण कर लिया था। इसका नाम बदलकर वरा वराकर आयरन वर्क्स रख दिया था। देश में सबसे पहला बड़े पैमाने पर कारखाना 1907 में तत्कालीन बिहार राज्य में स्वर्ण रेखा नदी के घाटी में साकची नामक स्थान पर जमशेदजी टाटा के द्वारा स्थापित किया गया था। अगर आज़ादी के पहले यानी कि स्वतंत्रता के पूर्व स्थापित लोहे इस्पात कारखानों की बात करें तो भारतीय लोहे इस्पात कंपनी, इसकी स्थापना 1918 में पश्चिम बंगाल की दामोदर नदी घाटी में हीरापुर, बाद में इसे बर्नपुर कहा गया, नामक स्थान पर की गई थी। 1922 में से उत्पादन शुरू हुआ, आगे चलकर कुल्टी, बर्नपुर, हीरापुर स्थान स्थित संयंत्रों को इसमें मिला दिया गया। Mysore Mysore iron and steel works 1923 में मैसूर राज्य में वर्तमान कर्नाटक के भद्रावती नामक स्थान पर स्थापित की गई थी। इसका वर्तमान नाम विश्व Visvesvaraya iron and steel company limited रख दिया गया। स्टील कॉरपोरेशन ऑफ बंगाल, इसकी स्थापना 1937 में बर्नपुर पश्चिम बंगाल में की गई थी और बाद में 1935 में 1953 में आप देखेंगे इसे भारतीय लोह इस्पात कंपनी में मिला दिया गया।
फिर आप देखिए स्वतंत्रता के बाद पश्चात स्थापित लोह इस्पात कारखाने। दूसरी पंचवर्षीय योजना काल में आप जाइए उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ के बीच। भिलाई इस्पात संयंत्र, इसकी स्थापना 1955 में तत्कालीन मध्य प्रदेश के भिलाई दुर्ग जिला छत्तीसगढ़ में पूर्व सोवियत संघ की सहायता से की गई थी और उन्नीस सौ उनसठ में इस पर उत्पादन प्रारंभ हो गया। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है, भिलाई इस्पात संयंत्र किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित की गई थी दूसरी में, और किसकी, कौन से देश की सहायता से? तो पूर्व सोवियत संघ की। और आप सभी जानते हैं कि देखिए पहले जिस आप रोज रूस देखते हैं ना, इसमें कुछ और देश मिलाकर एक संगठन आप कह सकते हैं, सोवियत संघ हुआ करता था, देशों का समूह। फिर आप देखते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में इनका विघटन हो जाता है, ठीक है, और रूस अलग हो जाता है और बाकी देश अलग हो जाते हैं। हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड राउरकेला में, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी, उड़ीसा के राउरकेला नामक स्थान पर, पश्चिम पश्चिमी जर्मनी की सहायता से इसकी की गई थी। हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड दुर्गापुर, इसकी इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर नामक स्थान पर ब्रिटेन की सहायता से की गई थी। उन्नीस सौ बासठ में इसमें उत्पादन प्रारंभ हो गया था। फिर आपकी तृतीय पंचवर्षीय योजना आती है और बोकारो स्टील प्लांट, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में तत्कालीन बिहार राज्य अब झारखंड के बोकारो नामक स्थान पर पूर्व सोवियत संघ की सहायता से की गई थी। फिर चौथी पंचवर्षीय योजना काल में सलेम इस्पात संयंत्र, ये सलेम तमिलनाडु में, विशाखापत्तनम इस्पात संयंत्र विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में, विजयनगर इस्पात संयंत्र हासपेट बेलारी जिला कर्नाटक में। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना की बात करें तो 24 जनवरी 1973 को 2000 करोड़ की पूंजी के साथ भारत इस्पात प्राधिकरण को भिलाई, दुर्गापुर, बोकारो, राउरकेला, बर्नपुर, सलेम, विश्वेश्वरैया लोह इस्पात कारखाना का एक साथ मिलाकर संचालन करने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। 2014 में भारत चीन, जापान और यूएसए के बाद विश्व का चौथा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश बन गया। स्पंज आयरन के उत्पादन में भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है। भारत का पहला तटवर्ती इस्पात कारखाना विशाखापत्तनम है, आंध्र प्रदेश में लगाया गया था। कहाँ? आंध्र प्रदेश, ठीक है। अगर आगे देखें आप लोग और एक कुछ आपके सामने आंकड़े और भी हैं। एल्यूमिनियम उद्योग, भारत में एल्यूमिनियम का पहला कारखाना उन्नीस सौ सैंतीस में पश्चिम बंगाल के आसनसोल के निकट जेके नगर में स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस में। उन्नीस सौ अड़तीस में चार कारखाने तत्कालीन बिहार राज्य में मुरी केरल के अलवाय, पश्चिम बंगाल के वेलूर, उड़ीसा के हीराकुंड में स्थापित किए गए थे। हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड हिंडाल्को की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में रेणुकूट उत्तर प्रदेश नामक स्थान पर की गई थी। मद्रास एल्यूमिनियम कंपनी तमिलनाडु के मेट्टूर में स्थापित की गई थी। भारत की प्रमुख एल्यूमिनियम कंपनी की बात करें तो बालको, ये सोवियत सोवियत संघ के सहायता से एक तरह से स्थापित की गई थी। कोरबा और इसके कोयना प्रमुख केंद्र हैं। नालको फ्रांस की सहायता से, दामनजोड़ी उड़ीसा में देखने को, हिंडाल्को यूएसए की मदद से रेणुकूट उत्तर प्रदेश में।
इंडालको कनाडा में जेके नगर मुरी अलवाई की सहायता से, मालको इटली की और चेन्नई मेट्टूर सलेम, वेदांता जर्मनी की झा झारसुगुड़ा में ये देख, ठीक है। एल्यूमिनियम उत्पादन करने में भारत विश्व का आठवां स्थान है। National aluminium company limited NALCO देश के सबसे बड़े समन्वित और एल्यूमिनियम संयंत्र परिसर का गठन सात जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी को किया गया था। इसका पंजीकृत कार्यालय भुवनेश्वर में है। सूती वस्त्र उद्योग आता है फिर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। आधुनिक ढंग से सूती वस्त्र की पहली मिल का स्थापना 1818 में कोलकाता के समीप फोर्ट ग्लास्टर ग्लास्टर में की गई थी, किंतु यह असफल हो गई थी। सबसे पहला सफल आधुनिक सूफी सूती कपड़ा कारखाना अठारह सौ चौवन में बंबई के कवासजी डाबर द्वारा खोला गया था, जिसमें आप देखिए उन्नीस सौ छप्पन से उत्पादन शुरू हो गया था। सूती वस्त्र उद्योग का, का सर्वाधिक केंद्रीकरण महाराष्ट्र, गुजरात राज्य है और अन्य राज्यों की बात करें तो पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, उत्तर प्रदेश है। मुंबई को आप सभी जानते हैं कि भारत के सूती वस्त्रों की राजधानी भी के उपनाम से जानते हैं आप लोग। कानपुर को उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहते हैं, कोयम्बटूर को दक्षिण दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहते हैं कोयम्बटूर को, और अहमदाबाद को भारत का बोस्टन कहते हैं, ठीक है। और भारतीय अर्थव्यवस्था में कपड़ा उद्योग उद्योग का स्थान कृषि के बाद दूसरा है और यह सबसे बड़ा प्राचीन उद्योग है। यह देश का सबसे बड़ा संगठित एवं व्यापक उद्योग माना जाता है। यह उद्योग देश में कृषि के बाद रोजगार प्रदान करने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। औद्योगिक उत्पादन में वस्त्र उद्योग का योगदान चौदह परसेंट, देश का सकल घरेलू उत्पाद में ये चार परसेंट और देश के निर्यात निर्यात आय में दस ग्यारह परसेंट योगदान देता है। रोजगार प्रदान करने की दृष्टि से कृषि के बाद वस्त्र उद्योग दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। आप सोच रहे हैं कृषि में आप सोचिए एक अधिकतम जनसंख्या हमारी उसी में लगी रहती है। दूसरे नंबर पर आप देखेंगे क्या आता है, वस्त्र उद्योग। फिर चलते हैं हम लोग जूट उद्योग की तरफ। सोने की रेशा के नाम से मशहूर जूट के रेशों से सामानों का निर्माण करने में भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है और इसका पहला कारखाना कोलकाता के समीप रिसरा नामक स्थान पर 1855 में लगाया गया था। भारतीय जूट निगम की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में जूट के आयात, निर्यात और आंतरिक बाजार की देखभाल के लिए की गई थी। भारत विश्व के 35% जूट के सामानों का निर्माण करता है और दूसरा बड़ा निर्यातक देश भी है, ठीक है। यह भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। जूट उद्योग से संबंधित प्रमुख स्थान जैसे पश्चिम बंगाल में आप जाइए टीटागढ़ से रिसरा, बाल, बाली, अगरपाड़ा, बांसबेरिया, कान किनारा, उलबेरिया, सीरा, श्रीरामपुर, वे वा क्या है बजबज, हावड़ा, श्यामनगर, श्योपुर, सियालदह, बिरलापुर, होलीनगर, बैरकपुर। आंध्र प्रदेश में जाएंगे तो विशाखापट्टनम, गुंटूर। उत्तर प्रदेश में जाएंगे कानबो, सह सहजनवा, गोरखपुर में। बिहार में जाएंगे पूर्णिया, कटिहार, सहरसा, दरभंगा। अंतर्राष्ट्रीय जूट संगठन की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। इसका मुख्यालय आपको ढाका में देखने को मिलेगा। फिर आप देखेंगे चीनी उद्योग। भारत में आधुनिक चीनी उद्योग की शुरुआत 1903 में बिहार में पहली चीनी मिल की स्थापना की गई थी। भारत के निम्न राज्य हैं चीनी उद्योग से संबंधित। उत्तर प्रदेश में आप देखिए देवरिया, भटनी, पड़रौना, गोरखपुर, गौरी बाजार, सिसवा बाजार, बस्ती, बलरामपुर, गोंडा, बाराबंकी, सीतापुर, हरदोई, बिजनौर, मेरठ, सहारनपुर, मुरादाबाद, बुलंदशहर, कानपुर, फैजाबाद, मुजफ्फरनगर आदि। और बिहार की बात करें तो मोतिहारी, सुगौली, मझ मझौलिया, चनपटिया, नरकटियागंज, मडोरा, सासामुस्ता, मोतीपुर, गोपालगंज, डालमिया नगर, सारण, समस्तीपुर, दरभंगा, चंपारण, हसनपुर आदि। और महाराष्ट्र की बात करें तो मनसन, मनसड़, नासिक, अहमदनगर, पुणे, सोलापुर, कोल्हापुर। पश्चिम बंगाल में देखेंगे बेलडांगा, पलासी, हावड़ा, मुर्शिदाबाद। पंजाब में देखेंगे हमीरा, फगवाड़ा, अमृतसर। हरियाणा में देखेंगे जगधारी, रोहतक। तमिलनाडु में देखेंगे अर्काट, मदुरै, कोयम्बटूर, तिरुचिल्लापर तिरुचिरापल्ली। आंध्र प्रदेश जाएंगे सीतापुरम, पीठापुरम, विजयवाड़ा, सामलकोट। राजस्थान जाइए तो गंगानगर, भोपाल सागर। फिर आप देखिए सीमेंट उद्योग की बात कर लेते हैं। विश्व में सबसे पहले आधुनिक रूप से सीमेंट का निर्माण 1824 में ब्रिटेन के पोर्टलैंड नामक स्थान पर किया गया था। भारत में आधुनिक ढंग से सीमेंट बनाने का पहला कारखाना 1904 में मद्रास में लगाया गया था, जो असफल रहा था। मद्रास के कारखाने के बाद 1912-13 की अवधि में इंडियन सीमेंट कंपनी लिमिटेड द्वारा गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर कारखाना की स्थापना की गई थी, जिसमें 1914 से उत्पादन प्रारंभ हुआ था। Associate cement company limited ACC की स्थापना 1936 में की गई थी। भारत के प्रमुख सीमेंट उत्पादक राज्यों की अगर हम बात करें तो इसमें मध्य प्रदेश, सतना, कटनी, जबलपुर, रतलाम और छत्तीसगढ़ में आप देखेंगे दुर्ग, जामुल, तिल्दा, मंदार, अलकतरा। झारखंड में जपला, खिलारी, कल्याणपुर, सेंद्री, झिंक झिंकपानी। आंध्र प्रदेश में कृष्णा, विजयवाड़ा, मंचेरियल, मछेरिया, पनयम। कर्नाटक में भोजपुर, भद्रावती, बागलकोट, बेंगलुरु। और आप देखिए तमिलनाडु में डालमियापुरम, मधुकराय, तुलकापट्टी। गुजरात में पोरबंदर, द्वारका और सीका, जामनगर और रानायार। हरियाणा में चरखी दादरी, उड़ीसा में राजगंगपुर, उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर चौक, केरल में कोट्टायम और पंजाब में सूरजपुर, राजस्थान में जयपुर, लखेरी, भावनगर, सेवालियम। फिर आपका कागा कागज उद्योग आता है। कागज का पहला सफल कारखाना अठारह सौ उन्यासी में लखनऊ में लगाया गया था। कहाँ? लखनऊ में, उत्तर प्रदेश की राजधानी है। मध्य प्रदेश के नेपानगर में अखबारी कागज और होशंगाबाद में नोट छापने के कागज बनाने का सरकारी कारखाना है। मध्य प्रदेश में आप लोग गए हो तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे कागज के प्रमुख उत्पादक राज्य, जैसे पश्चिम बंगाल में टीटागढ़ हो गया, रानीगंज हो गया, नेहाटी हो गया, त्रिवेणी, कोलकाता, हुगली और बड़ा नगर, क्या बड़ा नगर शिवराफुली, क्या शिवराफुली हो गया, तो इन्हें भी याद रखिएगा। याद रखेंगे या नहीं रखेंगे? और आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे राजमहेंद्री, तिरुपति आदि। तेलंगाना में सिरपुर हो गया, कागज नगर हो गया। उत्तर प्रदेश में सिकंदराबाद, मेरठ, सहारनपुर, पिपराइच, मुजफ्फरनगर, पैलखुआ, लखनऊ, नैनी। झारखंड में संथाल परगना, बिहार में पटना, बरौनी, समस्ती, आदिपुर। मध्य प्रदेश में नापानगर अखबारी कागज बनाने का सरकारी कारखाना है। तमिलनाडु में पट्टी, पलायम, सलेम, चरण महादेवी, तिरु तिरुनानलवेली, पालनी। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, बल्लारपुर, चंद्रपुर, कल्याण, करान, पिंपरी, भिवंडी, रोहा। गुजरात में वापी, सूरत, बड़ोदरा, राजकोट, बरजोत, उदावाड़ा, ठीक है। वहीं अगर रासायनिक उर्वरक उद्योग की बात करें तो ऐतिहासिक रूप से रूप से देश में सुपर फॉस्फेट उर्वरक का पहला कारखाना 1906 में तमिलनाडु के रानीपेट नामक स्थान पर स्थापित किया गया था। 1944 में आप देखिए कर्नाटक के बेल बेलेगोआ गुला नामक स्थान पर मैसूर केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स के नाम से अमोनिया उर्वरक का कारखाना लगाया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में देखेंगे हम लोग तो अमोनियम सल्फेट का पहला कारखाना केरल के अलवाय नामक स्थान पर लगाया गया था। भारतीय उर्वरक निगम की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापित की गई थी, जिसके तहत एशिया का सबसे बड़ा उर्वरक संयंत्र सेंद्री में लगाया गया था। भारत पोटास उर्वरक के लिए पूरी तरह आयात पर निर्भर है, हम लोग खरीदते हैं, हमारे पास उत्पादन नहीं होता है। भारत में नाइट्रोजन उर्वरक की खपत सबसे अधिक है। भारत सरकार कृषि में नीम आलोपित यूरिया के उपयोग को बढ़ावा दे रही है, क्योंकि नीम लेप मृदा में यूरिया के घुलने की दर को धीमा कर देता है। भारत में प्रति हेक्टेयर उर्वरक खपत में प्रथम स्थान पंजाब का है, दूसरा तीसरा स्थान क्रमशः आंध्र प्रदेश और हरियाणा का है। कॉक आधारित उर्वरक इकाइयां तालचर उड़ीसा, रामागुंडम आंध्र प्रदेश, कोरबा छत्तीसगढ़ में अवस्थित हैं। कृभको का गैस आधारित यूरिया अमोनियम संयंत्र हाजीरा गुजरात में देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर और जगदीशपुर का कारखाना भी गैस आधारित है। भारत के प्रमुख रासायनिक उर्वरक उत्पादक राज्य हो गए, जैसे कान उत्तर प्रदेश में कानपुर, गोरखपुर, फूलपुर, इलाहाबाद और महाराष्ट्र में मुंबई ट्राम्बे, महाराष्ट्र में मुंबई ट्राम्बे, अमरनाथ, अंबरनाथ, लोनी। पश्चिम बंगाल में बर्नपुर, हल्दिया, रिसरा, खारदा है। कर्नाटक में मंगलूर, बेलागुला गुला, मुनीराबाद। गुजरात में कांडला, बड़ोदरा, हजीरा, भावनगर। आंध्र प्रदेश में विशाखापत्तनम, तादेपल्ली, तुनुकु। तमिलनाडु तमिलनाडु में न्यू वैली, रानीपेट, इंदौर, कोयम्बटूर, तूतीकोरिन, अवाड़ी, मनाली। और राजस्थान में खेतरी हो गया, सलादीपुर, कोटा। बिहार में बरौनी, उड़ीसा में राउरकेला, तलचर। अगर जलयान निर्माण उद्योग की बात करें तो भारत में जलयान निर्माण का प्रथम कारखाना 1941 में सिंधिया स्टीम नेविगेशन कंपनी द्वारा विशाखापत्तनम में स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ बानवे में भारत सरकार द्वारा इसका अधिग्रहण करके हिंदुस्तान शिपयार्ड विशाखापत्तनम इसका नाम रख दिया गया था उन्नीस सौ बावन में। और सार्वजनिक, अगर सार्वजनिक क्षेत्र की अन्य इकाइयों को जलयानों का निर्माण करती हैं, इसमें garden reach workshop limited Kolkata Paschim Bengal में, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड गोवा में, मझगांव डाक लिमिटेड मुंबई महाराष्ट्र में। वायुयान निर्माण उद्योग की बात करें अगर हम लोग तो इसमें आप देखेंगे कि भारत में वायुयान निर्माण का प्रथम कारखाना उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ चालीस में बंगलुरु में हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी के नाम से स्थापित किया गया था। वैसे अब इसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के नाम से आप लोग जानते हैं। आज बेंगलुरु में इसकी पांच इकाइयां तथा कोरापुट, कोरबा, नासिक, बैरकपुर, लखनऊ, हैदराबाद और कानपुर में एक एक इकाइयां वायुयानों के निर्माण के कार्य में संलग्न हैं। फिर मोटर गाड़ी उद्योग आता है। मोटर गाड़ी उद्योग को विकास उद्योग के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इस उद्योग से संबंधित प्रमुख इकाइयां Hindustan motor Kolkata, Premier automobiles limited Mumbai, Ashok Leyland Chennai, Tata engineer and locomotive company Jamshedpur, Mahindra and Mahindra limited Pune, Maruti Udyog limited Gurgaon Haryana, Sunrise Indian industries Bangalore. और दवा दवा निर्माण उद्योग की बात करें तो प्रमुख स्थान है इसका मुंबई, दिल्ली, कानपुर, हरिद्वार, ऋषिकेश, अहमदाबाद, पुणे, पिंपरी पेनिसिलिन के लिए है, मथुरा, हैदराबाद। सीसा उद्योग की बात करें अगर हम लोग तो भारत में सीसा उद्योग का केंद्रीकरण रेल की सुविधा बना सुविधा वाले स्थानों पर में स्थानों में देखने को मिला मिलता है। इस उद्योग का विकास मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु राज्यों में हुआ है। फिरोजाबाद और शिकोहाबाद भारत में सीसा उद्योग के महत्वपूर्ण केंद्र हैं। सीसा उद्योग के महत्वपूर्ण केंद्रों की बात करें पश्चिम बंगाल में बैल गछिया, सीता रामपुर, रिसड़ा, बर्धमान, रानीगंज, आसनसोल। झारखंड में आप देखेंगे जमशेदपुर, हजारीबाग, धनबाद। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, दादर, सतारा, सोलापुर, नागपुर। गुजरात में बड़ौदा, मोरबी। बिहार में पटना, कहलगांव। राजस्थान में जयपुर। उत्तर प्रदेश में नैनी, रामनगर, बहजोई, बालाबाली, फिरोजाबाद और अन्य स्थान अंबाला हो गया, अमृतसर हो गया, हैदराबाद हो गया, जबलपुर हो गया, बंगलोर हो, हो गया, गुवाहाटी। अभी का अभियांत्रिकी उद्योग में बात करें प्रमुख स्थान है हटिया, दुर्गापुर, विशाखापत्तनम, नैनी, बेंगलुरु, अजमेर और जादवपुर। ठीक है। भारी इंजीनियर निगम लिमिटेड रांची की स्थापना इसमें उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। कब? उन्नीस सौ अंठावन में।
रेल उपकरण उद्योग की बात करें तो चितरंजन, ये पश्चिम बंगाल के रेल के इंजन बनाने का सबसे पुराना कारखाना है। इस कारखाने की स्थापना 26 जनवरी 1950 के दिन चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स के नाम से हुई थी। वर्तमान में वहाँ विद्युत इंजन का निर्माण हो रहा है। डीजल से चलने वाला इंजनों का निर्माण वाराणसी में होता है। रेल इंजन निर्माण का कार्य जमशेदपुर झारखंड में भी होता है। एक कुटीर उद्योग बोर्ड की बात करें तो 1948 में स्थापित हुआ था। केंद्रीय सिल्क बोर्ड उन्नीस सौ उनचास में, अखिल भारतीय हथकरघा बोर्ड 1950 में, अखिल भारतीय खादी ग्राम उद्योग बोर्ड उन्नीस सौ चौवन में, अखिल भारतीय हस्तकरघा बोर्ड उन्नीस सौ तिरपन में, लघु उद्योग बोर्ड उन्नीस सौ चौवन में, केंद्रीय विक्रय संगठन चेन्नई में उन्नीस सौ अंठावन में स्थापित किया गया था। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। रेल डिब्बे के बनाने का प्रमुख केंद्र चेन्नई के समीप पेराम्बूर नामक स्थान पर सन उन्नीस सौ बानवे में स्थापित किया गया था। इसमें उत्पादन की शुरुआत 2 अक्टूबर 1955 में हुई थी और इसके अन्य प्रमुख केंद्र बेंगलुरु तथा कोलकाता है। पंजाब में कपूरथला में इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की स्थापना की गई थी। रायबरेली उत्तर प्रदेश में आप देखें क्या उत्तर प्रदेश और एक मिनट कचरापारा पश्चिम बंगाल में रेलवे कोच फैक्ट्री की नई उत्पादन इकाइयां लगाई गई। केरल के पालाकाड़ में रेल कोच फैक्ट्री लगाया जा रहा है। बिहार में मड़ोदरा में डीजल इंजन व माधीपुरा में विद्युत इंजन कारखाना लगाया जा रहा है। छपरा बिहार में रेल व्हील फैक्ट्री स्थापित की गई। पश्चिम बंगाल के दनकुनी में विद्युत व डीजल इंजन के अवयव अवयव बनाने की दो फैक्ट्री लगाई जा रही हैं। आईआईटी रुड़की में देश के पहले रेलवे इंजन थॉमसन को संरक्षित किया गया है, रखा गया है यहाँ। फिर आप ऊनी वस्त्र उद्योग की बात होती है। भारत में ऊनी वस्त्र की पहली मिल अठारह सौ छिहत्तर में कानपुर में स्थापित की गई थी, परंतु इस उद्योग का वास्तविक विकास 1950 के बाद ही होता है। पंजाब में लुधियाना, जलंधर, धारीवाल, अमृतसर इस उद्योग के प्रमुख केंद्र माने जाते हैं। ऊनी वस्त्र के उद्योग की बात कर रहे हैं, कर्नाटक में बेंगलुरु, मैसूर, पंजाब में अमृतसर, धारीवाल, जम्मू कश्मीर में श्रीनगर, उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर, आगरा, मुजफ्फरनगर, शाहजहांपुर, राजस्थान में जयपुर, भीलवाड़ा, बीकानेर, जोधपुर, ब्रिटेन, यूएसए, कनाडा, जर्मनी आदि भारतीय कालीनों के महत्वपूर्ण आयातक देश रहे हैं। आप लोग पहले आज़ादी के पहले जाइए, आप लोग एक तरह से आप सोचिए, बाहरी देश, हमारे बाहरी लोग जो होते थे, महाराजा राजा हुआ करते थे बाहरी देशों के, वो हमारे यहाँ के कपड़ों को पहना करते थे। चेरू या तिब्बती एंटीलोप का एक विलुप्त प्राय जीव है जिसका शिकार शाहतूत नामक एक के ऊन के लिए होता है, जो वजन में हल्का और अत्यधिक गर्म होता था और सबसे ज्यादा इसकी मांग रहती थी। बिजली के सामान की बात करें तो कोल भोपाल, हरिद्वार, रामचंद्रपुरम, हैदराबाद, तिरुचिरापल्ली और कोलकाता बिजली के सामान बनाने के महत्वपूर्ण केंद्र हैं। क्या है? केंद्र है।
और टेलीफोन उद्योग की बात करें तो बेंगलोर और रूप नारायणपुर टेलीफोन उद्योग के लिए महत्वपूर्ण केंद्र है। रेशम उद्योग की बात करें तो भारत एक ऐसा देश है जहां सहतूती, एरी, तसर, मूंगा सभी चार किस्मों के रेशम का उत्पादन होता है। मूंगा रेशम उत्पादन में भारत को एकाधिकार है, यानी कि भारत के पास ही है। केंद्रीय रेशम अनुसंधान प्रशिक्षण मैसूर और ब्रह्मापुर में देखने को मिलेगा। केंद्रीय ईरी रेशम अनुसंधान ये मेहंदी पाथर मेघालय में देखने को मिलेगा। केंद्रीय टसर अनुसंधान प्रशिक्षण रांची झारखंड में। रेशम के प्रमुख अगर केंद्रों की बात हो तो जम्मू कश्मीर में श्रीनगर, जम्मू, उधमपुर, अनंतनाग और बारामूला, पंजाब में अमृतसर, गुरदासपुर, होशियारपुर और लुधियाना, तमिलनाडु में सलेम, तंजौर, कांचीपुरम, तिरुचिरापल्ली, कोयम्बटूर, पश्चिम बंगाल में मुर्शिदाबाद, वानकुड़ा, हावड़ा, चौबीस परगना, गुजरात में अहमदाबाद, सूरत, भावनगर, पोरबंदर, बिहार में भागलपुर, गया, पटना, कर्नाटक में बेंगलुरु, मैसूर, उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर, वाराणसी, शाहजहांपुर। कर्नाटक देश का इकतालीस परसेंट से अधिक कच्चा रेशम उत्पादन करता है और यहाँ सहतूती मलबरी रेशम बनाया जाता है या देश का छप्पन परसेंट रेशमी धागा बनाया जाता है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिए। रेशम उत्पादन में आंध्र प्रदेश 35 परसेंट दूसरे स्थान पर है। भारत के कुल कपड़ा निर्यात में रेशमी वस्त्रों का योगदान लगभग तीन परसेंट है। गैर सहतूती रेशम मुख्यतः असम, बिहार और मध्य प्रदेश से प्राप्त होता है। भारत चीन के बाद विश्व का दूसरा रेशम उत्पादक देश है, अठारह परसेंट योगदान है। चरम उद्योग आता है। भारत में चरम उद्योग के मुख्य केंद्र कानपुर, आगरा, मुंबई, कोलकाता, पटना, बेंगलुरु हैं। कानपुर चमड़ा उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र है। यहाँ जूते बनाने के लिए प्रसिद्ध है। चमड़ा उद्योग के लिए आप लोगों ने सुना भी होगा। अगर हम लोग भारत में परिवहन क्षेत्र को देखें ना, तो सबसे पहले इसमें सड़क देखिए आप लोग, क्या सड़क क्षेत्र को आप लोग बात करते हैं। भारत में लगभग आप देखें तो अंठावन दशमलव अंठानवे लाख किलोमीटर की सड़क नेटवर्क विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क सड़क नेटवर्क है। विश्व में दूसरे नंबर पर हम लोग हैं, जिसमें राष्ट्रीय राजमार्ग हो गए, राष्ट्रीय राजमार्ग हो गए, राज्य मार्ग हो गए, अन्य सड़कें शामिल हैं। अगर राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें तो इसके निर्माण, प्रबंधन, रखरखाव की जिम्मेदारी भारत सरकार द्वारा निभाई जाती है और इनका नियंत्रण केंद्रीय लोक निर्माण विभाग के द्वारा किया जाता है। यह संपूर्ण देश के सड़कों का कुल लंबाई का आप देखेंगे दो परसेंट है, जो सड़क परिवहन का लगभग आप देखिए चालीस परसेंट या यातायात यातायात संपन्न कराती हैं। और वर्तमान समय में आप देखें तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच चवालीस और इस हाईवे का पुराना नाम एन एच सेवन है। और यह राजमार्ग भारत के उत्तर में श्रीनगर जम्मू कश्मीर से लेकर आप देखेंगे भारत के दक्षिण छोर कन्याकुमारी तमिलनाडु तक जाता है, सबसे लंबा है। और इस राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई आप देखेंगे सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर है। यह राजमार्ग श्रीनगर जम्मू कश्मीर से शुरू होकर पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, कर्नाटक से होकर कन्याकुमारी तमिलनाडु तक जाता है।
और वह सभी राज्यों, सभी, यह सभी राज्य क्रम में दिए गए हैं आपको, जहां से चालू होता है और जहां खत्म होता है। पुराना राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक, संख्या दो को सम्मिलित रूप से आप लोग grand trunk road, GT road के नाम से जानते हैं। जीरो माइल स्टोन ब्रिटिश द्वारा नागपुर में स्थापित किया गया, जिसका प्रयोग सभी दूरियों को मापने के लिए करते हैं। अगर भारत के दस हम लोग प्रमुख सबसे लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें तो इसमें राष्ट्रीय राजमार्ग हो गया, लंबाई हो गई, कहां से कहां तक जाता है। एन एच चवालीस तीन हजार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर है श्रीनगर से कन्याकुमारी तक। एन एच ट्वेंटी सेवन सत्ताईस पैंतीस सौ सात किलोमीटर है पोरबंदर से सिलचर तक। एन एच अड़तालीस से दो हजार आठ सौ सात किलोमीटर है दिल्ली से चेन्नई। एन एच बावन ये आप देखेंगे दो हजार तीन सौ सत्रह किलोमीटर है इसकी लंबाई संगरूर से अंकोला तक। एन एच तीस ये दो हजार चालीस किलोमीटर में है इसकी लंबाई सितारगंज से इब्राहिमपट्टनम तक। और आप देखिए एन एच सिक्स, एन एच छः ये अठारह सौ तिहत्तर किलोमीटर है इसकी लंबाई जोरावाट से सिलिंग तक। एन एच तिरपन सत्रह सौ इक्यासी किलोमीटर है इसकी लंबाई हजीरा हजीरा से पारादीप तक। एन एच सोलह सत्रह सौ ग्यारह मीटर किलोमीटर में इसकी लंबाई पूर्वी तट पश्चिम बंगाल से चेन्नई तक। एन एच छियालीस छियासठ सोलह सौ बाईस किलोमीटर में है और पनवेल से कन्याकुमारी तक। एन एच उन्नीस चौदह सौ पैंतीस किलोमीटर में है दिल्ली से कोलकाता तक। एन एच चवालीस पुराना नाम एन एच वन ए में जवाहर सुरंग स्थित है और यह राजमार्ग जालंधर से जम्मू कश्मीर, जम्मू व श्रीनगर होते हुए उरी तक जाता है। और जम्मू व श्रीनगर को जोड़ने वाली बनिहाल दर्रे में ही आपको जवाहर सुरंग देखने को मिलेगा। जम्मू और जम्मू एवं श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच चवालीस में स्थित नौ दशमलव दो किलोमीटर लंबी चेनानी नासरी सुरंग देश की सबसे लंबी सड़क सुरंग है। यह एशिया की सबसे लंबी द्विदिशात्मक राजमार्ग सुरंग है। यह सुरंग जम्मू व कश्मीर के ऊधमपुर जिले में स्थित चेनानी को रामबन जिले में स्थित नासरी से जोड़ती है। और इस सुरंग के बन जाने से जम्मू और श्रीनगर के बीच की यात्रा में लगने वाला समय दो घंटे तक कम हो गया। और आप सोचिए आज के समय में दो घंटा कितना टाइम होता है। तो ये भी जिन्हें, जिनके पास टाइम नहीं होता है उनके लिए फ़ायदेमंद है, और बाकी जो जिनके पास टाइम है उनके लिए तो समझ रहे हैं कुछ भी है। भारत के सब, भारत का सबसे लंबा केबल सेतु गुजरात राज्य की, ये गुजरात राज्य के मरो मरो भरूच जिले में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? भरूच जिले में देखने को मिलेगा। समझ रहे हैं? भरूच सुने हो आप लोग के नहीं सुने हो? ये गुजरात के भरूच जिले में देखने को मिलेगा।
और नर्मदा नदी पर है, जिसका निर्माण राष्ट्रीय राजमार्ग आठ के अहमदाबाद मुंबई खंड पर यातायात को सुगम बनाने हेतु किया गया है। और भारत का सबसे छोटा तो एन एच एक सौ अठारह, एन एच पाँच सौ अड़तालीस लंबाई पाँच किलोमीटर है, यह झारखंड एवं महाराष्ट्र में है। और पुराना राष्ट्रीय राजमार्ग पंद्रह ये राजस्थान राजस्थान के मरुस्थल से आप देखें होकर जो गुजरता है, इसको जोड़े, इससे जुड़े शहरों की अगर क्रम देखें तो पठानकोट, अमृतसर, भटिंडा, गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर और समाखी याली है। ठीक है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के अंतर्गत 5846 किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को जोड़ता है। ये जरूर याद रखिएगा, दिल्ली इसमें शामिल है, मुंबई शामिल है, चेन्नई और कोलकाता। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास कार्यक्रम के अंतर्गत बनने वाला उत्तर दक्षिण गलियारा से श्रीनगर को कन्याकुमारी से और पूर्व पश्चिम गलियारा में आप देखेंगे सिलचर को पोरबंदर से जोड़ा जाता है। इसकी कुल लंबाई 7522 किलोमीटर है। ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा। और भारतमाला परियोजना भी आप लोगों ने सुना होगा। इस परियोजना की उद्घोषणा केंद्रीय सड़क व राज्य राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने ये 25 अक्टूबर 2017 को की थी। इस परियोजना के तहत लगभग 26,000 किलोमीटर लंबे आर्थिक गलियारे का विकास किया गया और इस योजना की मुख्य प्राथमिकता राष्ट्रीय गलियारे की दक्षता में सुधार, नए आर्थिक गलियारों का विकास, अंतर गलियारा और फीडर मार्गों का विकास, तटीय एवं बंदरगाह संपर्क सड़कों का विकास, नए एक्सप्रेस का निर्माण। सेतु समुद्र सेतु भारतम के बारे में सुना होगा। इस योजना के तहत आप देखें राष्ट्रीय राजमार्गों पर लेवन क्रॉसिंग के स्थान पर R O B R U B बनाना है। चार धाम महामार्ग विकास परियोजना में सुने होंगे। यह योजना उत्तराखंड में स्थित चार प्रसिद्ध धाम गंगोत्री हो गया, यमुनोत्री हो गया, केदारनाथ, बद्रीनाथ यात्रा को सुगम बनाने के लिए इनके संपर्क में मार्ग के विकास के विकास के लिए है एक तरह से। इसके तहत दो लेन वाले लेन वाली आठ सौ नवासी किलोमीटर सड़क बना गई है। राजमार्ग आता है फिर इसका निर्माण रख रखाव जिम्मेदारी राज्य सरकार की होती है। राजमार्गों के लंबाई अगर वर्तमान में देखें तो एक लाख छप्पन हजार आठ छः सौ चौरानवे किलोमीटर है। ठीक है, तो ये बढ़ती रहती है, नए आंकड़े आप लोग देखा करिएगा। राज्यों में सड़क मार्ग की लंबाई में प्रथम स्थान महाराष्ट्र का आता है। सड़क निर्माण क्षेत्र में निजी भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने बनाओ चलाओ हस्तांतरण करो बी ओ आई की नीति अपनाई। माल परिवहन का लगभग पैंसठ परसेंट और यात्री परिवहन का अस्सी परसेंट सड़कों से ही होता है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना भी सुने होंगे। इसके अंतर्गत आप देखेंगे 500 आबादी के बने सभी गांवों को बारहमासी सड़कों से जोड़ना होता है। और विश्व का सबसे ऊंचा अगर सड़क मार्ग लेह श्रीनगर मार्ग में है, जो काराकोरम दर्रे को पार करता है, और इसकी ऊंचाई अगर आप देखें तो 3450 मीटर है। ये दो हज़ार ये कब? 2008 में।
कब? 2006 में इसे राष्ट्रीय राजमार्ग one D N H one D घोषित किया गया था। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा 2006 में। भारत का सड़क जाल अगर देखें 2021 के अनुसार तो इसमें राष्ट्रीय राजमार्ग एक लाख चौंतीस हजार तीन सौ अस्सी और सड़क लंबाई का प्रतिशत दो परसेंट। राज्य मार्गों में आप देखें तो एक लाख चौवन हजार आठ सौ चौदह किलोमीटर तीन परसेंट। अन्य सड़कों में आप देखेंगे तो छप्पन लाख आठ हजार चार सौ सतहत्तर किलोमीटर, ये पंचानवे परसेंट है। भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क वाला देश है और सीमावर्ती सड़कों का निर्माण और प्रबंधन सीमा सड़क विकास के द्वारा किया जाता है। ये आप देखते हैं ना कि जो देशों के पास से जो सीमा, जैसे मान लीजिए कि चाइना के पास कोई हम लोग सड़क बना रहे हैं अपने क्षेत्र में, तो सीमा सड़क विकास बोर्ड द्वारा किया जाता है। और सीमा सड़क अगर संगठन की बात करें तो इसकी स्थापना 1960 में की गई थी। कब? 1960 में। और अपने गठन को के समय से लेकर मार्च दो हज़ार, दो हज़ार एक तक संगठन ने उनतीस हज़ार एक सौ उनतालीस किलोमीटर लंबी सड़कों का निर्माण किया व चौंतीस हज़ार तीन सौ छः किलोमीटर लंबी सड़कों को पक्का करने का कार्य किया। यह संगठन कुल मिलाकर सत्रह हज़ार चार सौ पैंतीस किलोमीटर लंबी सड़कों का रखरखाव करता है। सीमा सड़क संगठन की बात करें, ठीक है, तो ये भी या, याद रख सकते हैं इसमें। एशिया का सबसे बड़ा रोप रोपवे रज्जू मार्ग गढ़वाल में जोशीमठ एवं ओली को जोड़ता है। इसकी लंबाई 500 मीटर है। भारत ने पूर्वी लद्दाख के उमलिंग लिंगला पास में दुनिया की सबसे ऊंची सड़क बनाने की कामयाबी हासिल की है, जिसकी ऊंचाई अगर समुद्र तल से देखें तो 19,300 फीट पर है। अब तक का दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का रिकॉर्ड बोल, बोलीविया के पास है। यहाँ उत्तोरुंसो ज्वालामुखी के पास स्थित सड़क समुद्र तल से आप देखेंगे अठारह हजार नौ सौ नौ सौ तिरपन किलो फीट की ऊंचाई पर था। अब भारत के पास आ चुका है ये रिकॉर्ड। रेल परिवहन की बात करें तो भारतीय रेल एशिया की दूसरी सबसे बड़ी नेटवर्क है और एकल सरकारी स्वामित्व वाली विश्व की चौथी सबसे बड़ी नेटवर्क है। पहले तीन स्थानों पर क्रमशः यूएसए, चीन और रूस हैं। भारत रेल में रेल विश्व का सबसे बड़ा नियोक्ता है। भारत में सर्वप्रथम रेल व्यवस्था की अगर शुरुआत की बात करें तो अप्रैल अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच 34 किलोमीटर के बीच प्रारंभ हुई थी। ठीक है, इस डेट को याद रखिए, कई बार ये पूछा जा चुका है। देश में तीन प्रकार की लाइनें होती हैं। एक पटरियों की चौड़ाई हो गई, बड़ी लाइन, इसकी चौड़ाई की बात करें तो एक दशमलव छः सौ छिहत्तर मीटर, मीटर गैरेज की बात करें तो एक दशमलव जीरो जीरो मीटर, नैरो गैरेज की बात करें तो जीरो दशमलव छः एक जीरो मीटर। तो इन्हें भी याद रखिए। विश्व के सबसे पहली रेलगाड़ी 1825 में स्टॉकटन और डार्लिंगटन के बीच चली थी। इसके बाद 1830 में लिवरपूल और मैनचेस्टर के आप, आपस में रेल मार्ग से जोड़ दिया गया था। और भारतीय RAILWAY बोर्ड की स्थापना मार्च 1905 में की गई थी।
रेल वित्त, रेल वित्त को 1924-25 के बाद एटवर्थ कमेटी की सिफारिश पर सामान्य राजस्व से अलग कर दिया गया था। भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण 1950 में हुआ था। 2017 में आपने देखा होगा रेल बजट को केंद्रीय बजट में मिला दिया गया। भारतीय रेल प्रशासन द्वारा प्रबंध की जिम्मेदारी RAILWAY बोर्ड, RAILWAY को 18 मंडलों जो कि पहले 9 थे, 73 डिवीजनों में बांटा गया है। प्रत्येक मंडल का प्रधान महाप्रबंधक होता है। ठीक है, इसमें अगर भारत की रेल मंडल और उनके मुख्यालय अगर आप लोग देखें तो याद रखें तो काफ़ी अच्छा होगा आपके लिए। तो ये रेल मंडल हो गए, इनके मुख्यालय हो गए। ठीक है, तो उत्तरी उत्तर रेल RAILWAY नई दिल्ली इसका मुख्यालय है, दक्षिण RAILWAY चेन्नई है, मध्य RAILWAY मुंबई है, दक्षिण पूर्व RAILWAY कोलकाता है, उत्तर पूर्वी सी RAILWAY ये मालेगांव है, उत्तर मध्य RAILWAY इलाहाबाद, दक्षिण पश्चिम RAILWAY हुबली, पूर्वी तट RAILWAY भुवनेश्वर, पश्चिमी RAILWAY चर्च गेट मुंबई, पूर्व RAILWAY कोलकाता, दक्षिण मध्य RAILWAY सिकंदराबाद, पूर्वोत्तर RAILWAY गोरखपुर, पूर्व मध्य RAILWAY हाजीपुर, पश्चिम मध्य RAILWAY जबलपुर, उत्तर पश्चिम RAILWAY जयपुर, दक्षिण पूर्व मध्य railway Bilaspur, Kolkata metro railway Kolkata, दक्षिण तट RAILWAY ये विशाखापट्टनम में। रेल मंत्री पीयूष गोयल द्वारा 27 फरवरी 2019 को भारतीय रेल रेल के 18वें मंडल के रूप में दक्षिण तटीय RAILWAY को का सृजन की घोषणा की गई थी। और इस मंडल में दक्षिण मध्य RAILWAY के 3 डिवीजन गुंटकल, गुंटूर और विजयवाड़ा शामिल किए गए। फलस्वरूप सिकंदराबाद स्थित दक्षिण पश्चिम RAILWAY अब केवल सिकंदराबाद, हैदराबाद और नांदेड़ डिवीजन ही बचा हुआ है। देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी की बात करें तो ये विवेक एक्सप्रेस है और नवंबर 2011 से जो डिब्रूगढ़ असम से कन्याकुमारी तमिलनाडु तक जाती। इस दौरान यह 4286 किलोमीटर की दूरी तय करती है। और इससे पूर्व हिमसागर एक्सप्रेस जो जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक 3726 किलोमीटर जाती थी, सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी थी पहले। नई दिल्ली के हजरत निजामुद्दीन व आगरा कैंट स्टेशन के बीच 5 अप्रैल 2016 से चलाई गई गतिमान एक्सप्रेस देश में सर्वाधिक गति से चलने वाली देश रेलगाड़ी है। यह दोनों दोनों रेलवे स्टेशन बीच की दूरी सौ मिनट में तय कर लेती है और 160 किलोमीटर प्रति घंटा तक की गति प्राप्त करती है। और इस रेल गाड़ी में एयर होस्टेस की तर्ज पर रेल परिचारिकाओं की तैनाती सभी कोचों में की गई। इससे इससे इसके पहले सबसे तेज रफ्तार वाली रेलगाड़ी दिल्ली भोपाल शताब्दी एक्सप्रेस थी। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए, मुझे लगता है कि RAILWAY के बारे में भी। विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग अगर आपसे पूछे तो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है, जो लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टोक तक 9438 किलोमीटर लंबा है। भारत 2021 के अनुसार भारतीय रेलमार्ग की लंबाई सड़सठ हजार चार सौ पंद्रह किलोमीटर है। मार्च 2019 के अंत तक भारत के कुल रेल मार्ग के लगभग पचास दशमलव इक्यानवे यानी कि चौंतीस हजार तीन सौ उनतालीस किलोमीटर भाग का विद्युतीकरण किया जा चुका है, विद्युत से चलने लगी है। भारत में पहली विद्युत ट्रेन बॉम्बे बीटी और कुर्ला हार्बर के बीच 3 फरवरी 1925 में चली थी। बिजली से चलने वाली प्रथम सवारी गाड़ी डेकन क्वीन थी जो बंबई और पुणे के मध्य चली थी, 1 जून 1930 की बात है। कार्य कार्यरत विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन फेरी क्वीन है। 1 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को पहली राजधानी एक्सप्रेस रेलगाड़ी नई दिल्ली से हावड़ा के बीच चली थी। भारत पाकिस्तान के बीच चलने वाली समझौता एक्सप्रेस लाहौर अटारी के मध्य और थार एक्सप्रेस मुना बाओ बाड़मेर खोखरा पार सिंध के मध्य चल, चलती है। 14 अप्रैल 2018 को मैत्री एक्सप्रेस चित्तपुर ढाका के बीच चलाई गई थी। 1 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को रेलगाड़ी बीमा योजना लागू की गई थी, 1 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। कोंकण RAILWAY महाराष्ट्र के रोहा से प्रारंभ होकर गोवा के मड़गांव तक जाती है। इसकी ट्रैक की लंबाई 741 किलोमीटर है। इस रेल मार्ग पर पहली बार रेल परिचालन 26 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे में को हुआ था। इस रेल मार्ग से लाभान्वित होने वाला राज्य महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल है। भारत लो, भारत लोग और अर्थव्यवस्था पेज इसमें आप देखेंगे को कोंकण रेल की लंबाई 760 बताई गई। यह रेल मार्ग 146 नदियों व धाराओं व 200 पुलों और इक्यानवे सुरंगों को पार करता है। इस मार्ग पर सबसे लंबी सुरंग की लंबाई 6.5 किलोमीटर है। इस उद्यम में कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र राज्य भागीदार हैं। कोलकाता मेट्रो सबसे ज़्यादा पहले, सबसे पहले मेट्रो आपकी कोलकाता में ही चली थी। उन्नीस सौ बहत्तर में बनी यह योजना 1975 से अमल में आई और दमदम से टॉलीगंज तक इस भूमिगत रेलगाड़ी की कुल लंबाई सोलह दशमलव पैंतालीस kilometre. Kolkata metro railway rail की शुरुआत आप देखेंगे तो 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी, उन्नीस सौ चौरासी को हुई। अगर हम लोग दिल्ली, दिल्ली मेट्रो रेल की बात करें तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यह परियोजना जापान व कोरिया की कंपनियों के सहयोग से बनाई गई है और इसके अंतर्गत सबसे पहले रेल सेवा 25 दिसंबर 2002 को तीस हजारी से शाह शाहदरा के बीच चल, चलाई गई थी। वहीं अगर हम लोग बेंगलुरु मेट्रो की बात करें तो इसकी शुरुआत 20 अक्टूबर 2011 से नम्मा मेट्रो के नाम से शुरू हुई थी। इसके ढांचागत सुविधाओं का विकास जापान के सहयोग से किया गया था। और मुंबई मेट्रो रेल की बात करें तो इसकी शुरुआत आप देखें 8 जून 2014 को हुई थी। मुंबई में मोनोरेल, स्वतंत्र भारत में मोनोरेल सर्वप्रथम मुंबई में संचालित की गई थी, जहां इसका शुभारंभ महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चौहान ने एक फरवरी पृथ्वीराज चौहान ने एक फरवरी 2014 को किया था। संपूर्ण परियोजना शुरू होने पर विश्व में दूसरी सर्वाधिक दूरी वाली में मोनो रेल परियोजना हो जाएगी। इस संबंध में जापान का 23.8 किलोमीटर लंबा ओसाका मोनोरेल कॉरिडोर सबसे लंबा है। 16.9 किलोमीटर लंबे टोक्यो कॉरिडोर का वर्तमान में दूसरा स्थान आता है और इसका जब काम पूरा हो जाएगा तो दूसरे नंबर पर ये जाएगी। अमेरिका, चीन, जापान, जर्मनी, मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया के पश्चात भारत विश्व में सातवां देश हो गया जिस जहां सार्वजनिक परिवहन के साधन के रूप में मोनोरेल की शुरुआत सुविधा उपलब्ध हो गई है। जयपुर, चेन्नई, लखनऊ में भी मेट्रो रेल की शुरू सेवा शुरू हो गई है। चंडीगढ़, भोपाल, गुवाहाटी, पुणे आदि शहरों में भी मेट्रो रेल निर्माणाधीन है, यानी कि निर्माण चल रहा है। विश्व की पहली मेट्रो रेल लंदन में चली थी, जिसकी शुरुआत आप देखेंगे 10 मई उन्नीस में हुई थी। यह विश्व की दूसरी सबसे लंबी मेट्रो ट्रेन है, इसकी लंबाई 402 किलोमीटर है। चीन की शंघाई मेट्रो विश्व की सबसे लंबी मेट्रो ट्रेन है, इसकी कुल लंबाई देखेंगे तो 434 किलोमीटर है। रेल इंजन निर्माण के कारखाने चितरंजन, वाराणसी और भोपाल में स्थित हैं। सवारी डिब्बा का निर्माण पेरम्बूर, कपूरथला, कोलकाता, बेंगलुरु में किया जाता है। रेल इंजन बनाने का नया कारखाना मधेपुर, इलेक्ट्रॉनिक इंजन और मडोरा डीजल इंजन बिहार में है। पहिया बनाने का कारखाना छपरा बिहार और RAILWAY coach factory Raebareli Uttar Pradesh में स्थापित किया गया। भारत का प्रथम RAILWAY विश्वविद्यालय बड़ौदा गुजरात में है, ये भी याद रखिएगा। अमृतसर दिल्ली अमृतसर दिल्ली शान ए पंजाब एक्सप्रेस सीसीटीवी कैमरों से युक्त पहली रेलगाड़ी है और इसका उद्घाटन रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने 8 अप्रैल 2016 को नई दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया था। नई दिल्ली हावड़ा राजधानी एक्सप्रेस वाईफाई सुविधा वाली भारत की पहली ट्रेन है, ये भी याद रखिएगा। वाईफाई आप समझ रहे हैं, बिना नेट के आप लोग समझिए क्या हाल है। गरीबों की लंबी दूरी यात गरीबों को की लंबी दूरी यात्राएं सुगम बनाने के लिए अनारक्षित कोचों वाली देश की पहली अंत्योदय एक्सप्रेस रेलगाड़ी केरल के एर्नाकुलम से हावड़ा के बीच चलाई गई, 27 फरवरी 2017 की बात है। अगरतला अखौरा रेलमार्ग पूरा हो जाने से कोलकाता से अगरतला के बीच के रेलमार्ग की दूरी 1650 किलोमीटर से घटकर 560 किलोमीटर रह गई और इस अंतर्राष्ट्रीय रेल मार्ग का अधिकांश भाग, भाग बांग्लादेश में है, तो आप समझ सकते हैं। यूनेस्को यूनेस्को द्वारा भारत के चार भारतीय रेल मार्गों को विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया। एक तो दार्जिलिंग हिमालय RAILWAY, उपनाम है इसका toy train, Chhatrapati Shivaji terminal, Nilgiri mountain railway, उपनाम blue mountain train, कालका शिमला RAILWAY, उपनाम है इसका टॉय ट्रेन। भारतीय RAILWAY द्वारा 5 अगस्त 2016 को प्रथम बार रेल गीत हमें प्यार और भारतीय रेल से ये अपनाया गया था। तीन मिनट के इस गीत को सत्य प्रकाश ने लिखा था और श्रावण के संगीत निर्देशन में उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति ने गाया था। महात्मा गांधी ने कहा था कि भारतीय RAILWAY ने विविध संस्कृति के लोगों को एक साथ लाकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया। आप सोचिए, एक जगह से दूसरे जगह लोग गए, मिले जुले। फिर आप देखिए वायुसेना आती, वायु परिवहन आता है। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत 1911 में हुई थी, जब इलाहाबाद से नैनी के बीच विश्व की सर्वप्रथम विमान डाक सेवा परिवहन किया गया था। 1933 में इंडियन नेशनल एयरवेज की स्थापना हुई और उन्नीस सौ तिरपन में सभी वैमानिक कंपनियों का राष्ट्रीयकरण करके उन्हें दो नवनीकृत निगम बना दिए गए थे। एक भारतीय विमान निगम था, एक एयर इंडिया था। एयर इंडिया के का मुख्यालय नई दिल्ली में, निगमित कार्यक्रम कार्यालय इसका मुंबई में, शुभंकर है इसका महाराजा, प्रतीक चिन्ह है उड़ते हुए हंस में नारंगी रंग का कोणार्क चक। भारतीय विमान निगम की देश के आंतरिक भागों के आंतरिक अतिरिक्त समीपवर्ती देश नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, मालदीव, म्यांमार, अफगानिस्तान को सेवाएं उपलब्ध कराता है और एयर इंडिया विदेशों के लिए सेवाएं उपलब्ध कराता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और 1981 में देश में घरेलू उड़ान के लिए वायुदूत नामक तीसरे निगम की स्थापना की गई थी, जिसके जिसका बाद में भारतीय विमान निगम में विलय हो गया। 24 अगस्त 2007 को सार्वजनिक क्षेत्र की विमानन कंपनियां एयर इंडिया और भारत विमान विमानन विमान निगम इंडिया एयरलाइंस का विलय हो गया और ये दोनों कंपनियां अब National Aviation Company of India Limited के नाम से कार्यरत हो और कंपनी का ब्रांड नाम है एयर इंडिया। क्या है? एयर इंडिया, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है। और पवन हंस लिमिटेड, इसकी स्थापना अक्टूबर 1985 में हुई थी। इसका इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य तेल क्षेत्र को तेल की खोज के लिए हेलीकॉप्टर सेवाएं उपलब्ध कराना है। इसका पंजीकृत कार्यालय नई दिल्ली में है। यह हेलीकॉप्टर सेवाएं प्रदान करने वाली एशिया की सबसे बड़ी कंपनियों में शामिल है। वर्तमान में 2020 के में इसके 43 हेलीकॉप्टर का बेड़ा है इसके पास। अब तो बढ़ के और बढ़ गया होगा। पवन हंस हर वर्ष मई, जून, सितंबर, अक्टूबर में यात्रा के दौरान फटा फाटा से केदारनाथ तक हेलीकॉप्टर सेवाएं उपलब्ध कराती है। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी की स्थापना देश में कॉमर्शियल पायलटों के उड़ान और ग्राउंड प्रशिक्षण के स्तर पर सुधार के लिए रायबरेली उत्तर प्रदेश के फुर्सतगंज में की गई। राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय की स्थापना भी फुर्सतगंज में ही है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का गठन 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था। प्राधिकरण देश में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे, घरेलू हवाई अड्डे, नागरिक विमान टर्मिनलों का प्रबंधन करती है। ये देश के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, जैसे इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नई दिल्ली में, छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई में, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता में, अन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा चेन्नई में, बाबा साहब अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नागपुर में, सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद में, गोपीनाथ बारडोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गुवाहाटी में, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में, श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमृतसर में, त्रिवेंद्रम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा तिरुवनंतपुरम में, कालीकट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोझिकोड में, शेख अल आलम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा श्रीनगर में, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हैदराबाद में, कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोची में, और कोची में वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पोर्ट ब्लेयर में, दाबोलिम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गोवा में, कैंप गोड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलोर में, बंगलौर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बंगलोर में, देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर में, जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जयपुर में, कोयम्बटूर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोयम्बटूर में, तिरुचिल्ला तिरुचिरापल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा तिरुचिरापल्ली में, लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनारस में। नगर विमानन मंत्रालय ने मार्च 2020 में आवश्यक वस्तुओं आपूर्ति के में तेजी को सुनिश्चित करने के लिए जीवन रेखा उड़ान सेवा शुरू की थी। इसके तहत देश के सभी भागों तक व्यक्ति संरक्षात्मक साधन पीपीई और दवाओं इत्यादि की आपूर्ति हो सके। फिर आपका जल परिवहन आ जाता है। जल से भी आजकल आप देख रहे हैं यातायात हो रहा है, सामान एक जगह से दूसरी जगह भेजा रहा है। केंद्रीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। इसका मुख्यालय कोलकाता में देखने को मिलेगा। देश के जलमार्गों को दो भागों में बांटा गया, एक तो आंतरिक जलमार्ग, यह परिवहन नदियों, नहरों और झीलों के द्वारा होता है। देश में जहाजों के जरिए होने वाले कुल माल ढुलाई के केवल एक प्रतिशत ही ढुलाई अंतर्देशीय जलमार्गों से होता है। राष्ट्रीय जलमार्ग अधिनियम 2016 के तहत 111 अंतर्देशीय जलमार्गों को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है। हल्दिया से इलाहाबाद तक जलमार्ग को 22 अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी को राष्ट्रीय जलमार्ग एक घोषित किया गया था। और बड़ा देखिए सस्ता पड़ता है इससे, अगर आप लोग एक माल एक जगह से दूसरी जगह भेज रहे हैं तो सस्ता पड़ता है, सबसे सस्ता। समुद्री जलमार्ग की बात करें तो भारत की लगभग पाँच सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर लंबी समुद्री रेखा है। यह मुख्य भूमि के पश्चिमी और पूर्वी भागों में फैली है। यह देश के व्यापार के लिए एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। भारत में बारह बड़े और लगभग दो सौ छोटे पतन है। देश के व्यापार की कुल मात्रा का पंचानवे परसेंट, मूल्य की दृष्टि से अड़सठ परसेंट का व्यापार समुद्री मार्ग से होता है। ये इन्हें याद रखिए जरूर, राष्ट्रीय जलमार्ग को। एन डब्ल्यू फर्स्ट इलाहाबाद से हल्दिया तक सोलह सौ बीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। एन एल एन डब्ल्यू टू ये सादिया सादिया से धुबरी पट्टी आठ सौ इक्यानवे। एन डब्ल्यू तीन कोल्लम से कोट्टापुरम दो सौ पाँच किलोमीटर और एन डब्ल्यू चार ये काकीनाडा से मरक्कानम दस सौ पंचानवे किलोमीटर और एन डब्ल्यू पाँच तलचर से धमरा छः सौ तेईस किलोमीटर और एन एच सिक्स लखीपुर से भंगा ये आप देखेंगे एक सौ इक्कीस किलोमीटर है, प्रस्तावित है। देश का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई है। बड़े बंदरगाहों का नियंत्रण केंद्र सरकार करती है, जबकि छोटे बंदरगाह संविधान की समवर्ती सूची में शामिल है, जिनका प्रबंधन संबंधित राज्य सरकार करती है। समवर्ती सूची कहने का मतलब है कि अगर नियम कानून बनाना है किसी उस सब्जेक्ट पर तो राज्य सरकार भी बना सकती है, केंद्र सरकार भी बना सकती है। लेकिन याद रखिए अगर केंद्र सरकार और राज्य सरकार के कानून में टकराव होता है तो शक्तिशाली केंद्र का कानून होगा, ठीक है। देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह विशाखापट्टनम है। यह भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। यह डॉल्फिन डॉल्फिन नौ चट्टान पीछे है।
गुजरात स्थित कांडला एक ज्वारीय बंदरगाह है। यह मुफ्त व्यापार क्षेत्र वाला बंदरगाह है। भारत के प्रमुख बड़े बंदरगाहों की बात करें तो नाम हो गया राज्य केंद्र शासित प्रदेश और नदी खाड़ी का समुद्र। कोलकाता पश्चिम बंगाल हुगली नदी, मुंबई महाराष्ट्र अरब सागर, चेन्नई तमिलनाडु बंगाल की खाड़ी, कोची केरल अरब सागर, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश बंगाल की खाड़ी, पारादीप उड़ीसा बंगाल की खाड़ी, तूतीकोरिन तमिलनाडु बंगाल की खाड़ी, मोरमुगाओ गोवा अरब सागर, कांडला गुजरात अरब सागर, न्यू मंगलोर कर्नाटक अरब सागर, न्हावा सेवा महाराष्ट्र अरब सागर, जीएल नेहरू, एन्नौर तमिलनाडु बंगाल की खाड़ी। नगर नगर विमानन मंत्रालय ने मार्च 2020 में आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति में तेजी को सुनिश्चित करने के लिए जीवन रेखा उड़ान सेवा शुरू की थी। इसके तहत देश के सभी भागों तक व्यक्ति, ये बता चुका हूं पहले भी। तूतीकोरिन, कांडला और इन्नौर बंदरगाह का नया नाम क्रमशः है वी ओ चिदम्बरम, चिदम्बरनार, दीनदयाल और कामराज। ठीक है, कोलकाता नदीय प्रकार का बंदरगाह है। इसमें दो गोदी गोदी प्रणालियां, हुगली नदी के पश्चिम किनारे पर हल्दिया गोदी परिचय और पूर्वी किनारे पर कोलकाता गोदी प्रणाली है। चेन्नई पतन हर मौसम में कार्य करने वाला एक कृत्रिम बंदरगाह है। भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह है। इसकी स्थापना 1875 में की गई थी। सेतु समुद्रम शिप कनाड कनाल प्रोजेक्ट से चेन्नई और तूतीकोरिन के बीच 434 समुद्री मील दूरी कम होने की संभावना है। कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। इसका मुख्यालय कोची केरल में है। यह देश का जहाज निर्माण और मरम्मत का सबसे बड़ा क्षमता वाला शिपयार्ड है। दक्षिण पश्चिमी तट पर स्थित कोची पूर्व पश्चिम समुद्री व्यापार के चौराहे पर नेता की स्थिति में है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। मैं बोलो क्या क्या याद रखें। मोरमुगाओ एक प्राकृतिक पतन है जो ब्रेक वाटर और मोल से घिरा है। इसके इसमें 14.4 मीटर गहराई वाला एक ड्राफ्ट चैनल है जो बड़े स्रोत को आने जाने में मदद करता है। विश्व के जहाज पुनरावर्तन उद्योग में भारत की हिस्सेदारी 25 से 30 परसेंट है। जहाज पुनरावर्तन मुख्य मुख्य रूप से गुजरात के अलांग सोसिया में किया जाता है और अलांग सोसिया विश्व का सबसे बड़ा जहाज पुनरावर्तन कारखाना है। इसे फरवरी उन्नीस सौ तिरासी में शुरू किया गया था। दाहेज गुजरात देश का प्रथम बंदरगाह है जो रसायनों रसायनों के निपटान हेतु स्थापित किया गया है, इसलिए इसे रसायन बंदरगाह के नाम से भी आप लोग जानते हैं। अब हम लोग ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जिससे आपकी हर परीक्षा में दो तीन क्वेश्चंस आते रहते हैं, और मैं जनगणना की बात कर रहा हूं। देखिए, आप लोग उससे कई बार बोल चुका हूं मैं कि जिस भी परीक्षा की तैयारी आप लोग शुरू करते हैं तो उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर जरूर उठा के देख लिया करिएगा, समझ रहे हैं आप लोग। और अभी तक आप देखिए 2011 की जनगणना के आंकड़े हमारे लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि कोरोना महामारी के कारण 2021 की जनगणना अभी हो नहीं पाई है, समझ रहे हैं आप लोग। और 2021 के जब आ जाएंगे तो आप देखिए 2011 से फिर भी का क्वेश्चन आ ही जाता है।
तो भारतीय संविधान का अगर आप लोग अनु भारतीय संविधान की धारा 246 देखें तो ये कहता है कि अनुसार देश की जनगणना कराने का दायित्व संघ सरकार को सौंपा गया है और यह संविधान की सातवीं अनुसूची क्रम संख्या उनहत्तर पर अंकित किया गया है। तो इनको जरूर याद रखिएगा। जनगणना संगठन केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन कार्यरत है और जिसका उच्चतम अधिकारी भारत का महा महापंजीयक और जनगणना आयुक्त होता है। यह देश भर में जनगणना संबंधी कार्यों को निर्देशित करता है और जनगणना के आंकड़ों को जारी करता है। वर्तमान में भारत के महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त डॉक्टर सी चंद्रमौली हैं और इन, इन इनसे पूर्व इस पद पर देवेंद्र कुमार सीकरी रहे हैं 2004 से लेकर 2009 तक, और ये बदलते रहते हैं। तो मेरा मानना है कि जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस समय आप लोग जरूर एक सर्च करके देख लिया करिएगा, ठीक है। 2011 की अगर जनगणना देखें तो यानी पंद्रहवीं जनगणना है, और स्वतंत्र भारत की देखें तो ये सातवीं जनगणना थी। इसकी शुरुआत की शुरुआत महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त के द्वारा 1 अप्रैल 2010 से शुरू हुई थी। सितंबर 2010 में को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जाति आधारित जनगणना 1931 के बाद पहली बार की स्वीकृति प्रदान की थी, और जो अलग से जून 2011 से लेकर सितंबर 2020 2011 के बीच संपन्न हुई थी। जनगणना 2011 का शुभंकर प्रगणिका शिक्षिका थी। इसका आदर्श वाक्य था हमारी जनगणना हमारा भविष्य, तो ये भी याद रखिएगा। देखिए, भारत में अगर जनगणना के इतिहास की बात करें तो जनगणना की शुरुआत होती है अठारह सौ बहत्तर में, जब लॉर्ड मेयो का हमारे हमारे यहाँ कार्यकाल था। और भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत की बात करें तो अठारह सौ इक्यासी में होती है। इस समय लॉर्ड रिपन था। और अठारह सौ इक्यासी में जनगणना आयुक्त डब्ल्यू डब्ल्यू पिलोडन थे। वहीं स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। और इस समय जनगणना आयुक्त कौन थे? आर ए गोपाला स्वामी। उन्नीस सौ उनचास से इक्यावन के बीच की बात है, तिरपन के बीच की बात है। आधुनिक विश्व में सर्वप्रथम व्यवस्थित रूप से जनगणना कराने का श्रेय स्वीडन को जाता है, जहां सत्रह सौ उनचास में पहली बार जनगणना कराई गई थी। और दशकीय जनगणना की शुरुआत सत्रह सौ नब्बे में से अमेरिका में हुई थी और अठारह सौ एक में इंग्लैंड में जनगणना प्रारंभ हुई। ये कुछ परिभाषाएं हैं प्रमुख, इन्हें भी याद रखिएगा। जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या घनत्व का तात्पर्य प्रति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवासित औसत जनसंख्या से है। यानी कि कहने का मतलब जनसंख्या घनत्व का मतलब यही होता है कि प्रति वर्ग किलोमीटर में जो निवास कर रहे हैं लोग, उन्हीं की संख्या को एक तरह से बात करते हैं। जनसंख्या घनत्व में कुल जनसंख्या हो गई और कुल क्षेत्रफल का, जैसे मान लीजिए किसी राज्य की आप देखिए कि जनसंख्या कितनी है, मान लीजिए कि एमपी की ले लीजिए, मध्य प्रदेश की ले लीजिए, सात करोड़ सात कितना, सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ के करीब है, ठीक है। तो इसमें आप लोग कुल क्षेत्रफल का वहां के भाग दे दीजिए तो आपका जनसंख्या घनत्व निकल आएगा। लिंगानुपात की बात करें तो प्रति एक हजार पुरुषों की तुलना में स्त्रियों की संख्या को लिंगानुपात कहते हैं। यानी कि कहने का मतलब सीधा सा ये मतलब है कि एक हजार पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं उसी को लिंगानुपात कह देते हैं। लिंगानुपात अगर आपको निकालना है तो स्त्रियों की संख्या और बटे पुरुषों की संख्या इंटू एक हजार। अगर शिशु लिंगानुपात की बात करें यानी कि जीरो से छह वर्ष की, तो जनसंख्या में जीरो से छह आयु समूह में प्रति एक हजार पुरुषों की तुलना में उसी आयु समूह में स्त्रियों की संख्या को शिशु लिंगानुपात कहते हैं। अगर शिशु लिंगानुपात निकालना है तो जीरो से छह वर्ष, तो बालिकाओं की संख्या जीरो से छह और बालकों की संख्या जीरो से छह और इंटू आप लोगों को कितना कर देना है एक हजार, ठीक है। इस तरह से निकाल सकते हैं। साक्षरता दर, दर की बात करें, लिटरेसी रेट, तो सात वर्ष और उससे अधिक आयु का जो व्यक्ति किसी भाषा को समझ सकता हो और उसे लिख पढ़ या फिर पढ़ सकता हो तो उसे आप लोग साक्षर कह देते हैं। यानी कि कह, कहने का मतलब है कि भारत में देखिए साक्षरता दर की परिभाषा बहुत ही खतरनाक है। सात वर्ष या उससे अधिक आयु का कोई व्यक्ति अगर लिख लेता है और उसे पढ़ लेता है तो उसे पढ़ा लिखा माना जाता है। समझ रहे हैं आप लोग? इतनी बुरी स्थिति, मुझे लगता है कि इतनी निचली परिभाषा नहीं रखनी चाहिए। सात वर्ष या उससे अधिक आयु वाली कुल जनसंख्या में साक्षरों की प्रतिशत को जनसंख्या की साक्षरता दर कहते हैं। साक्षरता दर इस तरह से निकाल सकते हैं, साक्षरों की संख्या बटे में सात प्लस आयु वाली जनसंख्या इंटू सौ। दशकीय वृद्धि की बात करें तो यह दस वर्षों के मध्य जनसंख्या में हुई प्रतिशत वृद्धि को व्यक्त करता है। दशकीय वृद्धि अगर आपको निकालना है तो वर्तमान जनसंख्या माइनस पूर्व जनसंख्या और इंटू बटे में आपको अपॉन पूर्व जनसंख्या इंटू सौ कर देना है। वहीं शिशु मृत्यु दर की बात करें तो शिशु मृत्यु दर प्रति हजार जीवित जन्मे शिशुओं की संख्या के अनुपात में एक वर्ष से कम आयु वाले मृत शिशुओं की संख्या को, को दर्शाती है। यानी शिशु मृत्यु दर किसी वर्ष में प्रति एक हजार जीवित जन्म पर उसी वर्ष में मृत शिशुओं की संख्या। जनगणना 2011 के तहत देश में पहली बार राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर तैयार किया गया जा रहा है, जिसमें देश के सभी नागरिकों के कुल पंद्रह विवरण दर्ज करना कराने के अतिरिक्त पंद्रह वर्ष एवं इससे ऊपर की वह ये आप देखेंगे कि सभी नागरिकों के बायोमेट्रिक्स से आंकड़े एकत्रित किए जा रहे हैं। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 सन 2000 के अनुसार 2045 तक जनसंख्या स्थिरता प्राप्त कराने का लक्ष्य रखा गया है, क्योंकि आप देख रहे हैं जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है। 2001 में एक की जनगणना में भारत का प्रशासनिक विभाजन पाँच सौ तिरानवे जिलों में किया गया था, जबकि 2011 की जनगणना में यह विभाजन 640 जिलों में किया गया। स्पष्ट है कि एक दशक की अवधि यानी कि 2001 से लेकर 2011 के बीच कुल सैंतालीस नए जिले बने थे। महान विभाजक वर्ष, भारत के जनांकीय इतिहास में 1921 को आप महान विभाजक की संज्ञा देते हैं। और 1911 से लेकर 1921 के दौरान भारत में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि ऋणात्मक रही थी, यानी कि माइनस जीरो दशमलव इकतीस परसेंट घटी थी।
और फलस्वरूप इस दशक में भारत की जनसंख्या सात सतहत्तर करोड़ की कमी आई थी, इसलिए 1921 को हम लोग विभाजक वर्ष की संज्ञा देते हैं। भारत की जनसंख्या में सर्वाधिक औसत वार्षिक घातीय वृद्धि दर 1961 से 71 के दौरान हुआ था। हम लोग आज़ाद हुए और इस तरह से आज़ाद हुए कि हम लोग जनसंख्या बढ़ाने लगे। ये 2021 की जनगणना के कुछ आंकड़े हैं। 2021 की जनगणना अगर आप देखें तो इसके अनुसार भारत की कुल जनसंख्या एक अरब इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हजार नौ सौ सतहत्तर बताई गई है, जिसमें से बासठ करोड़ बत्तीस लाख सत्तर हजार दो सौ अंठावन पुरुष हैं, यानी कि इक्यावन दशमलव सैंतालीस परसेंट टोटल जनसंख्या में से पुरुष हैं, और महिलाएं अंठावन करोड़ पचहत्तर लाख चौरासी हजार सात सौ उन्नीस, यानी कि अड़तालीस दशमलव तिरपन परसेंट महिलाएं हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5% है, यानी कि दुनिया भर की जनसंख्या में अगर हम लोग अपना प्रतिशत देखें तो 17.5% हमारे पास जनसंख्या है दुनिया की। जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि दर एक दशमलव संतानवे से घटकर एक दशमलव चौंसठ हो गई, और जबकि दशकीय वृद्धि दर इक्कीस दशमलव चौवन से घटकर सत्रह दशमलव सात हो गई। नागालैंड की दशकीय वृद्धि दर ऋणात्मक रही थी जीरो दशमलव माइनस जीरो दशमलव छह परसेंट, यहाँ जनसंख्या माइनस हुई, समझ रहे हैं। जनसंख्या घनत्व 325 व्यक्ति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से बढ़कर तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो गया, ये भी याद रखिएगा। लिंगानुपात 933 से बढ़कर 943 हो गया, यानी कि सुधार देखा गया। शिशु लिंगानुपात 0 से 6 वर्ष में बात करें तो 927 से घटकर नौ सौ अट्ठाईस, नौ सौ अठारह हो गया, यहाँ स्थिति बुरी देखी जा रही है। जनसंख्या में साक्षर लोगों की संख्या चौंसठ दशमलव चौरासी से बढ़कर तिहत्तर परसेंट हो गई। पुरुष साक्षरता दर पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर दशमलव छब्बीस से बढ़कर अस्सी दशमलव नौ परसेंट और महिला साक्षरता तिरपन दशमलव सड़सठ से बढ़कर चौंसठ दशमलव आठ हो गया। आप सोचिए, यानी कि पुरुषों में आप सोचिए कि 19% ऐसे लोग हैं जो लिख नहीं पाते हैं और पढ़ नहीं पाते हमारे देश में, इतनी भी नहीं आती है। और महिलाओं में तो आप सोचिए बुरी स्थिति है, इतनी एक तरह से छोटी परिभाषा रखी गई है। इसके बाद भी देखिए हमारा साक्षरता दर किस तरह की है। और अगर आपसे सोचिए कि अच्छी तरह से इसका मापदंड रखे गए होते तो क्या हालत होती। ग्रामीण क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य आंध्र प्रदेश है साठ दशमलव चार। शहरी क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य उत्तर प्रदेश है पचहत्तर दशमलव एक। ग्रामीण क्षेत्र में सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य केरल है तिरानवे परसेंट। केरल की स्थिति देखिए सबसे सही है, इस बात को आप भी मानो। और देखिए हकीकत बात है, महिलाओं की स्थिति को देख लीजिए, साक्षरता दर को देख लीजिए, जो भी आपके इंडेक्स आते हैं उनमें आप देखते होंगे कि केरल ही ऊपर रहता है। देश में अब तक पूर्ण साक्षर घोषित किए गए एकमात्र राज्य केरल।
कौन सा? केरल। जनगणना 2011 के अनुसार देश में अनुसूचित जाति SC के व्यक्तियों की कुल संख्या 20.14 करोड़ है, जो देश की कुल जनसंख्या का सोलह दशमलव छह कर छह परसेंट है। यह 2001 में आप देखेंगे 16.2% थी, यानी कि 4% की वृद्धि देखी गई है। 2011 में अनुसूचित जनजातियों में अगर हम लिंगानुपात की बात करें तो 945 है। 2001 से लेकर 2011 में अनुसूचित जाति की दशकीय वृद्धि दर रही है 20.8%। 2011 की जनगणना के अनुसार देश में अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों की कुल संख्या 10.43 करोड़ है, जो देश की कुल जनसंख्या का 8.6% है। 2011 में ये आप देखेंगे 8.2% था, यानी कि चार पॉइंट जीरो दशमलव चार परसेंट की वृद्धि देखी गई। 2011 में अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात 990 था, यानी कि सबसे बेहतर। 2001 से 2011 के दौरान देश में अनुसूचित जनजातियों की वृद्धि दर 23.7% रही। जनगणना 2011 के अनुसार देश में कुल जनसंख्या में से नगरीय जनसंख्या 31.2% और ग्रामीण जनसंख्या 68.8%। 2001 में अगर आप जाएं तो नगरीय जनसंख्या 27.8% थी, ग्रामीण जनसंख्या 72.2% थी। अब आप सोचिए गांव की तरफ से शहरों में लोग शिफ्ट हो रहे हैं। राज्यों में सिक्किम की जनसंख्या सबसे कम है। इसकी जनसंख्या से कम जनसंख्या वाले चार केंद्र शासित प्रदेश हैं: अंडमान निकोबार, दादर नगर हवेली, दमन द्वीप, लक्षद्वीप। सिक्किम, अंडमान निकोबार, दादर नगर हवेली और दमन द्वीप और लक्षद्वीप। जनसंख्या में भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच राज्यों की बात करें तो इसमें उत्तर प्रदेश हो गया, और फिर आप देखें महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश। भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्यों की बात करें तो सिक्किम में सबसे कम, मिजोरम, फिर अरुणाचल प्रदेश, फिर आप देखेंगे गोवा और नागालैंड। यानी सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ बारह हजार तीन सौ इकतालीस और न्यूनतम जनसंख्या है सिक्किम की छह लाख दस हजार पांच सौ संतावन। समझ सकते हैं। दशकीय वृद्धि की बात करें तो सर्वाधिक, आप सोचिए कि इतने में एक मुख्यमंत्री भी चुना जाता है। आप आप समझ रहे हैं, जितना एक एक तरह से आप सोचिए लोकसभा सदस्य के लिए इतना वोट पड़ते हैं। सर्वाधिक दशीय दशकीय वृद्धि वाले पांच राज्य घटते क्रम में मेघालय सबसे ज्यादा 27.9% इसने वृद्धि की, अरुणाचल प्रदेश दूसरे पर है, बिहार तीसरे पर, जम्मू कश्मीर चौथे पर, मिजोरम पांचवें पर। न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाले पांच राज्य, इसमें नागालैंड में तो माइनस ही में गए, केरल फिर दूसरे नंबर पर, गोवा, आंध्र प्रदेश और सिक्किम। अगर जनसंख्या घनत्व की बात करें तो सर्वाधिक जनसंख्या वाले घनत्व वाले पांच राज्य घटते क्रम में बिहार में आप देखेंगे ग्यारह दस ग्यारह सौ छह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, पश्चिम बंगाल में दस सौ अट्ठाईस, केरल में आठ सौ साठ, उत्तर प्रदेश में आठ सौ उनतीस, हरियाणा में पाँच सौ तिहत्तर। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले राज, पांच राज्य, अरुणाचल प्रदेश में सत्रह व्यक्ति रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में, मिजोरम में बावन, सिक्किम में छियासी, मणिपुर में एक सौ पंद्रह, नागालैंड में एक सौ उन्नीस। तो सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व किसका है? बिहार का, और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश का। सर्वाधिक लिंगानुपात सर्वाधिक लिंगानुपात वाले पांच राज्यों की बात करें तो केरल दस सौ चौरासी, केरल का कितना है? दस सौ चौरासी।
समझ सकते हैं आप, केरल का दस सौ चौरासी। फिर तमिलनाडु नौ सौ छियानवे, आंध्र प्रदेश नौ सौ तिरानवे, मणिपुर नौ सौ बानवे, छत्तीसगढ़ नौ सौ तेरह इक्यानवे। न्यूनतम लिंग अनुपात में देखेंगे तो आप देख हरियाणा का सबसे कम आठ सौ उन्यासी, जम्मू कश्मीर का आठ सौ नवासी, सिक्किम का आठ सौ नब्बे, पंजाब का आठ सौ पंचानवे, उत्तर प्रदेश का नौ सौ बारह। सर्वाधिक शिशु लिंग अनुपात वाले पांच राज्यों की अरुणाचल प्रदेश नौ सौ बहत्तर, मिजोरम नौ सौ सत्तर, मेघालय नौ सौ सत्तर, छत्तीसगढ़ नौ सौ उनहत्तर, केरल नौ सौ चौंसठ। न्यूनतम लिंग शिशु लिंग अनुपात वाले पांच राज्य तो हरियाणा में आठ सौ चौंतीस, पंजाब में आठ सौ छियालीस, जम्मू कश्मीर में आठ सौ बासठ, राजस्थान में आठ सौ अठासी और गुजरात में आठ सौ नब्बे। अब बात आती है साक्षरता की, तो पांच साक्षरता सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाले पांच राज्य बात करें तो केरल चौरानवे परसेंट, मिजोरम इक्यानवे दशमलव तीन परसेंट, गोवा अठासी दशमलव सात परसेंट, त्रिपुरा सतासी दशमलव दो परसेंट, हिमाचल प्रदेश बयासी दशमलव आठ परसेंट। वहीं न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत वाले पांच राज्यों की बात करें तो बिहार इकसठ दशमलव आठ परसेंट, अरुणाचल प्रदेश पैंसठ दशमलव चार परसेंट, राजस्थान छियासठ दशमलव एक परसेंट, झारखंड छियासठ दशमलव चार परसेंट, आंध्र प्रदेश तेलंगाना सहित सड़सठ परसेंट। अगर हम लोग सर्वाधिक पुरुष साक्षरता प्रतिशत की बात करें पांच राज्यों की तो केरल में छियानवे दशमलव एक परसेंट, मिजोरम में तिरानवे दशमलव तीन परसेंट, गोवा में बानवे दशमलव छः परसेंट, त्रिपुरा में इक्यानवे दशमलव पाँच परसेंट, हिमाचल प्रदेश में नवासी दशमलव पाँच परसेंट। न्यूनतम पुरुष साक्षरता प्रतिशत वाले पांच राज्यों की बात करें तो बिहार सबसे कम इकहत्तर दशमलव दो परसेंट, अरुणाचल प्रदेश बहत्तर दशमलव छः परसेंट, आंध्र प्रदेश चौहत्तर दशमलव नौ परसेंट, मेघालय छिहत्तर परसेंट, झारखंड छिहत्तर दशमलव आठ परसेंट। सर्वाधिक महिला साक्षरता प्रतिशत वाले पांच राज्यों की बात करें तो केरल बानवे दशमलव एक परसेंट, मिजोरम नवासी दशमलव तीन परसेंट, गोवा चौरासी दशमलव सात परसेंट, त्रिपुरा बयासी दशमलव सात परसेंट, नागालैंड छिहत्तर दशमलव एक परसेंट। न्यूनतम महिला साक्षरता प्रतिशत वाले पांच राज्यों की बात करें तो बिहार सबसे कम इक्यावन दशमलव पाँच परसेंट, राजस्थान बावन दशमलव एक परसेंट, झारखंड पचपन दशमलव चार परसेंट, जम्मू कश्मीर छप्पन दशमलव चार परसेंट, उत्तर प्रदेश संतावन दशमलव दो परसेंट। ग्रामीण जनसंख्या शहरी जनसंख्या की बात करें तो सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाले पांच राज्य हिमाचल प्रदेश नब्बे, बिहार सतासी दशमलव सात परसेंट, असम पचासी दशमलव नौ परसेंट, उड़ीसा तिरासी दशमलव तीन परसेंट, मेघालय उन्यासी दशमलव नौ परसेंट। और सर्वाधिक नगरीय नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाले पांच राज्य बात करें तो गोवा बासठ दशमलव दो, मिजोरम बावन दशमलव एक, तमिलनाडु अड़तालीस दशमलव चार, केरल सैंतालीस दशमलव सात, महाराष्ट्र पैंतालीस दशमलव दो परसेंट। ये भी याद रखना चाहिए मुझे लगता है। रखोगे या नहीं रखोगे?
ठीक है, फिर आपका आता है सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले पांच राज्य, घटते क्रम में है ये। तो इसमें महाराष्ट्र पांच करोड़ आठ लाख अठारह हजार दो सौ उनचास, उत्तर प्रदेश आप देखेंगे चार करोड़ चवालीस लाख पंचानवे हजार तिरसठ, तमिलनाडु तीन करोड़ उनचास हजार सत्रह हजार चार सौ चालीस, पश्चिम बंगाल दो करोड़ नब्बे लाख तिरानवे हजार दो, आंध्र प्रदेश दो करोड़ बयासी हजार उन्नीस, दो करोड़ बयासी लाख उन्नीस हजार पचहत्तर। न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाले पांच राज्यों की बात करें तो सिक्किम एक लाख एक कितना एक लाख तिरपन हजार पाँच सौ अठहत्तर, आंध्र प्रदेश तीन लाख सत्रह हजार तीन सौ उनहत्तर, नागालैंड पाँच लाख सत्तर हजार नौ सौ छियासठ, मिजोरम पाँच लाख इकहत्तर हजार सात सौ इकहत्तर, मेघालय पाँच लाख पंचानवे हजार चार सौ पचास। अनुसूचित जाति की बात करें, जनजाति की बात करें तो सर्वाधिक अनुसूचित जाति यानी कि एससी शेड्यूल कास्ट जनसंख्या प्रतिशत वाले पांच राज्य, प्रतिशत में देखिए पंजाब में सबसे ज्यादा इकतीस दशमलव नौ परसेंट, हिमाचल प्रदेश में पच्चीस दशमलव दो परसेंट, पश्चिम बंगाल में तेईस दशमलव पाँच परसेंट, उत्तर प्रदेश में बीस दशमलव सात परसेंट, हरियाणा में बीस दशमलव दो परसेंट। सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले पांच राज्य सर्वाधिक, तो उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे चार करोड़ तेरह लाख चार करोड़ तेरह लाख सत्तावन हजार छह सौ आठ, पश्चिम बंगाल में दो करोड़ चौदह लाख तिरसठ हजार दो सौ सत्तर, बिहार में एक करोड़ पैंसठ लाख सड़सठ हजार तीन सौ पच्चीस, तमिलनाडु में एक करोड़ चवालीस लाख अड़तीस हजार चार सौ पैंतालीस, आंध्र प्रदेश में एक करोड़ अड़तीस हजार अठहत्तर हजार अड़तीस लाख अठहत्तर हजार अठहत्तर। नागालैंड अरुणाचल प्रदेश में कोई भी अनुसूचित जाति निवास नहीं करती है। कहाँ? नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की बात आती है तो जनसंख्या वाले पांच राज्य, इसमें मध्य प्रदेश पहले नंबर पर है एक करोड़ तिरपन लाख सोलह हजार सात सौ चौरासी, महाराष्ट्र दूसरे पर है एक करोड़ पांच लाख बीस हजार दो सौ तेरह और उड़ीसा पंचानवे हजार नब्बे माफ करिए पंचानवे लाख नब्बे हजार सात सौ छप्पन, राजस्थान बानवे लाख अड़तीस हजार पाँच सौ चौंतीस, गुजरात नवासी लाख सत्रह हजार एक सौ चौहत्तर। तो सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति की संख्या मध्य प्रदेश में है। झारखंड में अनुसूचित जनजाति के मामले में छठे स्थान पर है और इसकी एसटी जनसंख्या छियासी छियासी लाख पैंतालीस हजार बयालीस है। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाले पांच राज्य, तो मिजोरम में सबसे ज्यादा है। जनसंख्या में मध्य प्रदेश प्रतिशत में मिजोरम है चौरानवे दशमलव चार परसेंट, नागालैंड में छियासी दशमलव पाँच परसेंट, मेघालय में छियासी दशमलव एक परसेंट, अरुणाचल प्रदेश में अड़सठ दशमलव छः परसेंट और मणिपुर में ये आप देखेंगे पैंतीस दशमलव एक परसेंट।
एसटी जनसंख्या प्रतिशत के मामले में झारखंड छब्बीस दशमलव दो ग्यारहवें नंबर स्थान पर। हरियाणा पंजाब में कोई भी अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती, कहाँ? हरियाणा में। और देखिए नागालैंड अरुणाचल प्रदेश में कोई अनुसूचित जाति नहीं है, ठीक है। जनगणना 2011 के केंद्र शासित प्रदेशों के संदर्भ में देखें तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है, दूसरा और तीसरा स्थान क्रमशः पुडुचेरी चंडीगढ़ का आता है। न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि करने वाला केंद्र शासित प्रदेश दादर नागर हवेली है पचपन दशमलव नौ परसेंट, दूसरा और तीसरा स्थान पर दमन और द्वीप है। न्यूनतम दशकीय वृद्धि दर वाले केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है छह दशमलव तीन परसेंट। सर्वाधिक जनसंग जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है ग्यारह हजार तीन सौ बीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। न्यूनतम जन घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह है छियालीस लोग प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। जनघनत्व में दूसरा स्थान चंडीगढ़ का है, ठीक है। सर्वाधिक लिंग अनुपात वाले केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी है दस सौ एक दस सौ एक हजार सैंतीस महिलाएं हैं पुरुषों पर। न्यूनतम लिंग अनुपात वाले केंद्र शासित प्रदेश दमन द्वीप है छह सौ अठारह, सबसे बुरी स्थिति। लिंग अनुपात में दूसरा स्थान लक्षद्वीप का है नौ सौ सैंतालीस। सर्वाधिक अगर आप देखें तो सर्वाधिक शिशु लिंग अनुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह है नौ सौ अड़सठ। न्यूनतम शिशु लिंग अनुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है, ठीक है, आठ सौ इकहत्तर। और शिशु लिंगानुपात में आप अगर देखें तो दूसरे स्थान पर पुडुचेरी आता है। सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है इक्यानवे दशमलव आठ परसेंट। न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश दादरा नगर हवेली है छिहत्तर दशमलव दो परसेंट। साक्षरता प्रतिशत में दूसरा स्थान दमन द्वीप का आता है। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है पंचानवे दशमलव छह परसेंट। न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है दादरा नगर हवेली। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप सतासी दशमलव नौ और न्यूनतम महिला साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश दादर नगर हवेली है, ठीक है। और केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या और नगरीय जनसंख्या प्रतिशत दिल्ली का है व न्यूनतम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत अंडमान निकोबार द्वीप समूह का है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है एक चौसठ हजार चार सौ तिहत्तर। सर्वाधिक एससी जनसंख्या प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ है ग्यारह दशमलव नौ परसेंट, लेकिन दिल्ली सर्वाधिक एससी जनसंख्या वाला है केंद्र शासित प्रदेश है। लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कोई भी अनुसूचित जाति निवास नहीं करती है, ठीक है। सर्वाधिक एसटी जनसंख्या प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है चौरानवे दशमलव आठ परसेंट, वहीं सर्वाधिक एसटी जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश दादर नगर हवेली है एक एक लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ चौंसठ। दिल्ली चंडीगढ़ पुडुचेरी में कोई भी अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती है। तो ये आपकी जनगणना हो गई 2011 की। कब की? 2011 की। अब चलते हैं हम लोग भारत की प्रमुख जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है, इन्हें भी देख लीजिए। इनसे नाम, इनसे क्वेश्चंस क्या होता है आते हैं अच्छी खासी संख्या में।
तो ये आपकी परियोजनाओं का नाम हो गया, लाभान्वित राज्य हो गए। ये आप देखेंगे भाखड़ा नांगल परियोजना, ये सतलज नदी पर है। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान इससे लाभान्वित होते हैं। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान। ब्यास परियोजना ब्यास नदी पर है। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश इसके लाभान्वित होते हैं। दामोदर घाटी परियोजना दामोदर नदी पर है। झारखंड, पश्चिम बंगाल इससे लाभान्वित होते हैं। हीराकुंड बांध परियोजना ये महानदी पर है, उड़ीसा इससे लाभान्वित होता है। चंबल परियोजना चंबल नदी पर है, राजस्थान, मध्य प्रदेश इससे लाभान्वित होते हैं। तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पर है, तेलंगाना, कर्नाटक इससे लाभान्वित होते हैं। मयूराक्षी परियोजना मयूराक्षी नदी पर है, पश्चिम बंगाल इससे लाभान्वित होता है। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना इससे लाभान्वित होता है। कोसी परियोजना कोसी नदी पर है, बिहार और नेपाल इससे परि क्या होता है, लाभान्वित होता है। गंडक नदी परियोजना गंडक नदी पर है, बिहार नेपाल इससे लाभान्वित होता है। फरक्का परियोजना गंगा भागीरथी पर है, पश्चिम बंगाल इससे लाभान्वित होता है। काकड़ापारा परियोजना ताप्ती नदी पर है, गुजरात इससे लाभान्वित होता है। कौन? गुजरात। तावा परियोजना तावा नदी पर है, मध्य प्रदेश इससे लाभान्वित होता है। नागपुर शक्तिगृह परियोजना कोराडी नदी पर है, महाराष्ट्र इससे लाभान्वित होता है। इंदिरा गांधी नगर परि, नहर परियोजना सतलज नदी पर है, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा इससे लाभान्वित होते हैं। उकाई परियोजना ताप्ती नदी पर है, गुजरात इससे लाभान्वित होता है। पोचम पोचमपाद परियोजना एक गोदावरी नदी पर है, कर्नाटक इससे लाभान्वित होता है। मालप्रभा परियोजना मालप्रभा नदी पर है, कर्नाटक में। महानदी डेल्टा परियोजना महानदी पर है, उड़ीसा में। रेहंद परियोजना रेहंद नदी पर है, उत्तर प्रदेश में। कुंडा परियोजना कुंडा नदी पर है, तमिलनाडु इससे लाभान्वित होता है। और फिर आप देखेंगे दुर्गा बैराज परियोजना दामोदर नदी पर है, पश्चिम बंगाल, झारखंड इससे लाभान्वित होता है। इडुक्की परियोजना पेरियार नदी पर है, केरल इससे लाभान्वित होता है। टेहरी बांध परियोजना भागीरथी नदी पर है, उत्तराखंड इससे लाभान्वित होता है। माता टीला परियोजना बेतवा नदी पर है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश इससे लाभान्वित होता है। कोयना परियोजना कोयना नदी पर है, महाराष्ट्र इससे लाभान्वित होता है। रामगंगा परियोजना रामगंगा नदी पर है, उत्तर प्रदेश इससे लाभान्वित होता है। ओपनी कृष्णा ऊपरी कृष्णा परियोजना कृष्णा नदी पर है, कर्नाटक अलमेटी बांध इससे क्या होता है, लाभान्वित होता है। घाट प्रभा परियोजना घाट प्रभा नदी पर है, कर्नाटक इससे लाभान्वित होता है। भीमा परियोजना पवना नदी पर है, महाराष्ट्र इससे लाभान्वित होता है। भद्रा परियोजना भद्रा नदी पर है, कर्नाटक इससे लाभान्वित होता है। जायकावाड़ी परियोजना गोदावरी नदी पर है, महाराष्ट्र इससे लाभान्वित होता है। रंजीत सागर बांध परियोजना रावी नदी पर है, पंजाब इससे लाभान्वित होता है। हेडकल परियोजना घाट प्रभा नदी पर है, कर्नाटक से लाभान्वित होता है। सतलज परियोजना चेनाब नदी पर है, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश है ना, इससे लाभान्वित होता है। नाथला झाकरी परियोजना सतलज नदी पर है, हिमाचल प्रदेश इससे लाभान्वित होता है। पनामा परियोजना पनामा नदी पर है, गुजरात इससे लाभान्वित होता है।
कोल डैम परियोजना सतलज नदी पर है, हिमाचल प्रदेश इससे लाभान्वित होता है। कांगसावती परियोजना का कांगसावती नदी पर है, पश्चिम बंगाल इससे लाभान्वित होता है। पराम्बिकुलम अलियार परियोजना आठ छोटी नदियों से बनकर है, तमिलनाडु केरल इससे लाभान्वित होता है। मुचकुंड परियोजना मुचकुंड नदी पर है, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश इससे लाभान्वित हो रहे हैं। गिरना परियोजना गिरना नदी पर है, महाराष्ट्र से परा लाभान्वित होता है। शारदा परियोजना शारदा गोमती नदी पर है, उत्तर प्रदेश से लाभान्वित होता है। पूर्णा परियोजना पूर्णा नदी पर है, महाराष्ट्र से लाभान्वित होता है। बारगी परियोजना बारगी नदी पर है, मध्य प्रदेश से लाभान्वित होता है। हंसदेव बांगो परियोजना हंसदेव नदी पर है, छत्तीसगढ़ इससे लाभान्वित होता है। दंडकारण्य परियोजना उड़ीसा में है, मध्य उड़ीसा मध्य प्रदेश से लाभान्वित होता है। शरावती परियोजना शरावती नदी पर है, कर्नाटक से लाभान्वित होता है। पंचेत बांध दामोदर नदी पर है, झारखंड पश्चिम बंगाल इससे लाभान्वित होता है। गंगा सागर परियोजना चंबल नदी पर है, मध्य प्रदेश इससे लाभान्वित होता है। बाण सागर परियोजना सोन नदी पर है, बिहार उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश इससे लाभान्वित होता है। नर्मदा सागर परियोजना नर्मदा नदी पर है, मध्य प्रदेश गुजरात इससे लाभान्वित होता है। राणा प्रताप सागर परियोजना चंबल नदी पर है, राजस्थान इससे लाभान्वित होता है। जवाहर सागर परियोजना चंबल पर है, राजस्थान इससे लाभान्वित होता है। सरहिंद नहर परियोजना सतलज नदी पर है, इससे हरियाणा आपका लाभान्वित होता है। तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर है, जम्मू कश्मीर इससे लाभान्वित होता है। दुलहस्ती परियोजना चेनाब नदी पर है, जम्मू कश्मीर इससे लाभान्वित होता है। तिलिया परियोजना बराकर नदी पर है, झारखंड इससे लाभान्वित होता है। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा गुज नर्मदा नदी पर है, गुजरात मध्य प्रदेश महाराष्ट्र और राजस्थान इससे लाभान्वित होते हैं। गुजरात मध्य प्रदेश महाराष्ट्र राजस्थान। बगलियार परियोजना चेनाब नदी पर है, जम्मू कश्मीर इससे लाभान्वित होता है। भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर कहा था। ये कथन कई बार पूछ लेता है। किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, हमारे पहले प्रधानमंत्री ने। नदियों के किनारे बसे आपके ये क्या हो गए? नगर हैं, ये नगर हो गए, नदियां हो गई। आगरा आपका यमुना नदी, बद्रीनाथ अलकनंदा नदी, इलाहाबाद गंगा यमुना नदी, दिल्ली यमुना नदी, फिरोजपुर सतलज नदी, हरिद्वार गंगा नदी, कानपुर गंगा नदी, कुर्नूल तुंगभद्रा नदी, सुकुआ घाट ब्रह्मपुत्र नदी, अयोध्या सरयू नदी, कोलकाता हुगली नदी, लखनऊ गोमती नदी, डिब्रूगढ़ ब्रह्मपुत्र नदी, गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी, जबलपुर नर्मदा नदी, कोटा चंबल नदी, कटक महानदी, नासिक गोदावरी नदी। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। नदियों के किनारे बसे नगर हो गए, ये भी कुछ हैं। कन्नौज आपका गंगा नदी, श्रीनगर झीलम, सूरत ताप्ती, हैदराबाद मूसी, मथुरा यमुना, जमशेदपुर स्वर्णरेखा नदी, अहमदाबाद साबरमती नदी, पंढरपुर भीमा नदी, बरेली रामगंगा नदी, जगदलपुर इंद्रावती नदी, गोरखपुर राप्ती नदी, संबलपुर महानदी, श्रीरंगपट्टनम कावेरी नदी, जौनपुर गोमती, ओरछा बेतवा, उज्जैन क्षिप्रा नदी, वाराणसी गंगा नदी, लुधियाना सतलज नदी, विजयवाड़ा कृष्णा नदी, तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी, बैतूल ताप्ती नदी। ठीक है, फिर आपके ये भारत के पर्वतीय नगर हो गए, जैसे आपका गुलमर्ग जम्मू कश्मीर, ये पर्वतीय नगर हो गए, राज्य हो गए, ऊंचाई। गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में दो हज़ार छह सौ इक्यावन मीटर ऊंचा है। ऊटी तमिलनाडु में है दो हज़ार दो सौ छियासी मीटर, शिमला हिमाचल प्रदेश में दो हज़ार दो सौ छह मीटर, पहलगांव जम्मू कश्मीर में दो हज़ार एक सौ पंचानवे मीटर और दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में दो हज़ार एक सौ चौंतीस मीटर, कोडाई कनाल ये तमिलनाडु में दो हज़ार एक सौ तैंतीस मीटर, लेंस लेंस डाउन उत्तराखंड में दो हज़ार एक सौ अठारह मीटर, डलहौजी हिमाचल प्रदेश में दो हज़ार पैंतीस मीटर, मसूरी उत्तराखंड में दो हज़ार पाँच मीटर, कोटगिरी तमिलनाडु में एक एक हज़ार नौ सौ इक्यासी मीटर, मुक्तेश्वर उत्तराखंड में उन्नीस सौ चौहत्तर मीटर, नैनीताल उत्तराखंड में उन्नीस सौ अड़तीस मीटर, कसौली हिमाचल प्रदेश में अठारह सौ नब्बे मीटर, कुन्नूर तमिलनाडु में अठारह सौ उनसठ मीटर, अठारह सौ उनसठ मीटर। फिर आप देखेंगे गंगटोक सिक्किम में है ये अठारह सौ पचास मीटर, मनाली हिमाचल प्रदेश में है अठारह सौ उनतीस मीटर, रानीखेत उत्तराखंड में है अठारह सौ उनतीस मीटर, रांची झारखंड में है अठारह छः सौ सत्तर मीटर, मिरिक पश्चिम बंगाल में है अठारह सौ मीटर, श्रीनगर श्रीनगर आप देखेंगे तो आपका जम्मू कश्मीर में सत्रह सौ अड़सठ मीटर, कोटलिम ये तमिलनाडु में सोलह सौ छिहत्तर मीटर, भोवाली उत्तराखंड में सोलह सौ पचास मीटर, अल्मोड़ा उत्तराखंड में सोलह सौ छियालीस मीटर, शिलांग मेघालय में चौदह सौ छियानवे मीटर, सोलन हिमाचल प्रदेश में चौदह सौ छियानवे मीटर, नंदी हिल्स कर्नाटक में चौदह सौ चौरानवे मीटर चौहत्तर मीटर, एरकाड तमिलनाडु में चौदह सौ उनसठ मीटर, महाबलेश्वर महाराष्ट्र में तेरह सौ बावन मीटर बहत्तर मीटर मक, कलिपोंग ये कलिम्पोंग ये पश्चिम बंगाल में बारह सौ पचास मीटर, धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में बारह सौ पचास मीटर, कुल्लू घाटी हिमाचल प्रदेश में बारह सौ पचास मीटर, माउंट आबू राजस्थान में बारह सौ उन्नीस मीटर, पंचगनी महाराष्ट्र में बारह सौ उन्नीस मीटर, बारह सौ उन्नीस मीटर, मन्नार केरल में है ग्यारह सौ अंठावन मीटर, पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है दस सौ सड़सठ मीटर, सपूतारा सपूतारा ये गुजरात में है नौ सौ पचहत्तर मीटर, केमाई केमानगुंडी कर्नाटक में है नौ सौ चौदह मीटर, पेरियार केरल में है नौ सौ चौदह मीटर, मंडी हिमाचल प्रदेश में है सात सौ नौ मीटर, लोनावाला महाराष्ट्र में है छः सौ बीस मीटर, खांडला महाराष्ट्र में छः सौ बीस मीटर। तो ये सभी भी आप लोगों को याद रखना होगा। फिर आप देखेंगे भारत के प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान। देखिए इनसे भी काफ़ी अच्छी खासी संख्या में आपके क्वेश्चंस आते रहते हैं, अगर आप लोगों ने अच्छे से देखे होंगे तो आपको मालूम भी होगा। तो भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क उत्तराखंड में आपको देखने को मिलेगा। इसका पुराना नाम हैली नेशनल पार्क था और जिसकी स्थापना 1935 में की गई थी। कब? 1935 में की गई थी। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। देश में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान एमपी में देखने को मिलेंगे 11। इसे टाइगर स्टेट भी कहते हैं, मध्य प्रदेश को आप लोग टाइगर स्टेट भी कहते हैं ना। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर के लेह जनपद में है और इसका नाम है हिमिस और यह है तीन हजार तीन सौ, तीन हजार पाँच सौ पचास वर्ग किलोमीटर में, मीटर में फैला हुआ है। भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य अगर आपसे पूछे तो नागार्जुन सागर है, आंध्र प्रदेश में। इसका क्षेत्रफल तीन हजार पाँच सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है। भारतीय पक्षी विज्ञान और प्रकृतिवादी सलीम अली को बर्डमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। किसे? सलीम अली को। सलीम अली राष्ट्रीय पक्षी उद्यान उद्यान आपको जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में देखने को मिलेगा। जिम कार्बेट पार्क से रामगंगा नदी बहती है। देश में सर्वाधिक चौरानवे वन्यजीव अभ्यारण्य अंडमान निकोबार द्वीप में है। डाचीगाम सेंचुरी ये आप देखेंगे कश्मीर में महामृग पाया जाता है इसमें। लाल लाली वन जीव अभ्यारण्य पासीघाट अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी के दाएं किनारे पर स्थित है। यहाँ, यहाँ का पौनंग नृत्य प्रसिद्ध है जो जनजातियों द्वारा किया जाता है। फिर आप देखेंगे पलामू, ये राष्ट्रीय उद्यान हो गए आपके, राज्य हो गए और वन्य वन्यजीव प्राणी हो गए। पलामू बेतला अभ्यारण्य ये झारखंड में। हाथी गुफा हिरन, हाथी हिरन तेंदुआ सांबर जंगली सुअर ये आपको इसमें देखने को मिलेंगे, इसके लिए प्रसिद्ध है। दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य झारखंड में देखने को मिलेगा। हाथी तेंदुआ हिरन भालू जंगली सुअर इसमें आपको देखने को मिलेंगे, प्रमुख वन्यजीव है यहाँ। हजारीबाग वन्यजीव अभ्यारण्य ये झारखंड में। भालू तेंदुआ चीतल सांभर जंगली सुअर यहाँ देखने को मिलेगा। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में है। बाघ नीलगाय घड़ियाल सांभर तेंदुआ यहाँ देखने को मिलेगा। गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में शेर सांभर तेंदुआ जंगली सुअर आपको देखने को मिलेगा। नल सरोवर अभ्यारण्य ये गुजरात में है, जल पक्षी इसमें देखने को मिलेगा। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में है, हाथी बाघ चीता हिरन भालू नीलगाय सांवर जंगली सुअर देखने को मिलेगा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान ये उत्तर प्रदेश में है, बाघ सांवर नीलगाय तेंदुआ हिरन के लिए प्रसिद्ध है। चंद्रप्रभा अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है, ये आप देखेंगे भालू नीलगाय तेंदुआ सांवर के लिए प्रसिद्ध है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, हाथी तेंदुआ हिरन चीतल सांवर के लिए प्रसिद्ध है। ये आप देखेंगे भद्रा अभ्यारण्य ये कर्नाटक में है, भालू हाथी सांवर तेंदुआ हिरन के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। सोमेश्वर अभ्यारण्य ये कर्नाटक में आपको देखने को मिलेगा, ये जंगली कुत्ता हिरन तेंदुआ सांवर के लिए प्रसिद्ध है। तुंगभद्रा अभ्यारण्य ये आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा, तेंदुआ चीतल काला हिरन चौसिंगा एवं पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। पखाल वन्यजीव अभ्यारण्य ये तेलंगाना में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? तेलंगाना में।
और तेंदुआ, सांबर, भालू जंगली सुअर के लिए प्रसिद्ध है। कावला वन्यजीव अभ्यारण्य तेलंगाना में देखने को मिलेगा। तेंदुआ, सांबर, भालू जंगली सुअर चीतल के लिए प्रसिद्ध है। मानस राष्ट्रीय उद्यान असम में आपको देखने को मिलेगा। हाथी, भालू, एक सिंग वाला गेंडा और लंगूर हिरन के लिए प्रसिद्ध है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है, एक सींग वाला गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। जंगली सुअर भी भैंसा देखने को मिलेगा। घना पक्षी विहार में है, राजस्थान में है। घना पक्षी विहार राष्ट्रीय उद्यान ये राजस्थान में सावर, काला हिरन, जंगली सुअर, मुर्गा, घड़ियाल, साइबेरियन कैन के लिए प्रसिद्ध है। रणथंभौर अभ्यारण्य ये राजस्थान में है। बाघ, शेर, तेंदुआ, लकड़बग्घा, भालू, नीलगाय सांभर के लिए प्रसिद्ध है। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य ये राजस्थान में है। नीलगाय, सांभर, भालू जंगली सुअर के लिए प्रसिद्ध है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में और तेंदुआ, सांभर, चौसिंगा जंगली सुअर चीतल के लिए प्रसिद्ध है। तंसा अभ्यारण्य महाराष्ट्र में है। तेंदुआ, सांभर, चौसिंगा जंगली सुअर चीतल पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। वोरी वोरी बिली राष्ट्रीय उद्यान ये महाराष्ट्र में आपको लंगूर, हिरन, सांभर, तेंदुआ जंगली सुअर के लिए है। अबोहर अभ्यारण्य ये आपको पंजाब में देखने को मिलेगा। जंगली सुअर, हिरन, नीलगाय, काला हंस, कबूतर के लिए प्रसिद्ध है। चिल्का अभ्यारण्य उड़ीसा में है। कैन, जल कुआ और पिलीवन प्रवासी पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। सिमलीपाल ये उड़ीसा में हाथी, बाघ, तेंदुआ, सावर, हिरन, मगरमच्छ के लिए प्रसिद्ध है। वेदांतगल अभ्यारण्य तमिलनाडु में है, जलीय पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। इंदिरा गांधी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है, हाथी, बाघ, चीतल, तेंदुआ, सांवर, रीछ, भालू, जंगली कुत्ता, लंगूर के लिए प्रसिद्ध है। मुदुमले अभ्यारण्य ये तमिलनाडु, मुदुमले अभ्यारण्य ये तमिलनाडु में है और हाथी, तेंदुआ, सांवर, हिरन, जंगली कुत्ते के लिए प्रसिद्ध है। डम्फा अभ्यारण्य मिजोरम में है, कोबरा, बिल्ली, फिजेंट के लिए प्रसिद्ध है। पेरियार पेरियार अभ्यारण्य केरल, हाथी, तेंदुआ, सांवर, हिरन, भालू, नीलगाय, जंगली सुअर के लिए प्रसिद्ध है। पराम्बिकुलम अभ्यारण्य केरल में हाथी, सांवर, नीलगाय, जंगली सुअर, हिरन, तेंदुआ के लिए प्रसिद्ध है। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान एमपी में है, मध्य प्रदेश में, बाघ, चीतल, तेंदुआ, सांवर, बारहसिंगा के लिए प्रसिद्ध है। पचमढ़ी अभ्यारण्य ये भी मध्य प्रदेश में बाघ, तेंदुआ, सांवर, नीलगाय, चीतल, हिरन, भालू, जंगली भैंसा के लिए प्रसिद्ध है। डाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगा। तेंदुआ, काला भालू, लाल भालू, हिरन, इंगोल यहाँ पाए जाते हैं। किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में काला हिरन, जंगली याक, तिब्बती गधा, पहाड़ी तेंदुआ के लिए प्रसिद्ध है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ये एमपी में है, मध्य प्रदेश में, बाघ, तेंदुआ, सांवर, भालू, नीलगाय, सुअर, तीतर के लिए प्रसिद्ध है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, हाथी, तेंदुआ, सांवर, भालू, चकोर, तीतर के लिए प्रसिद्ध है। पखुई वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश में हाथी, हिरन, अजगर, सांवर के लिए प्रसिद्ध है। सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य ये हरियाणा में है, विभिन्न जल पक्षी यहाँ देखने को मिलेंगे। रोहिला राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है, कस्तूरी हिरन, भूरा भालू, पहाड़ी मुर्गा, पहाड़ी तेंदुआ। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेगा, बाघ, हिरन, मगरमच्छ के लिए है। भगवान महावीर उद्यान गोवा में है, हिरन, चूहा, शाही साबर के लिए प्रसिद्ध है। नौगरवाल नोंगरवाई लेम अभ्यारण्य मेघालय में हाथी, बाघ, हिरण, सांभर, भालू के लिए है। कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान ये मणिपुर में है, हिरण, जंगली बकरी, भिन्न विभिन्न जल पक्षियों के लिए। देखिए इनसे जरूर एक, एक दो क्वेश्चन आते रहते हैं। एक बार केवल ये बता देता हूं कि ये राष्ट्रीय उद्यान यहाँ है, ठीक है, ये जानवर नहीं देखेंगे हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं, एक से शुरू करते हैं और जल्दी खत्म कर देंगे, आप लोगों को याद हो जाए, मेरा उद्देश्य यही है। पलामू बेतल, बेतला अभ्यारण्य ये झारखंड में, दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य ये झारखंड में, हजारीबाग वन्यजीव अभ्यारण्य झारखंड में, कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में, गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात, नल सरोवर अभ्यारण्य गुजरात, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश, चंद्रप्रभा अभ्यारण्य ये उत्तर प्रदेश, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक, भद्रा अभ्यारण्य ये कर्नाटक में। फिर आप देखेंगे सोमेश्वर अभ्यारण्य कर्नाटक में, तुंगभद्रा अभ्यारण्य कर्नाटक में, पखाल वन्यजीव अभ्यारण्य तेलंगाना में, कावला वन्यजीव अभ्यारण्य तेलंगाना, मानस राष्ट्रीय उद्यान असम, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम, घना पक्षी अभ्यारण्य बिहार, राजस्थान, रणथंभौर अभ्यारण्य राजस्थान, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य राजस्थान, पेंच राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र मध्य प्रदेश, तंसा अभ्यारण्य महाराष्ट्र, बोलीवेली राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र, अबोहर अभ्यारण्य पंजाब, चिल्का अभ्यारण्य उड़ीसा, सिमलीपाल अभ्यारण्य उड़ीसा, वेदांतगल अभ्यारण्य तमिलनाडु, इंदिरा गांधी अभ्यारण्य तमिलनाडु, तमिलनाडु, मुदुमलाई अभ्यारण्य तमिलनाडु। और ये आप देखेंगे डम्फा अभ्यारण्य ये आपको देखने को मिलेगा, डम्फा ये अभ्यारण्य मिजोरम, पेरियार अभ्यारण्य केरल, पराम्बिकुलम अभ्यारण्य केरल, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश, पचमढ़ी अभ्यारण्य ये मध्य प्रदेश, डाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर, किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक, पखुई वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश, सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य हरियाणा, रोहिला राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश, सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान गोवा, नोंगरवाईलेम अभ्यारण्य मेघालय, कहाँ? मेघालय में, और किबोल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर में, ठीक है। फिर देखेंगे भीतरकनिका नेशनल पार्क उड़ीसा में देखने को मिलेगा। यहाँ मैंग्रोव वनों की कई प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ कछुए की चारों प्रजातियां ओलिव रिडले कछुआ, ग्रीन सी कछुआ, हॉक्स बिल कछुआ, लेदर बैक कछुआ पाई जाती है। यह विश्व की सबसे बड़ी बड़ा ओलिव रेडले कछुआ भी प्रजनन स्थल है। राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित केवला देवघना नेशनल पार्क को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। यहाँ साइबेरियन सारस प्रजनन हेतु प्रवास करते हैं। यहाँ से दो नदियां बाणगंगा और गंभीरी प्रभावित भी होती बहती है। और सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में गुरुग्राम जिले में स्थित है। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क केवल लामजाओ राष्ट्रीय पार्क ये मणिपुर राज्य में है। इम्फाल और विष्णुपुर जिले में स्थित है। इसे 1977 में राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया था। इस पार्क का प्रमुख जीव अति संकट संगाई मणिपुर हिरन है। रामसर अभी सर अभी समय के तहत इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व का आर्द्र स्थल भी घोषित किया गया है, ठीक है। ये पक्षी विहार हो गए। नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव में, इसकी स्थापना हुई थी कब? उन्नीस सौ चौरासी में। समसपुर पक्षी विहार ये रायबरेली में उन्नीस सौ सतासी में, लाख बहासी पक्षी विहार ये कन्नौज में उन्नीस सौ अट्ठासी में, सांडी पक्षी विहार हरदोई में उन्नीस सौ नब्बे में, पखीरा पक्षी विहार ये संत कबीर नगर में उन्नीस सौ नब्बे में, ओखल पक्षी विहार गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर में उन्नीस सौ नब्बे में, समान पक्षी विहार मैनपुरी में उन्नीस सौ नब्बे में, पार्वती अर्गा पक्षी विहार गोंडा में उन्नीस सौ नब्बे में, विजय सागर पक्षी विहार हमीरपुर में महोबा में उन्नीस सौ नब्बे में, पटना पक्षी विहार एटा में उन्नीस सौ नब्बे में, सुरहाताल पक्षी विहार लोकनारायण पक्षी विहार भी कहते हैं बलिया में उन्नीस सौ इक्यानवे में, सोर सरोवर पक्षी विहार आगरा में उन्नीस सौ इक्यानवे में, भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार बेंतीलाल पक्षी विहार प्रतापगढ़ में सन दो हज़ार तीन में इसके स्थापना वर्ष है। भारत के बाघ अभ्यारण्य देख लेते हैं अब हम लोग। क्या बाघ अभ्यारण्य? राजस्थान के जोधपुर निवासी कैलाश सांखला के नेतृत्व में प्रथम बार इंदिरा गांधी ने प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर नामक कार्यक्रम को प्रारंभ किया था। प्रोजेक्ट टाइगर कब? उन्नीस सौ तिहत्तर में। किसके नेतृत्व में? ये आप देखिए कैलाश सांखला के नेतृत्व में और इंदिरा गांधी के समय की बात है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा बाघ रिजर्व है नागार्जुन सागर श्रीशैलम, ये आंध्र प्रदेश में है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा बाघ रिजर्व है पेंच महाराष्ट्र का है। विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित बाघ रिजर्व नामदफा है, अरुणाचल प्रदेश में है। और देश के अट्ठाईस अठारह राज्यों में बाघ पाए जाते हैं। और रेड डाटा की बात करें, डाटा बुक, तो सर्वप्रथम उन्नीस सौ तिरसठ में सर पीटर स्कॉट ने अंतर्राष्ट्रीय रेड डाटा बुक की कल्पना की थी। रेड डाटा बुक में ऐसे पशु पक्षियों और पौधों के बारे में जानकारी दी गई है जो विलुप्त संकटग्रस्त होने के कगार पर है और इनका संकलन ज्वाइंट नेचर कंजर्वेशन कमेटी द्वारा किया जाता है। विश्व में प्रथम प्रकाशन उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया था। भारत की अगर प्रथम भारत के बाघ अभ्यारण्यों की बात करें तो देखिए राज्य हो गए, बाघ रिजर्व हो गए, इनकी घोषणा वर्ष। असम में कुल चार देखेंगे, मानस उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, नेमेरी उन्नीस सौ निन्यानवे सन दो हज़ार में, काजीरंगा सन दो हज़ार छह में, ओरंग दो हज़ार सोलह में। अरुणाचल प्रदेश में आप देखेंगे नमदफा उन्नीस सौ बयासी तिरासी, पद पाकुई ये उन्नीस सौ निन्यानवे सन दो हज़ार, कमलांग दो हज़ार दो हज़ार सोलह। और आंध्र प्रदेश में कुल एक है नागार्जुन सागर श्रीशैलम ये उन्नीस सौ बयासी तिरासी। बिहार में आप देखेंगे वाल्मीकि है ये उन्नीस सौ नवासी नब्बे, इंद्रावती छत्तीसगढ़ में आपका इंद्रावती हो गया उन्नीस सौ बयासी तिरासी में, अचानक मार ये आप देखेंगे दो हज़ार आठ नौ की बात है, उदंती सीता नदी ये दो हज़ार आठ नौ की बात है। झारखंड में एक है पलामू बेतला ये उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में इसकी घोषणा हुई थी। मिजोरम में एक डम्फा ये डम्पा ये उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में। राजस्थान में तीन देखने को मिलेंगे, रणथंभौर है आपका ये उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर की बात है, सरिस्का उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी की, मुकुंदरा पहाड़ी दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तेरह में, बांदीपुर ये आप देखेंगे उन्नीस सौ उन्नीस सौ बांदीपुर आपका देखिए वहाँ है, क्या है ये आपका कर्नाटक के हैं। बांदीपुर उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, भद्रा भी कर्नाटक का है उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में, नागरहोल उन्नीस सौ निन्यानवे सन दो हज़ार में, दंदेली अंसी ये दो हज़ार सात में, बिलीगिरी रंगनाथ मंदिर ये दो हज़ार ग्यारह बारह में। फिर आप देखेंगे और फिर आते हैं केरल के दो हैं, इसमें आप देखेंगे पेरियार हो गया उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में, पारम्बिकुलम सन दो हज़ार आठ नौ की बात है। मध्य प्रदेश में आप देखेंगे छः, एक तो एक तो कान्हा हो गया ये उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, पेंच उन्नीस सौ तिरानवे बानवे तिरानवे, बांधवगढ़ उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे, पन्ना उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे, सतपुड़ा उन्नीस सौ निन्यानवे सन दो हज़ार, संजय डोबरी सन दो हज़ार आठ नौ, मेलघाट उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर, पेंच उन्नीस सौ बानवे तिरानवे। फिर महाराष्ट्र में आप देखेंगे तंडोब अंधेरी उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे, सह्याद्री दो हज़ार नौ दस में, नवे गांव नागजीरा ये दो हज़ार तीन तेरह, बोर दो हज़ार चौदह, क्या है दो हज़ार चौदह। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, याद रख पाओगे या नहीं। उत्तर प्रदेश में तीन, दुधवा उन्नीस सौ सतासी अठासी, अमानगढ़ ये आप देखेंगे अमानगढ़ दो हज़ार बारह, पीलीभीत दो हज़ार बारह। उत्तराखंड में आप देखेंगे कुल दो, जिम कार्बेट उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर, राजाजी उन्नीस दो हज़ार पंद्रह। पश्चिम बंगाल में दो, सुंदरबन उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर, बुक्सा उन्नीस सौ बयासी तिरासी। तेलंगाना में एक कवल दो हज़ार बारह तेरह में। उड़ीसा में दो, सिमलीपाल, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है, याद रखिए उड़ीसा में उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर, सतकोसिया दो हज़ार आठ नौ, कालकंड मुंदथुरई ये उन्नीस सौ अठासी नवासी। फिर आप देखेंगे तमिलनाडु में अन्नामलाई, ये आपका कालकंड मुंदथुरई ये आपका तमिलनाडु में, अन्नामलाई दो हज़ार सात, मधुमलाई ये दो हज़ार सात, सतमंगलम दो हज़ार तेरह, श्री बिल बिल्लू पुथूर मेगामलाई दो हज़ार इक्कीस में। ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में आप देखेंगे नौ टाइगर रिजर्व थे। श्रीशैलम का विस्तार तेलंगाना राज्य में भी है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है। ठीक है, तो ये भी याद रखोगे कि नहीं रख पाओगे। ये आपके भारत के भौगोलिक उपनाम हो गए, इन्हें भी याद रखिएगा, इनसे कोई क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इसमें आप अगर देखें तो भौगोलिक उपनाम हो गया और ये इनका क्या हो गया, शहर हो गया। जैसे ईश्वर का निवास स्थान प्रयाग को कहते हैं, प्रयाग को। पांच नदियों की भूमि पंजाब को, सात टापुओं का नगर मुंबई को, बुनकरों का शहर पानीपत को, अंतरिक्ष का शहर बेंगलुरु को, डायमंड हार्बर कोलकाता को, इलेक्ट्रॉनिक नगर बेंगलुरु को, भारत का प्रवेश द्वार मुंबई को, पूर्व का वेनिस कोची को, और भारत का पीटर्सबर्ग जमशेदपुर को, भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को, मसालों का बगीचा केरल को, गुलाबी नगर जयपुर को, क्वीन ऑफ डेक्कन पुणे को, भारत का हॉलीवुड मुंबई को, झीलों का नगर श्रीनगर को, फलोद्यानों का स्वर्ग सिक्किम को, पहाड़ी की मल्लिका नेतरहाट को, नेतर हाट को, भारत का डेट्रॉइट ये आप देखेंगे पीथमपुर को, और पूर्व का पेरिस जयपुर को, साल्ट सिटी गुजरात को, सोया प्रदेश मध्य प्रदेश को, मलय का देश कर्नाटक को, सर्वाधिक प्रदूषित नगरी सर्वाधिक प्रदूषित नदी साबरमती, दक्षिण भारत की गंगा कावेरी, काली नदी शारदा, ब्लू माउंटेन नीलगिरी पहाड़ियाँ, एशिया की अंडों की टोकरी आंध्र प्रदेश, राजस्थान का हृदय अजमेर, सूरमा नगरी बरेली, खुशबुओं का शहर कन्नौज, काशी की बहन गाजीपुर, लीची नगर देहरादून, देहरादून, राजस्थान का शिमला माउंट आबू, सुपर प्रसारित नगर चेन्नई, कर्नाटक का रतन मैसूर, क्या है मैसूर है। त्योहारों का शहर मदुरै, स्वर्ण मंदिर का शहर अमृतसर, महलों का शहर कोलकाता, नवाबों का शहर लखनऊ, इस्पात नगरी जमशेदपुर, पर्वतों की रानी मसूरी, रैलियों का नगर नई दिल्ली, अरब सागर की रानी कोची, भारत का स्विट्जरलैंड कश्मीर, पूर्व का स्कॉटलैंड मेघालय, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर, मंदिरों घाटों का नगर वाराणसी, धान की डलिया छत्तीसगढ़, भारत का पेरिस जयपुर, मेघों का घर मेघालय, बगीचों का शहर कपूरथला, पृथ्वी का स्वर्ग श्रीनगर, पहाड़ों की नगरी डूंगरपुर, भारत का उद्यान बेंगलोर, भारत का बोस्टन ये आप देखेंगे अहमदाबाद, क्या गोल्डन सिटी अमृतसर, सूती वस्त्र की राजधानी मुंबई, पवित्र नदी गंगा, बिहार का शोक कोसी, वृद्ध गंगा गोदावरी, पश्चिमी बंगाल पश्चिम बंगाल का शोक दामोदर, कोट्टायम की दादी मलयालम, जुड़वा नगर हैदराबाद सिकंदराबाद, ताला नगरी अलीगढ़, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कानपुर, पे, पेठा नगरी आगरा, भारत का टॉलीवुड कोलकाता, बननगर देहरादून, सूर्य नगरी जोधपुर, राजस्थान का गौरव चित्तौड़गढ़, कोयला नगरी धनबाद, कोयला नगरी धनबाद है। अभी वर्तमान की बात करें तो आप देखेंगे कि हमारे देश में आपके 28 राज्य हैं और 28 राज्य में अगर आप देखें तो बिहार की राजधानी पटना हो गई। और इनसे क्वेश्चंस देखिए नॉर्मल पूछ लेता है कई बार, तो मुझे लगता है कि भारत का map आप लोगों को एक तरह से माइंड में सेट होना चाहिए। जब भी आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है या मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, सिक्किम की सीमा कितने राज्यों से और कितने देशों से लगती है, तो इस तरह के क्वेश्चंस नॉर्मल रहते हैं, लेकिन map अगर आपको याद रहेगा तो आप मुझे लगता है बेहतर याद रख पाएंगे। बिहार की पटना हो गई, असम की दिसपुर हो गई, उड़ीसा की भुवनेश्वर हो गई, कर्नाटक की बेंगलोर बंगलुरु, गुजरात की गांधीनगर, तमिलनाडु की चेन्नई, नागालैंड की कोहिमा, हरियाणा की चंडीगढ़, मध्य प्रदेश की भोपाल, मेघालय की शिलांग, हिमाचल प्रदेश की शिमला, मिजोरम की आइजॉल, गोवा की पणजी, छत्तीसगढ़ की रायपुर, ठीक है, और पश्चिम बंगाल की कोलकाता, आंध्र प्रदेश की अमरावती, उत्तर प्रदेश की लखनऊ, और केरल की आप देखेंगे तिरुवनंतपुरम, त्रिपुरा की अगरतला, पंजाब की चंडीगढ़, इम्फाल की आप देखिए मणिपुर की इम्फाल, महाराष्ट्र की मुंबई, राजस्थान की जयपुर, सिक्किम की गंगटोक, अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर, उत्तराखंड की देहरादून, झारखंड की रांची और तेलंगाना की हैदराबाद है। ये आपके 28 राज्य हो गए। और देखिए महाराष्ट्र और हिमाचल प्रदेश की दो राजधानियां हैं। महाराष्ट्र की शीतकालीन राजधानी है नागपुर और ग्रीष्मकालीन राजधानी है मुंबई। और हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी का नाम धर्मशाला है, कंगड़ा जिला में। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। याद रखने में क्या जाता है, जाता है कुछ बताइए। अगर आपसे देखिए एक केंद्र शासित प्रदेश आठ हैं, लक्षद्वीप इसकी राजधानी कवारती है, चंडीगढ़ की चंडीगढ़, पुदुचेरी की पुदुचेरी, लद्दाख की लेह, दिल्ली की नई दिल्ली, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की पोर्ट ब्लेयर, दादर नगर हवेली और दमन द्वीप इसकी दमन है, और जम्मू कश्मीर की श्रीनगर है। आप देखिए सबसे बाद में आपका तेलंगाना राज्य बनाया गया था। और वैसे आप देखिए कि जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, लद्दाख और जम्मू कश्मीर। और आप सभी को मालूम है कि दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन दिल्ली की तर्ज पर आप देखिए कि जम्मू कश्मीर में आपकी विधानसभा होगी, लेकिन लद्दाख में आपकी इस तरह की विधानसभा नहीं होगी। तो तेलंगाना की अगर स्थापना की बात करें तो 2 जून 2014 को इसकी स्थापना हुई थी। हैदराबाद इससे इसकी राजधानी है और आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाई गई थी। इसका क्षेत्रफल देखें तो एक लाख चौदह हजार चार सौ आठ सौ चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और इसकी जनसंख्या तीन करोड़ तीन करोड़ बावन लाख छियासी हजार सात सौ सात सौ संतावन है। जनसंख्या घनत्व तीन सौ दस प्रति दस प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं और जिले इकतीस हैं। निर्माण के समय दस जिले थे। प्रथम राज्यपाल ई एस एल नरसिम्हम थे। प्रथम मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव थे। यहाँ लोकसभा सीटों की संख्या सत्रह है, राज्यसभा में सात सीटें हैं, विधानसभा में आप देखेंगे एक सौ उन्नीस सीटें हैं, विधान परिषद में सीटों की संख्या चालीस है, विधान परिषद भी है। और सीमा रेखा की बात करें तो दक्षिण पूर्व में आंध्र प्रदेश, उत्तर और उत्तर पश्चिम में आप महाराष्ट्र, पश्चिम में कर्नाटक, उत्तर पूर्व में आप देखेंगे छत्तीसगढ़ से लगती है। तेलंगाना का गठन उनतीसवें राज्य के रूप में हुआ था। जम्मू जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनने के कारण तेलंगाना भारत का अट्ठाईसवां राज्य अब कहलाएगा। ठीक है, भारतीय जनजाति के बारे में बात कर लेते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो तीन सौ छियासठ पच्चीस के अनुसार जनजाति से तात्पर्य उन जनजातीय समूहों के अंशों या समूहों से जो संविधान के अनुच्छेद 342 के तहत अनुसूचित जनजातियों के रूप में माने गए हैं। जनजातीय विकास विभाग भारत सरकार के अनुसार भारत में जनजातीय समुदायों की संख्या 550 के लगभग है। 2011 की जनगणना के अनुसार जनजातियों की जनसंख्या संपूर्ण भारत की जनसंख्या की 8.6 परसेंट है। और जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश सबसे अधिक जनजातीय जनसंख्या वाला राज्य है। यहाँ अगर आप देखें तो एक करोड़ तिरपन लाख सोलह हजार सात सौ चौरासी लोग रहते हैं आदिवासी में, यानी कि अनुसूचित जनजाति में। वहीं मिजोरम में परसेंट के आधार पर चौरानवे दशमलव चार परसेंट प्रतिशत की दृष्टि से बड़ा जनजातीय जनसंख्या वाला राज्य है। संविधान के नवासी व संविधान संशोधन 2003 के द्वारा एक राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग बना था अनुच्छेद 338 का में।
और इस आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे यू एस डेवर, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। ठक्कर वा, वापा को आदिवासियों के मसीहा के उपनाम से जानते हैं। भारत की सर्वाधिक आद्य जनजाति गोंड है। सोमपेन जनजाति निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। टोडा जनजाति नीलगिरी की पहाड़ियों पर निवास करती है। थारू जनजाति दीपावली को शोक त्योहार के रूप में मनाती है। मिथन त्योहार नागा जनजाति का है। और नायर, नायर जनजाति में परिदर्शक पति अवधारणा पाया जाता है। टोडा जनजाति पशुपालक है और भैंस पालने का काम करती है। संथाली लोग पूजा का को पुजारी को नायक कहते हैं। हो, उराव, मुंडा जनजातियों में धार्मिक पुरुष को पाहन कहते हैं, जबकि छत्तीसगढ़ के गोंड उन्हें बेगा और केरल की कन्नी कर एवं यूराली उन्हें पिलाथी कहते हैं। तो ये जनजातियों से देखिए, वैसे MPPSC में आप देखते होंगे कि बड़ी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते थे। राज्य के केंद्र शासित प्रदेशों वहाँ जा, पाए जाने वाले जनजाति समूह हैं। गुजरात में आप देखेंगे भील, बंजारा, कोली, पटेलिया, डाफर, टोडिया। हिमाचल प्रदेश में देखेंगे गड्डी अथवा गुड्डी, कनौरा, लाहौली। और जम्मू कश्मीर में देखेंगे बक्करवाल, गद्दी, गुज्जर, चंगफा या चंपा। केरल में देखेंगे कादर, उराली, मोपला, इरोला, पनियान। मध्य प्रदेश में देखेंगे भील, लामबाड़ी, बंजारा, गोंड, अबू आबूज मारिया, मोरिया, बिसनहार, गोंड, खिरवार, असुर, वेगा, कोल, मुंडा। महाराष्ट्र में आप देखेंगे बारली, बंजारा, कोली, चितपावन, गोंड, अब्बुम्फा, मंडिया। और मणिपुर में देखेंगे कुकी, मैटी, मैठी इसे कहते हैं आप लोग, नागा, अंगामी। मेघालय में गारो, खासी, जयंतिया, मिकिर। मिजोरम में लाखर, पाओ, मिजो, चकमा, लुसाई, कुकी। नागालैंड में नागा, नबोई नागा, अंगामी, मिकिर। उड़ीसा में जुआंग, खरिया, भुइया, संथाल, हो, कोल, ओराव, चेंचू, गोंड, सौंड, डोंगरिया, क्रो, कौंध, बोंडो, रोमो। राजस्थान में मीना, मीरा, सह, सहरिया, सांसी, गरासिया, भील, बंजारा, कोली। सिक्किम में लेप्चा, लिम्बू। तमिलनाडु में बड़गा, टोड, टोड कोटा, कोटा, टोडा, ये नीलगिरी की मूल जनजाति है। त्रिपुरा में रिहांग अथवा त्रिपुरी आदि। उत्तराखंड में थारू, कोय, मारा, नित्ती, भोट अथवा भोटिया, गढ़वाल और कुमायूं क्षेत्र में खास, जौनपुर, जौनसर, बाबर क्षेत्र में। पश्चिम बंगाल में लोघा, भूमिज, संथाल, लेपचा, लिम्फू, दार्जिलिंग के क्षेत्र में। असम में राभा, राभा और दिमारा, कोचारी, बोडो, अबोर, आओ, मिकिर, कार्बो, नागा, लुसाई। आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे चिंचुस, कोडस, सवारा, गदबा, गोंड। अरुणाचल प्रदेश में मोम्पा, डबला, सुलुंग, मिसमी, मिनियोंग, मिरी मिरेगी लोंग, अपतनी मेजी। झारखंड में संथाल, मुंडा, हो, उराव, वेरहोर, कोरबा, असुर, भुइया, गोंड, सोरिया, भूमिज। लक्षद्वीप में वासी। अंडमान निकोबार में आप देखेंगे ओंजे, जारवा, जरना, सेंटिलीज, अंडमानी निकोबार, ठीक है, ये आपको देखने को मिल जाएगा। जनजातियों की शैक्षणिक संस्था को युवा ग्रह कहते हैं। क्या कहते हैं? युवा ग्रह कहते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नाच गाकर अपनी जीविका कमाने वाली दक्षिणी राजस्थान की जनजाति गरासिया है। चांगपा या फिर चंपा समुदाय मुख्य रूप से लद्दाख, जम्मू कश्मीर में पाया जाने वाला एक अर्ध खानाबदोश तिब्बती लोगों का समुदाय है। भारत सरकार ने अनुसूचित जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया है। ये घुमंतु लोग जीवन यापन के लिए अच्छे किस्म का ऊन देने वाले पश्मीना बकरे बकरियां को पालते हैं। जीवन की उत्पत्ति आदि सागर में आर्कियोजोइक ईरा में हुई थी और भारत में आने वाला सबसे पहला प्रजाति समूह था निग्रो। नार्डिक प्रजाति भारत में सबसे अंत में आई। हड़प्पा सभ्यता की शुरुआत प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड एवं भूमध्य सागरीय प्रजाति से हुई। निग्रेटो, प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड व मंगोलॉइड प्रजातियों के लोग भारत में आदिवासी जनजातियों में सम्मिलित किए गए। निग्रेटो अंडमान निकोबार और त्रावणकोर व क्रोचिन की पहाड़ियों में पाई जाती है। मंगोलॉइड, ये मंगोलॉइड लोग उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी एशिया में रहते हैं, जो अमेरिका के मूल निवासी थे। भारत में ये असम, हिमालय क्षेत्र, लेह और लद्दाख में पाए जाते हैं। नार्डिक आप देखेंगे उत्तर पश्चिम भारत के लोग, प्राच्य सिंध, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र आदि के लोग। भूमध्य सागरीय ये उत्तर भारत की उच्च जातियां हैं, ठीक है। आदिवासियों का प्रमुख पर्वत पर्व सरहुल चैत शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल हिमाचल क्षेत्र में पश्चिम परिचम से पूर्व में बसी कुछ जनजातियां हैं, मोनपा, डफला, अबोर, मिसमी, निसी, नागा। नागालैंड की कोनयाक आदिवासी दुनिया में हेड हंटर के नाम से जाने जाते हैं। बताया जाता है कि वे अपने दुश्मन का सिर धड़ से अलग करने को यादगार घटना मानते हैं और चेहरे पर टैटू बनाकर उसका जश्न मनाते हैं। हालांकि आज हेड हंटिंग लगभग खत्म हो चुकी है। कोन्याक जनजाति को भारत के का साथ साथ म्यांमार की भी नागरिकता है और इनका गांव लोंगवा नागालैंड, नागालैंड की मोन जिला कुछ हिस्सा म्यांमार में भी पड़ता है इसका। एक बात और आपको बता दूं, देखिए जनजातियां काफी महत्वपूर्ण होती हैं। मैंने पहले भी बताया हुआ है कि देखिए अभी भी अगर किसी ने अपनी संस्कृति को बचा के रखा हुआ है तो वो है कौन? जनजाति। और इसीलिए कहते हैं कि जब भी जनजातीय क्षेत्रों में अगर आप जो लोग घूमने जाते हैं तो बड़े सचेत होकर जाया करिएगा, क्योंकि कभी कई बार ये हमला बोल देते हैं। अंडमान निकोबार की तरफ आप देखिए काफी जनजातियां हैं, आप वहां जाएं तो बड़ा पढ़ लिया करिएगा, उनके बारे में इकट्ठी जानकारी कर लिया करिएगा। तो ये भारत का भूगोल आपका खत्म हो जाता है। किसका? भारत का भूगोल खत्म हो जाता है। तो आप लोग एंजॉय करिए, पढ़ते रहिए। हम लोग मिलते हैं अगली क्लास में, हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में बात करेंगे, इकोनॉमी के बारे में, उसमें भी किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, सब कुछ देखेंगे हम लोग।